नमस्कार दोस्तों, आज एक ज़बरदस्त मास्टर वीडियो लेकर आए हैं स्पीडी करंट अफेयर्स के दिसंबर एडिशन में दिया हुआ शुरुआत के चैप्टर पेज एक से लेकर पेज बासठ तक काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होने वाला है अगर आप इसे एग्जाम में जाने से पहले पूरा देख लेते हैं तो। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले करंट अफेयर्स कौन क्या कहाँ है उसमें देखते हैं। सबसे पहले संवैधानिक पदाधिकारी, राष्ट्रपति अभी कौन है तो द्रौपदी मुर्मू है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू है और ये कितने नंबर के ये भी पूछा जाता है, ये पंद्रहवें नंबर के हैं। उपराष्ट्रपति हैं जगदीप धनखड़, उपराष्ट्रपति हैं जगदीप धनखड़ और ये कितने नंबर के हैं तो ये चौदहवें नंबर के हैं। प्रधानमंत्री की बात करें तो कौन है अभी? श्री नरेंद्र मोदी है और ये कितने नंबर के हैं तो ये पंद्रहवें नंबर के हैं। न्यायिक प्रमुख की बात करते हैं तो मुख्य न्यायाधीश सी आई जी, मुख्य न्यायाधीश सर्वोच्च न्यायालय के कौन है तो डी वाई चंद्रचूड़ है और ये भी पूछा जाता है ये कितने नंबर के हैं तो ये पचासवें नंबर के हैं डी वाई चंद्रचूड़। महान्यायवादी अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया कहा जाता है महान्यायवादी को, तो ये है आर वेंकटरमणि और ये कितने नंबर के? सोलहवें नंबर के हैं आर वेंकटरमणि महान्यायवादी attorney general of India. Solicitor general of India की बात करते हैं तो कौन है? Tushar Mehta. Solicitor general of India Tushar Mehta. अध्यक्ष राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण के कौन है? न्यायमूर्ति प्रकाश श्रीवास्तव। राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण के अध्यक्ष हैं न्यायमूर्ति प्रकाश श्रीवास्तव। संसदीय प्रमुख की बात करते हैं तो सभापति हैं राज्यसभा के जगदीप धनखड़। राज्यसभा के सभापति कौन होते हैं? उपराष्ट्रपति होते हैं। कौन? उपराष्ट्रपति, और ये हैं जगदीप धनखड़। उपसभापति राज्यसभा के कौन है? हरिवंश नारायण सिंह, हरिवंश नारायण सिंह। महासचिव राज्यसभा के कौन है? प्रमोद चंद्र मोहंती। पर महासचिव राज्यसभा के प्रमोद चंद्र मोदी। राज्यसभा के महासचिव प्रमोद चंद्र मोदी। नेता विपक्ष के राज्यसभा के कोई नहीं है। नेता सत्ता पक्ष राज्यसभा के कौन है? पीयूष गोयल। पीयूष गोयल है जो राज्यसभा के नेता सत्ता पक्ष के हैं। लोकसभा के अध्यक्ष कौन है और ये कितने नंबर के? सत्रहवें नंबर के, तो ओम बिरला है और ये भी सत्रहवें नंबर है। सत्रहवें लोकसभा के अध्यक्ष कौन है? ओम बिरला, और कितने नंबर के? सत्रहवें नंबर का। लोकसभा नेता विपक्ष हैं अधीर रंजन चौधरी। लोकसभा के विपक्ष के नेता हैं अधीर रंजन चौधरी। और लोकसभा के महासचिव कौन है? उत्पल कुमार सिंह। लोकसभा के महासचिव हैं उत्पल कुमार सिंह। अब आइए निर्वाचन आयोग की बात करते हैं। कितने आर्टिकल में है निर्वाचन आयोग? तो तीन सौ चौबीस। मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? राजीव कुमार। मुख्य चुनाव आयुक्त हैं राजीव कुमार। ये कितने नंबर के हैं? काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पच्चीसवें नंबर के हैं। और चुनाव आयुक्त दो होते हैं तो अरुण गोयल और अनूप चंद्र पांडे। अनूप चंद्र पांडे दो चुनाव आयुक्त हैं, एक मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार। उप चुनाव आयुक्त की बात करें तो अजय भादु हैं, आर के गुप्ता हैं, उमेश सिन्हा और सुदीप जैन हैं। चार उप चुनाव आयुक्त हैं, अजय भादु, आर के गुप्ता, उमेश सिन्हा, सुदीप जैन।
नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की बात करते हैं। नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कैग, सी ए जी, कैग कौन है? तो गिरीश चंद्र मुर्मू। और ये कितने नंबर के हैं? ये चौदहवें नंबर के हैं। कैग हैं कौन? गिरीश चंद्र मुर्मू। एक होता है महालेखा महानियंत्रक सी जी ए, सी जी ए महालेखा महानियंत्रक कौन है? तो S S Dubey, S S Dubey. और ये हैं अट्ठाईसवें नंबर के। अगर कैग हैं चौदहवें नंबर के तो सी जी ए हैं अट्ठाईसवें नंबर के। अब बात करते हैं सशस्त्र सेनाओं के प्रमुख। सर्वोच्च सेनापति राष्ट्रपति होते हैं और कौन है? तो द्रौपदी मुर्मू। सर्वोच्च सेनापति राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू। वायु सेना अध्यक्ष हैं B R Chaudhari, B R Chaudhari. और कितने नंबर के? सत्ताईसवें नंबर के। नौसेना अध्यक्ष हैं आर हरि कुमार, आर हरि कुमार। और ये कितने नंबर के हैं? पच्चीसवें नंबर के हैं। थल सेना अध्यक्ष की हम बात करते हैं, थल सेना अध्यक्ष की बात करते हैं तो मनोज पांडे हैं उनतीसवें नंबर के। ये तीनों काफ़ी इंपॉर्टेंट है। वायुसेना अध्यक्ष बी आर चौधरी, नौसेना अध्यक्ष आर हरि कुमार, थल सेना अध्यक्ष Manoj Pande. Chief of defence staff कौन है? तो लेफ्टिनेंट जनरल अनिल चौहान। और ये दूसरे नंबर के हैं। पहले नंबर के कौन थे? तो बिपिन रावत। महानिदेशक सैन्य अभियान के कौन है? तो लेफ्टिनेंट जनरल मनोज कुमार कटियार, मनोज कुमार कटियार। सचिव एवं सलाहकार की बात करते हैं तो कैबिनेट सचिव अभी हैं राजीव गाबा, कैबिनेट सचिव राजीव गाबा। सलाहकार प्रधानमंत्री का भी कौन है? अमित खरे और तरुण कपूर, दो लोग हैं, अमित खरे, तरुण कपूर। प्रधान सचिव प्रधानमंत्री के कौन है? पी के मिश्रा, पी के मिश्रा जो है वो प्रधान सचिव है प्रधानमंत्री के। रक्षा वित्त सचिव हैं गार्गी कौल, गार्गी कौल जो है रक्षा वित्त सचिव है। विदेश सचिव की बात करें तो विनय मोहन क्वात्रा हैं, विनय मोहन क्वात्रा हैं। अगला देखते हैं गृह सचिव, गृह सचिव हैं अजय कुमार भल्ला, अजय कुमार भल्ला। वित्त सचिव हैं टीवी सोमनाथन, टीवी सोमनाथन वित्त सचिव। रक्षा सचिव, रक्षा सचिव गिरधर अरमाने, गिरधर अरमाने जो है वह भी रक्षा सचिव है। राजस्व सचिव की बात करें तो कौन है? संजय मल्होत्रा, संजय मल्होत्रा। राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार, राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार है अजीत डोभाल है, अजीत बात जैसी इनकी नज़र है, अजीत डोभाल राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार है। उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अभी कौन है? तो पंकज कुमार सिंह, पंकज कुमार सिंह। मुख्य आर्थिक सलाहकार, मुख्य आर्थिक सलाहकार है अनंत नागेश्वरन, अनंत नागेश्वरन। अब प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार भारत सरकार के हैं अजय कुमार सूद, अजय कुमार सूद हैं। अब आइए बात करते हैं गुप्तचर एवं जांच संगठनों के प्रमुख। केंद्रीय सतर्कता आयुक्त सीवीसी के हैं अभी कौन? तो प्रवीण कुमार श्रीवास्तव। केंद्रीय सतर्कता आयुक्त हैं प्रवीण कुमार श्रीवास्तव उन्नीसवें नंबर के। निर्देशक है केंद्रीय जांच ब्यूरो सीबीआई के कौन है? प्रवीण सूद। वो प्रवीण कुमार श्रीवास्तव है सीवीसी का और सीबीआई के प्रवीण सूद। मुख्य सूचना आयुक्त सीआईसी कौन है? हीरा लाल सामरिया। मुख्य सूचना आयुक्त सीआईसी कौन है? हीरा लाल सामरिया, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। निर्देशक इंटेलिजेंस ब्यूरो आईबी के हैं तपन कुमार डेका, तपन कुमार डेका। रॉ के प्रमुख कौन है? रवि सिन्हा, रवि सिन्हा। एनआईए राष्ट्रीय जांच एजेंसी के महानिदेशक हैं दिनकर गुप्ता। कौन है? दिनकर गुप्ता।
प्रभारी महानिदेशक प्रवर्तन निदेशालय ईडी के हैं Rahul Naveen, Rahul Naveen. Narcotics control bureau NCB के महानिदेशक हैं सत्यनारायण प्रधान, सत्यनारायण प्रधान। अब आइए बात करते हैं अर्धसैनिक बलों के प्रमुख के। तो महानिदेशक सशस्त्र सीमा बल एसएसबी के हैं रश्मि शुक्ला, रश्मि शुक्ला हैं सशस्त्र सीमा बल के महानिदेशक। सीमा सुरक्षा बल बीएसएफ के हैं कौन? तो नितिन अग्रवाल। कौन? नितिन अग्रवाल। केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल सीआरपीएफ के महानिदेशक हैं S L Thaosen, S L Thaosen. केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल सीआईएसएफ के महानिदेशक हैं सील वर्धन सिंह, सील वर्धन सिंह। राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड एनएसजी के, एनएसजी के महानिदेशक हैं M A Ganapati, M A Ganapati. विशेष सुरक्षा समूह एसपीजी के निदेशक हैं अरुण कुमार सिन्हा, अरुण कुमार सिन्हा। आईटीबीपी के महानिदेशक हैं अनीस दयाल सिंह, अनीस दयाल सिंह आईटीबीपी के महानिदेशक। राष्ट्रीय कैडेट कोर एनसीसी के हैं गुरबीर पाल सिंह, और कितने नंबर के? चौंतीसवें नंबर के हैं एनसीसी के महानिदेशक गुरबीर पाल सिंह। भारतीय तटरक्षक बल आईसीजी के महानिदेशक हैं राकेश पाल, और ये पच्चीसवें नंबर के हैं। राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल एनडीआरएफ के महानिदेशक हैं अतुल करवाल, अतुल करवाल। रेलवे सुरक्षा बल आरपीएफ के महानिदेशक हैं मनोज यादव, मनोज यादव। असम राइफल्स, असम राइफल्स के महानिदेशक हैं प्रदीप चंद्रन नायर, प्रदीप चंद्रन नायर। महानिदेशक हैं होमगार्ड के S B K Singh, S B K Singh. प्रमुख आयोगों के अध्यक्ष एवं सचिव की बात करते हैं तो नीति आयोग के अध्यक्ष हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। उपाध्यक्ष नीति आयोग के कौन है? सुमन कुमार बेरी, सुमन कुमार बेरी। नीति आयोग के जो अध्यक्ष होते हैं वो प्रधानमंत्री होते हैं और नरेंद्र मोदी हैं। सीईओ नीति आयोग के हैं B V R Subrahmanyam, B V R Subrahmanyam. संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष हैं डॉक्टर मनोज सोनी, डॉक्टर मनोज सोनी। बाईसवें विधि आयोग के अध्यक्ष हैं ऋतुराज अवस्थी, बाईसवें विधि आयोग के अध्यक्ष हैं ऋतुराज अवस्थी। राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष हैं रेखा शर्मा, और कितने नंबर के? नौवें। राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष हैं रेखा शर्मा। राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष हैं हंसराज गंगाराम अहीर, हंसराज गंगाराम अहीर। कर्मचारी चयन आयोग एसएससी के अध्यक्ष हैं एस किशोर, एस किशोर। सातवें वेतन आयोग के अध्यक्ष हैं अशोक कुमार माथुर, अशोक कुमार माथुर हैं। अगर हम बात करते हैं कि लोकपाल के अध्यक्ष कौन है अभी, तो लोकपाल के अध्यक्ष हैं प्रदीप कुमार मोहंती, प्रदीप कुमार मोहंती। पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं एन के सिंह, एन के सिंह पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं। भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग के अध्यक्ष हैं रवनीत कौर, रवनीत कौर जो है भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग के अध्यक्ष हैं। राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग की बात करते हैं तो हर्ष चौहान अभी अध्यक्ष हैं। राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग की बात करते हैं तो अध्यक्ष हैं विजय सांपला, विजय सांपला। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष कौन है? अरुण कुमार मिश्रा, अरुण कुमार मिश्रा। और ये कितने नंबर के हैं? तो आठवें नंबर के हैं। अध्यक्ष जो है राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग के भी कौन है? प्रियांक कानूनगो, प्रियांक कानूनगो। अध्यक्ष राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के कौन है? सरदार इकबाल सिंह लालपुरा। राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष हैं सरदार इकबाल सिंह लालपुरा।
अब आइए बात करते हैं भारतीय बोर्ड समिति प्राधिकरण एवं इसके अध्यक्ष। अध्यक्ष एवं सीईओ रेलवे बोर्ड के काफ़ी इंपॉर्टेंट है जया वर्मा सिन्हा, और ये एक महिला है और पहली बार रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष बनी है कोई महिला, तो कौन है? जया वर्मा सिन्हा रेलवे बोर्ड का अध्यक्ष। भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड सेबी के कौन है? माधवपुरी बुच, माधवपुरी बुच। सीबीएफसी केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड के सीईओ कौन है? तो रविंद्र जा भाकर, रविंद्र भाकर। नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो के अध्यक्ष हैं जुल्फिकार हसन, जुल्फिकार हसन। केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड के अध्यक्ष हैं सीबीडीटी के अध्यक्ष हैं नितिन गुप्ता। कौन है? नितिन गुप्ता। केंद्रीय प्रत्यक्ष कर एवं सीमा शुल्क बोर्ड सीबीआईसी के अध्यक्ष हैं संजय कुमार अग्रवाल, संजय कुमार अग्रवाल। एनडीडीबी के अध्यक्ष हैं कौन है चेयरमैन? राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड के चेयरमैन मिनेश शाह, मिनेश शाह। कंपनी कानून बोर्ड के अध्यक्ष सीएलबी के हैं महेश मित्तल कुमार, महेश मित्तल कुमार। पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस नियामक बोर्ड के अध्यक्ष हैं पीएनजीआरबी के संजीव नंदन सहाय, संजीव नंदन सहाय। अगर भारतीय दूरसंचार विनियामक प्राधिकरण ट्राई के अध्यक्ष की बात करते हैं तो पीडी बाघेला है, पीडी बाघेला। भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण यूआईडीआई, यूआईडीआई के हैं सीईओ कौन? अमित अग्रवाल, अमित अग्रवाल। भारत का महापंजीयक एवं जनगणना आयुक्त है मृत्युंजय कुमार नारायण, मृत्युंजय कुमार नारायण। लोक लेखा समिति के अध्यक्ष हैं अधीर रंजन चौधरी, अधीर रंजन चौधरी लोक लेखा समिति के अध्यक्ष। और प्राकलन समिति के अध्यक्ष हैं गिरीश बापटा, गिरीश बापटा। भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के अध्यक्ष कौन है? संतोष कुमार यादव, संतोष कुमार यादव। अब आइए देखते हैं महारत्न कंपनियों के प्रमुख कौन कौन है। कितनी महारत्न कंपनियां हैं? तेरह। निदेशक national thermal power corporation NTPC के हैं गुरदीप सिंह, गुरदीप सिंह। ओएनजीसी के प्रमुख कौन है? अरुण कुमार सिंह, अरुण कुमार सिंह। सेल के निदेशक हैं Amarendra Prakash, Amarendra Prakash. GAIL gas authority of India limited के निदेशक हैं संदीप के गुप्ता, संदीप के गुप्ता। आईओसीएल के निदेशक, आईओसीएल के निदेशक है श्रीकांत माधव वैद्य, श्रीकांत माधव वैद्य। कोल इंडिया लिमिटेड के अध्यक्ष कौन है? पोलाब्रामू एम प्रसाद, पोलाब्रापू एम प्रसाद है, पोलाब्रापू एम प्रसाद कोल इंडिया लिमिटेड के अध्यक्ष। बीपीसीएल के निदेशक कौन है? जी कृष्ण कुमार, जी कृष्ण कुमार। भेल भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड के निदेशक हैं कोप्पू सदाशिव मूर्ति, कोप्पू सदाशिव मूर्ति। एचपीसीएल के निदेशक हैं Pushp Kumar Joshi, Pushp Kumar Joshi. Power grid corporation of India के निदेशक हैं कदिकुम्मा श्रीकांत, कदिकुम्मा श्रीकांत। पीएफसी के निदेशक हैं परमिंदर चोपड़ा, परमिंदर चोपड़ा। ग्रामीण विद्युतीकरण निगम आरईसी के निदेशक हैं Vivek Kumar Dewangan, Vivek Kumar Dewangan. Oil India limited OIL के निदेशक है रंजीत रथ। कौन है? रंजीत रथ।
अब आइए देखते हैं प्रमुख सार्वजनिक उपक्रम अध्यक्ष एवं सह प्रबंध निदेशालय सीएमडी कौन है। बीएसएनएल के निदेशक कौन है? बीएसएनएल के पीके पुरवार, पीके पुरवार। डबल एआई यानी भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण के अध्यक्ष हैं संजीव कुमार, संजीव कुमार। आईटीडीसी के अध्यक्ष हैं तो संबित पात्रा है। भारतीय पर्यटन विकास निगम के अध्यक्ष हैं संबित पात्रा। अगला है एमटीएनएल के निदेशक हैं सुनील कुमार, सुनील कुमार हैं एमटीएनएल के निदेशक। NBCL national buildings construction limited के निदेशक हैं पीके गुप्ता, पीके गुप्ता। ईआईएल के निदेशक हैं वर्तिका शुक्ला, वर्तिका शुक्ला। नालको, नालको कंपनी के निदेशक जो हैं वो श्रीधर पात्रा है, Shridhar Patra. Bharat electronics limited BEL के निदेशक हैं M B Gautam, M B Gautam. HAL Hindustan aeronautics limited के निदेशक हैं C B Anant Krishnan, C B Anant Krishnan. NMDC, NMDC के निदेशक हैं सुमित देव। आरआईएनएल के निदेशक कौन है? Atul Bhatt, Atul Bhatt. SCI shipping corporation of India के निदेशक हैं Harjeet Kaur Joshi, Harjeet Kaur Joshi. Neyveli lignite corporation limited NLC के निदेशक हैं राकेश कुमार। अब आइए देखते हैं शिक्षण एवं अकादमिक संस्थानों के प्रमुख। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी के अध्यक्ष कौन है? एम जगदीश कुमार, एम जगदीश कुमार जो हैं यूजीसी के अध्यक्ष हैं। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय इग्नू के कुलपति हैं प्रोफेसर नागेश्वर राव, प्रोफेसर नागेश्वर राव। कुलपति दिल्ली विश्वविद्यालय के कौन है? योगेश सिंह, योगेश सिंह। जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय जेएनयू के कुलपति हैं शांति श्री धुलीपुडी पंडित, शांति श्री धुलीपुडी पंडित। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय बीएचयू के कुलपति हैं सुधीर के जैन। नालंदा विश्वविद्यालय के कुलाधिपति, नालंदा विश्वविद्यालय के कुलाधिपति हैं अरविंद पनगड़िया और नालंदा विश्वविद्यालय के कुलपति हैं अभय कुमार सिंह, अभय कुमार सिंह। कुलपति जामिया मिलिया इस्लामिया के हैं प्रोफेसर नजमा अख्तर, प्रोफेसर नजमा अख्तर। निदेशक राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद एनसीईआरटी, एनसीईआरटी के निदेशक हैं दिनेश प्रसाद सकलानी, दिनेश प्रसाद सकलानी। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई के अध्यक्ष हैं निधि छिब्बर, निधि छिब्बर। साहित्य अकादमी के अध्यक्ष हैं माधव कौशिक, माधव कौशिक। संगीत नाटक अकादमी के अध्यक्ष हैं शेखर सेन, शेखर सेन। और ललित कला अकादमी के अध्यक्ष हैं उमा नंदूरी, उमा नंदूरी। नेक्स्ट देखते हैं प्रेस एवं मीडिया प्रमुख। अध्यक्ष प्रसार भारती बोर्ड के अभी कोई नहीं है। प्रसार भारती के अभी सीईओ हैं Gaurav Dwivedi, Gaurav Dwivedi. National national school of drama के अध्यक्ष कौन है? नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा के अध्यक्ष तो परेश रावल है, परेश रावल। भारतीय फिल्म और टेलीविजन संस्थान के अध्यक्ष कौन है? भारतीय फिल्म और टेलीविजन संस्थान के आर माधवन, आर माधवन। प्रधान महानिदेशक आकाशवाणी के डॉक्टर वसुधा गुप्ता हैं, Vasudha Gupta. Press trust of India PTI के अध्यक्ष हैं K N Shanta Kumar, K N Shanta Kumar. United News of India के अध्यक्ष कौन है? तो Sagar Mukhopadhyay, Sagar Mukhopadhyay. Indian news paper society INS के अध्यक्ष हैं राकेश शर्मा, राकेश शर्मा।
वैज्ञानिक एवं अनुसंधान संगठनों की प्रमुख की बात करते हैं तो इसरो के अध्यक्ष हैं एस सोमनाथ। इसरो के अध्यक्ष अभी हैं एस सोमनाथ और ये कितने नंबर के हैं? ये दसवें नंबर के हैं। परमाणु ऊर्जा आयोग एईसी के अध्यक्ष हैं ए के मोहंती, ए के मोहंती। परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड एईआरबी के अध्यक्ष हैं दिनेश कुमार शुक्ला, दिनेश कुमार शुक्ला। भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र बार्क, बार्क के निदेशक हैं अजीत कुमार मोहंती, अजीत कुमार मोहंती। रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन डीआरडीओ के अध्यक्ष हैं समीर बी कामत, समीर बी कामत। महानिदेशक वैज्ञानिक एवं औद्योगिक अनुसंधान परिषद सीएसआईआर के हैं नल्ला थम्बी कलाई सेल्वी। सीएसआईआर के महानिदेशक हैं नल्ला थम्बी कलाई सेल्वी। औद्योगिक एवं विकास अनुसंधान परिषद के अध्यक्ष हैं टी रामास्वामी, टी रामास्वामी। निर्देशक विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र के हैं डॉक्टर उन्नी कृष्णन नायर, डॉक्टर उन्नी कृष्णन नायर। खेल संगठनों की प्रमुख की बात करते हैं तो आईसीसी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के अध्यक्ष हैं ग्रेग बार्कले। कौन है? ग्रेग बार्कले। और ये कहाँ के हैं? तो ये हैं न्यूजीलैंड के हैं। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आईसीसी के सीईओ अभी कौन है? ज्योफ एलार्डिस, ज्योफ एलार्डिस। और आईसीसी के अध्यक्ष ग्रेग बार्कले। प्रथम स्वतंत्र महिला निदेशक आईसीसी के हैं इंदिरा नूरी, इंदिरा नूई। एशियाई क्रिकेट परिषद एसीसी के अध्यक्ष हैं जय शाह, जय शाह अमित शाह के सुपुत्र हैं जय शाह। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति आईओसी के अध्यक्ष हैं थॉमस बाख, थॉमस बाख जो जर्मनी के हैं। और ये कौन से खेल खेले थे ये भी पूछा जाता है, तो ये फेंसिंग खेल खेलते थे थॉमस बाख, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के जो अध्यक्ष हैं। अंतर्राष्ट्रीय एथलेटिक्स महासंघ के अध्यक्ष हैं सेबास्टियन को, सेबास्टियन को ये ब्रिटेन के हैं। अंतर्राष्ट्रीय भारोत्तोलन महासंघ के अध्यक्ष हैं मोहम्मद जलूद, मोहम्मद जलूद। अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के अध्यक्ष हैं मोहम्मद तैयब इकराम, मोहम्मद तैयब इकराम। एथिक्स ऑफिसर और लोकपाल बीसीसीआई के हैं विनीत सरन, विनीत सरन। अध्यक्ष फीफा के काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अध्यक्ष फीफा के जियानी इन्फेंटिनो हैं और ये इटली स्विट्जरलैंड के हैं फीफा के अध्यक्ष जियानी इन्फेंटिनो। अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ के अध्यक्ष अभी कौन है? लवलीना बोरगोहेन। अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ के अध्यक्ष है लवलीना बोरगोहेन। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड बीसीसीआई के अध्यक्ष हैं रोजर बिन्नी और ये कितने नंबर के हैं? छत्तीसवें नंबर के हैं रोजर बिन्नी बीसीसीआई के अध्यक्ष। और बीसीसीआई के चयन समिति के अध्यक्ष हैं अजीत अगरकर, अजीत अगरकर। भारतीय क्रिकेट टीम के मुख्य कोच हैं राहुल द्रविड़, मुख्य कोच है राहुल द्रविड़। भारतीय महिला क्रिकेट टीम के मुख्य कोच हैं अमोल मजुमदार, अमोल मजुमदार हैं भारतीय महिला क्रिकेट टीम के मुख्य कोच, पहले रमेश पवार थे। भारतीय खेल प्राधिकरण के महानिदेशक हैं नीलम कपूर, नीलम कपूर। भारतीय कुश्ती फेडरेशन डब्ल्यू एफ आई के अध्यक्ष हैं बृजभूषण शरण सिंह, बृजभूषण शरण सिंह। भारतीय टेबल टेनिस संघ के अध्यक्ष हैं मेघना अहलावत, मेघना अहलावत। अखिल भारतीय फुटबॉल परिसंघ ए I F F के अध्यक्ष हैं Kalyan Chaubey. Volleyball federation of India के अध्यक्ष हैं अच्युत सामंत, अच्युत सामंत। अखिल भारतीय शतरंज संघ ए आई सी एफ के अध्यक्ष हैं Sanjay Kapoor, Sanjay Kapoor. Hockey India, hockey India के अध्यक्ष कौन है? तो दिलीप तिर्की, काफ़ी इंपॉर्टेंट है हॉकी इंडिया के अध्यक्ष दिलीप तिर्की।
भारतीय एथलेटिक्स फेडरेशन एएफआई के अध्यक्ष हैं आदिल सुमरीवाला, आदिल सुमरीवाला। भारतीय मुक्केबाजी संघ बीएफआई के अध्यक्ष हैं अजय सिंह। भारतीय ओलंपिक संघ आईओए के अध्यक्ष हैं जो पहली महिला बने हैं भारतीय ओलंपिक संघ के अध्यक्ष, वह हैं पीटी उषा, पिल्लू बाल कंडिटेका परवीन उषा। एशियाई ओलंपिक परिषद के अध्यक्ष हैं शेख तलाल, शेख तलाल जो है एशियाई ओलंपिक परिषद के अध्यक्ष हैं। भारतीय बैडमिंटन संघ बीएआई के अध्यक्ष हैं हेमंत बिस्वा शर्मा, हेमंत बिस्वा शर्मा। भारतीय भारोत्तोलन महासंघ आईडब्ल्यूएफ के अध्यक्ष हैं सहदेव यादव, सहदेव यादव। भारतीय पैरा ओलंपिक समिति आईपीसी के अध्यक्ष हैं दीपा मलिक, दीपा मलिक। नेक्स्ट देखते हैं बीमा संस्थानों के प्रमुख। अध्यक्ष हैं भारतीय बीमा नियामक और विकास प्राधिकरण इरडा के कौन है? देवाशीष पांडा। इरडा के जो अध्यक्ष हैं देवाशीष पांडा। एलआईसी के अंतरिम अध्यक्ष हैं सिद्धार्थ मोहंती, सिद्धार्थ मोहंती। और ईएसआईसी कर्मचारी राज्य बीमा निगम के महानिदेशक हैं राजेंद्र कुमार। जीआईसी भारतीय साधारण बीमा निगम के सीएमडी कौन है? CMD Devesh Srivastava, Devesh Srivastava. CMD New India Insurance Company Limited के हैं नीरजा कपूर, नीरजा कपूर। प्रबंध निदेशक भारतीय जीवन बीमा निगम एलआईसी के कौन है? Are Doraiswamy, R Doraiswamy. United India Insurance Company के निदेशक हैं Satyajit Tripathi, Satyajit Tripathi. National Insurance Company NICL के सीएमडी हैं सुचेता गुप्ता, सुचेता गुप्ता। एमडी एवं सीईओ है एसबीआई लाइफ के अमित झिंगरन, अमित झिंगरन। एसबीआई लाइफ अपनाओ और जिंदगी झिंग झिंग लाला बनाओ, अमित झिंगरन। नेक्स्ट है आर्थिक वाणिज्यिक संस्थानों संगठनों के प्रमुख अभी कौन है? फिक्की, फिक्की के महासचिव है शैलेश पाठक, शैलेश पाठक। फिक्की के अध्यक्ष हैं अनीस शाह, अनीस शाह। एसोचैम, एसोचैम के अध्यक्ष हैं अजय सिंह, अजय सिंह। एसोचैम के महासचिव हैं दीपक सूद, दीपक सूद। भारतीय उद्योग परिसंघ सीआईआई के अध्यक्ष हैं आर दिनेश, आर दिनेश। इफ्को के अध्यक्ष, इफ्को के अध्यक्ष हैं दिलीप संघानी, दिलीप संघानी। नैसकॉम, नैसकॉम के अध्यक्ष हैं Rajesh Nambiar, Rajesh Nambiar. Bombay Stock Exchange BSE के सीईओ हैं सुंदर राममूर्ति, सुंदर राममूर्ति। भारतीय यूनियन ट्रस्ट यूटीआई के अध्यक्ष हैं Leo Puri, Leo Puri. National Stock Exchange NSE के सीईओ हैं आशीष कुमार चौहान, आशीष कुमार चौहान। और अध्यक्ष है एनएसई के Girish Chandra Chaturvedi, Girish Chandra Chaturvedi. Bombay Stock Exchange BSE के अध्यक्ष हैं एस एस मुद्रा, एस एस मुद्रा। बैंकों के प्रमुख अधिकारी की हम बात करते हैं तो गवर्नर भारतीय रिजर्व बैंक के कौन है? शक्तिकांत दास। और ये कितने नंबर के हैं? ये पच्चीसवें नंबर के हैं शक्तिकांत दास, भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर। उप governor Reserve Bank of India के कौन कौन है? तो स्वामीनाथन जानकीरमन, टी रविशंकर, एम राजेश्वर राव और माइकल देवव्रत पात्रा। उप गवर्नर कितने होते हैं? चार होते हैं। प्रमुख एक होते हैं, गवर्नर है शक्तिकांत दास पच्चीसवें नंबर के, और उप गवर्नर है स्वामीनाथ जानकीरमन, टी रविशंकर, एम राजेश्वर राव और माइकल देवव्रत पात्रा। मुख्य वित्तीय अधिकारी आरबीआई के हैं सुधा बालकृष्णन।
अब आइए देखते हैं सार्वजनिक बैंकों के प्रमुख एमडी या सीईओ कौन कौन है। भारतीय स्टेट बैंक के अध्यक्ष हैं दिनेश कुमार खारा, दिनेश कुमार खारा। भारतीय स्टेट बैंक के सीएफओ हैं कामेश्वर राम कोदामदी, कामेश्वर राम कोदामदी। भारतीय स्टेट बैंक के प्रबंध निदेशक है विनय एम तोनसे अश्विनी, दो है अश्विनी के तिवारी, सॉरी आलोक कुमार चौधरी और चल्ला श्रीनिवासुलु शेट्टी। इतने लोग हैं भारतीय स्टेट बैंक के प्रबंध निदेशक। कौन कौन? विनय एम तोनसे, अश्विनी के Tiwari, Alok Kumar Chaudhary, Challa Srinivasulu Setty. Bank of Baroda, bank of Baroda के एमडी हैं Devdutt Chandra. Bank of India MD and CEO हैं रजनीश कर्नाटक। बैंक ऑफ महाराष्ट्र हैं A S Rajiv. Canara bank है K Satyanarayan Raju. Central bank of India MD and CEO है Matam Venkat Raman, Matam Venkat Raman. Indian bank के कौन है तो Shantilal Jain. Indian overseas bank के एमडी एंड सीईओ हैं अजय कुमार श्रीवास्तव। पंजाब नेशनल बैंक के हैं अतुल कुमार गोयल। पंजाब एंड सिंध बैंक के हैं अध्यक्ष स्वरूप कुमार साहा। यूको बैंक के एमडी कौन है? Ashwini Kumar. Union bank of India के एमडी हैं ए मनी मेखलाई, ए मनी मेखलाई। नोट कुछ देख लेते हैं कि 30 अगस्त 2019 को 10 सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों को चार बड़े सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों में विलय के बाद वर्तमान में भारत में सार्वजनिक क्षेत्रों में बैंकों की संख्या कितनी हो गई है? 12 हो गई है। इलाहाबाद बैंक का विलय हो गया है किसमें? इंडियन बैंक में। किसमें हो गया है? इंडियन बैंक में चला गया है इलाहाबाद। आंध्रा बैंक का विलय हो गया है यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में। ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स और United bank of India, Oriental bank of commerce और यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया का विलय हो गया है पंजाब नेशनल बैंक में। सिंडिकेट बैंक का विलय हो गया है केनरा बैंक में, सिंडिकेट बैंक का विलय हो गया है केनरा बैंक में। और सबसे इंपॉर्टेंट विजया बैंक और देना बैंक पूछा जाता है कि विजया बैंक और देना बैंक का विलय किस बैंक में हुआ है, तो ये बैंक ऑफ बड़ौदा में कर दिया गया है। चलिए आइए देखते हैं अब निजी बैंकों एवं वित्तीय संस्थानों के प्रमुख सीईओ कौन है। एक्सिस बैंक के अमिताभ चौधरी, बंधन बैंक के कौन है? चंद्रशेखर घोष, चंद्रशेखर घोष। कोटक महिंद्रा बैंक के सीईओ हैं अशोक बासवानी, अशोक बासवानी। इंडसइंड बैंक का सीईओ है Sumant Kathpalia, Sumant Kathpalia. Bank of West के प्रमुख हैं नंदिता बख्शी, नंदिता बख्शी। आईसीआईसीआई बैंक का है संदीप बख्शी, संदीप बख्शी। एचडीएफसी बैंक के सीईओ हैं शशिधर श्री जगदीशरन, शशिधर जगदीशन। आईडीएफसी बैंक के हैं महेंद्र शाह, महेंद्र शाह। यस बैंक के हैं Prashant Kumar, Prashant Kumar. City Union bank के हैं एन कामाकोदी, एन कामाकोदी। भारतीय डाक भुगतान बैंक आईपीपीबी के हैं J Venkatramu, J Venkatramu. MD DBS bank के हैं रजत वर्मा, रजत वर्मा है डीबीएस बैंक के MD. Jammu and Kashmir bank के सीईओ हैं बलदेव प्रकाश, बलदेव प्रकाश। सी डबल ओ एवं अध्यक्ष पेटीएम के कौन है? भावेश गुप्ता। अध्यक्ष पेटीएम के कौन है? भावेश गुप्ता। और पेटीएम पेमेंट बैंक के सीईओ जो है वो सुरिंदर चावला है। पेटीएम पेमेंट बैंक के सुरिंदर चावला, इन दोनों में कंफ्यूजन रहता है। पेटीएम के अध्यक्ष भावेश गुप्ता, पेटीएम पेमेंट बैंक के सीईओ सुरिंदर चावला।
भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक सिडबी के अध्यक्ष हैं एस रमन, एस रमन जो है सिडबी के। भारतीय औद्योगिक विकास बैंक आईडीबीआई के सीईओ हैं Rakesh Sharma. EXIM bank, EXIM bank के एमडी हैं हर्षा भूपेत बांगारी। नाबार्ड, नाबार्ड के अध्यक्ष हैं साजी केबी, साजी केबी। भारतीय बैंक संघ आईबीए के अध्यक्ष हैं अतुल कुमार गोयल, अतुल कुमार गोयल। राष्ट्रीय आवास बैंक एनएचबी के एमडी हैं Sharda Kumar Hota, Sharda Kumar Hota. CEO RBL bank के हैं R Subramanya Kumar, R Subramanya Kumar. Karur Vysya bank के सीईओ हैं B Ramesh Babu, B Ramesh Babu. Federal bank के अध्यक्ष हैं Dilip Sadarangani, Dilip Sadarangani. IDFC first bank के सीईओ हैं B Vaidyanathan, B Vaidyanathan. CEO Karnataka bank के Shri Krishnan Harihar Sharma, Shri Krishnan Harihar Sharma. CEO development credit bank DCB bank के हैं कौन? मुरली एम नटराजन। भारतीय महिला बैंक के अध्यक्ष कौन है? S M Swati, S M Swati. एक अप्रैल 2015 में आईएनजी वैश्य बैंक का विलय कोटक महिंद्रा बैंक में हो गया है और हाल ही में लक्ष्मी विकास बैंक का विलय सिंगापुर के डीबीएस बैंक की भारतीय शाखा में किया गया है। नेक्स्ट देखते हैं रक्षा उपकरण। हेलिना किस देश में विकसित किया गया है? तो भारत में विकसित किया गया है। क्या है? तो ये टैंक रोधी मिसाइल है हेलिना। चीनूक क्या है? तो अमेरिकी कंपनी बोइंग है और यह एक हेलीकॉप्टर है। बराक आठ, बराक आठ डीआरडीओ एवं इजराइल के द्वारा विकसित किया गया है। सरफेस टू एयर मिसाइल है। आईएनएस बेला की बात करते हैं तो फ्रांस के द्वारा विकसित किया गया है। स्कॉर्पियन श्रेणी का पनडुब्बी है। राफेल काफ़ी इंपॉर्टेंट है। राफेल फ्रांस के द्वारा विकसित किया गया है दसॉल्ट एविएशन कंपनी के द्वारा और यह एक लड़ाकू विमान है। S four hundred, S four hundred जिसे नाम दिया गया है, भारतीय नाम दिया गया है कितना, क्या? तो सुदर्शन, सुदर्शन नाम दिया गया है एस फोर हंड्रेड का, रूस के द्वारा विकसित किया गया एयर डिफेंस सिस्टम है। पिनाक, पिनाक भारत का पहला स्वदेशी है, भारत द्वारा विकसित किया गया रॉकेट है। आईएनएस कलवरी स्वदेश निर्मित है, स्कॉर्पियन श्रेणी की पनडुब्बी है। अपाचे, अपाचे जो है अमेरिका के द्वारा विकसित किया गया है, यह एक लड़ाकू हेलीकॉप्टर है। नेक्स्ट बात करते हैं अंतर्राष्ट्रीय संस्थानों संगठनों के प्रमुख के बारे में। सबसे पहले देखते हैं संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रमुख महासचिव अभी कौन है संयुक्त राष्ट्र संघ के? तो एंटोनियो गुतरेस है, एंटोनियो गुतरेस है और ये कहाँ के हैं? पुर्तगाल के हैं। उप महासचिव संयुक्त राष्ट्र संघ के यूएनओ के हैं अमीनो जे मोहम्मद, अमीनो जे मोहम्मद उप महासचिव संयुक्त राष्ट्र संघ के, ये नाइजीरिया के हैं। अध्यक्ष सतहत्तरवें संयुक्त राष्ट्र महासभा के थे साबा कोरोसी हंगरी के, साबा कोरोसी हंगरी के सतहत्तरवें अध्यक्ष थे संयुक्त राष्ट्र महासभा के। और अठहत्तरवें सत्र के संयुक्त राष्ट्र संयुक्त राष्ट्र महासभा के कौन है अठहत्तरवें सत्र के अध्यक्ष? तो डेनिस फ्रांसिस है, त्रिनाद और टोबैगो के, डेनिस फ्रांसिस त्रिनाद और टोबैगो के।
संयुक्त राष्ट्र संघ के विशिष्ट अभिकरण चौदहवें अध्यक्ष विश्व बैंक आईबीआरडी के हैं अजय बंगा। अजय बंगा चौदहवें अध्यक्ष है विश्व बैंक के, ये भारतीय अमेरिकी है। गुट निरपेक्ष आंदोलन नैम के अध्यक्ष हैं इल्हाम अलीयेव। इल्हाम अलीयेव। प्रबंध निर्देशक हैं अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ के कौन है? तो क्रिस्टालिना जॉर्जियोवा। क्रिस्टालिना जॉर्जियोवा और ये बुल्गारिया के हैं। विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यूटीओ के महानिदेशक हैं Ngozi Okonjo Iweala. Ngozi Okonjo Iweala. UNCTAD के महासचिव है, अंकटाड के महासचिव है Rebeca Grynspan. Rebeca Grynspan Costa Rica के हैं। यूनेस्को के महानिदेशक अभी कौन है? आंद्रे अजोले। यूनेस्को के महानिदेशक आंद्रे अजोले और ये कहाँ की है? फ्रांस के हैं। एफएओ खाद्य एवं कृषि संगठन के महानिदेशक है क्यू डोंग्यू। क्यू डोंग्यू और ये चीन के हैं। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन आईएलओ के महानिदेशक हैं गिलबर्ट होंगबो। गिलबर्ट होंगबो और ये कहाँ के हैं? टोंगो के हैं। यूनिसेफ, यूनिसेफ के प्रमुख है Catherine Russell. Catherine Russell America के। यूनेस्को के महानिदेशक आंद्रे अजोल। महानिदेशक विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ के हैं टेड्रोस अधनोम। टेड्रोस अधनोम। संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यूएनडीपी, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यूएनडीपी के प्रशासक हैं अचिम स्टेनर ब्राजील जर्मनी के। महासचिव दक्षिण सार्क के कौन है? तो इसाला रुबन बिराकून। इसाला रुबन बिराकून श्रीलंका के। अंतर्राष्ट्रीय एवं क्षेत्रीय संगठन की बात करते हैं तो राष्ट्रमंडल यानी कॉमनवेल्थ के महासचिव हैं पेट्रिसिया स्कॉटलैंड डोमिनिका का। कहाँ के? डोमिनिका के हैं। यूरोपीय संघ ईयू की संसद अध्यक्ष कौन है? यूरोपीय संघ के संसद अध्यक्ष रोबर्टा मेट्सोला माल्टा के हैं। रोबर्टा मेट्सोला माल्टा के। अफ्रीकी संघ एयू के अध्यक्ष हैं Felix Antoine Tshisekedi. Felix Antoine Tshisekedi Congo के हैं। अफ्रीकी संघ जो एयू है वो इस बार क्या है? जी ट्वेंटी के नया सदस्य बन गए हैं, यानी जी ट्वेंटी अब बन गया है जी ट्वेंटी वन। तेल निर्यातक देशों का संगठन ओपेक का महासचिव है हैथम अल घीस। हैथम अल घीस कुवैत के। नाटो के महासचिव कौन है? Jens Stoltenberg. Jens Stoltenberg Norway के हैं जो नाटो के महासचिव हैं। आसियान, आसियान के महासचिव हैं लिम जॉक होई। लिम जॉक होई ब्रुनेई के। एमनेस्टी इंटरनेशनल इंडिया के निदेशक हैं अविनाश कुमार। अविनाश कुमार। एशियाई विकास बैंक एडीबी के अध्यक्ष हैं मात्सुंगु अस्काबा जापान के। इंटरपोल के महासचिव हैं जर्गेन स्टॉक जर्मनी के। और इंटरपोल के अध्यक्ष हैं Ahmed Nasser Al Raisi. Ahmed Nasser Al Raisi कहाँ के? यूएई के। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय आईसीजे के प्रेसिडेंट हैं जॉन डोंग्यू। और अंतरिक्ष एजेंसी नासा के प्रशासक हैं Bill Nelson. New Development Bank NDB के अध्यक्ष हैं डिलेमा रूसेफ। डिलेमा रूसेफ कहाँ के? ब्राजील के। उच्च आयुक्त संयुक्त राष्ट्र शरणार्थी उच्च आयुक्त यूएनएचसीआर के हैं फिलिपो ग्रांडी इटली के। और प्रमुख हैं यूएनएचआरसी के वोल्कर तुर्क ऑस्ट्रिया के। अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी के महानिदेशक हैं राफेल ग्रासी अर्जेंटीना के। और एमडी एंड सीईओ हैं अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम आईएफसी के स्टेफनी बॉन फ्रीडबर्ग।
अब आइए देखते हैं चर्चित राष्ट्रीय महिलाएं कौन-कौन हैं। दीपिका मिश्रा वीरता पदक प्राप्त पहली महिला वायुसेना अधिकारी हैं। दीपिका मिश्रा वीरता पदक प्राप्त पहली महिला वायुसेना अधिकारी। गीता राणा, गीता राणा है लद्दाख में सेना की पहली महिला अफसर है गीता राणा। लांस नायक मंजू, लांस नायक मंजू जो है वो भारतीय सेना की पहली महिला स्काई ड्राइवर है। लांस नायक मंजू भारतीय सेना की पहली महिला स्काई ड्राइवर है। नेक्स्ट देखते हैं डॉक्टर अलका मित्तल ओएनजीसी की पहली महिला अध्यक्ष। डॉक्टर अलका मित्तल ओएनजीसी की पहली महिला अध्यक्ष है। पीटी उषा, पीटी उषा है पहली महिला अध्यक्ष भारतीय ओलंपिक संघ के। पीटी उषा है पहली महिला अध्यक्ष भारतीय ओलंपिक संघ के। मेघना अहलावत, मेघना अहलावत पहली महिला अध्यक्ष हैं भारतीय टेबल टेनिस संघ के। भारतीय महिला अध्यक्ष है भारतीय टेबल टेनिस संघ के। नल्ला थम्बी कलाइसेल्वी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नल्ला थम्बी कलाइसेल्वी C S R, C S I R की पहली महिला निदेशक है। सी एस I R की पहली महिला निदेशक है। अभिलाषा बराक, अभिलाषा बराक जो है वो है भारतीय सेना की पहली महिला कॉम्बैट एविएटर। भारतीय सेना की पहली महिला कॉम्बैट एविएटर है। माधवपुरी बुच, माधवपुरी बुच जो है वो सेबी की पहली महिला अध्यक्ष है। सेबी की पहली महिला अध्यक्ष है। नेक्स्ट है धृति बनर्जी, धृति बनर्जी जो है वो जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की पहली महिला निदेशक है धृति बनर्जी। सोमा मंडल, सोमा मंडल जो है वो पहली महिला चेयरमैन है किसकी? सेल के। सोमा मंडल, सोमा मंडल। आयशा अजीज, आयशा अजीज भारत की सबसे युवा महिला पायलट है आयशा अजीज। आयशा अजीज है भारत की सबसे युवा महिला पायलट। शिरीषा बादल अंतरिक्ष में जाने वाली भारतीय मूल की दूसरी महिला, अंतरिक्ष में जाने वाली भारतीय मूल की दूसरी महिला है शिरीषा बादल। सृष्टि गोस्वामी एक दिन के लिए मुख्यमंत्री उत्तराखंड राज्य के लिए बनी थी सृष्टि गोस्वामी। शांति श्री धुलीपुड़ी पंडित, शांति श्री धुलीपुड़ी पंडित जेएनयू की पहली महिला कुलपति, जेएनयू की पहली महिला कुलपति हैं। पूजा देवी जम्मू कश्मीर की पहली महिला बस चालक हैं पूजा देवी। पूजा देवी जो है वो जम्मू कश्मीर की पहली महिला बस चालक है। हाल फिलहाल जो भी है युद्धपोत की पहली महिला कमांडिंग ऑफिसर बन गई है। युद्धपोत की कौन बनी है? तो ये बनी है कमांडर प्रेरणा देवस्थली। कमांडर प्रेरणा देवस्थली भारतीय नौसेना के एक युद्धपोत की कमान संभालने वाली पहली महिला अधिकारी बनी है, जो हाल फिलहाल का न्यूज है प्रेरणा देवस्थली। भावना कांत, भावना कांत भारत की पहली महिला लड़ाकू विमान पायलट। एम वीरालक्ष्मी भारत की पहली महिला एम्बुलेंस ड्राइवर है। शिवांगी सिंह, शिवांगी सिंह भारत की पहली महिला फाइटर पायलट है शिवांगी सिंह। अगर हम ज्योति शर्मा की बात करें तो भारतीय सेना की पहली महिला जज हैं ज्योति शर्मा। एक शिवांगी जोशी है जो नौसेना की पहली महिला पायलट हैं। चंद्रानी मुर्मू सबसे युवा सांसद है चंद्रानी मुर्मू। इंदु मल्होत्रा सुप्रीम कोर्ट में जज बनी पहली महिला वकील हैं इंदु मल्होत्रा। हिना जायसवाल, हिना जायसवाल वायुसेना की पहली महिला फ्लाइट इंजीनियर है।
चर्चित अंतर्राष्ट्रीय महिला की बात करते हैं तो सेलेस्टे सैलो, सेलेस्टे सैलो जो है विश्व मौसम विज्ञान संगठन की पहली महिला महासचिव है। मैनुएका रोकाबोटे, मैनुएका रोकाबोटे इक्वेटोरियल गिनी की पहली महिला प्रधानमंत्री है। डीना बोलुआर्ट, डीना बोलुआर्ट पेरू की पहली महिला राष्ट्रपति है। जॉर्जियो मेलोनी इटली की पहली महिला प्रधानमंत्री, और आजकल मेलोडी के हैशटैग से काफ़ी प्रसिद्ध है जॉर्जियो मेलोनी और नरेंद्र मोदी। रियान बर्नाबी सऊदी अरब की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री है रियान बर्नाबी। सना रामचंद्र गुलबानी पाकिस्तान की पहली हिंदू महिला असिस्टेंट कमिश्नर है सना रामचंद्र गुलबानी। आयशा मलिक पाकिस्तान की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश। नताशा पिर्कमुसर, नताशा पिर्कमुसर स्लोवेनिया की पहली महिला राष्ट्रपति हैं। गीता गोपीनाथ आईएमएफ की पहली उप प्रबंध निदेशक हैं Gita Gopinath. Magdalena Andersson, Magdalena Andersson Sweden की पहली महिला प्रधानमंत्री है। Ngozi Okonjo Iweala, Ngozi Okonjo Iweala WTO की पहली महिला महानिदेशक है। लॉरेन हबर्ड ओलंपिक में हिस्सा लेने वाली पहली ट्रांसजेंडर है। प्रियंका राधाकृष्णन न्यूजीलैंड की पहली भारतीय मूल की मंत्री हैं। मनीषा रोपेटा, मनीषा रोपेटा पहली हिंदू महिला पुलिस अधिकारी हैं पाकिस्तान के। नौरा अलमत्रूसी यूएई की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री है नौरा अलमत्रूसी। सामिया सुलूह हसन तंजानिया की पहली महिला राष्ट्रपति हैं सानिया सुलूह हसन। अब आइए देखते हैं विभिन्न देशों के भारतीय राजदूत या उच्चायुक्त कौन-कौन हैं। मोजाम्बिक देश, इसकी राजधानी कहाँ, ये भी प्रमुख है, आजकल राजधानी भी पूछा जा रहा है। मोजाम्बिक देश की राजधानी है मापुतो, वहाँ राजदूत है भारतीय कौन, रॉबर्ट सेठ किंटाओ। बेल्जियम की राजधानी है ब्रुसेल्स, राजदूत है Saurabh Kumar. Antigua Barbuda, Antigua Barbuda की राजधानी सेंट जॉन्स है, डॉक्टर अमित एस तेलंग जो है वो राजदूत या उच्चायुक्त हैं। इथोपिया के अदीस अबाबा, अदीस अबाबा अनिल कुमार राय वहाँ के राजदूत हैं। तजाकिस्तान के राजधानी दुशांबे, राजेश उइके जो है राजदूत हैं तजाकिस्तान के। इटली की बात करें तो राजधानी रोम है, बानी सर राजू राव उच्चायुक्त हैं। लेसोथो साम्राज्य के राजधानी मोसेरू है, लेसोथो साम्राज्य की राजधानी मोसेरू है, प्रभात कुमार जो है वो राजदूत हैं। नेक्स्ट है कोस्टारिका, कोस्टारिका की राजधानी सैन जोस है, सुमित सेठ जो है वो राजदूत है। मंगोलिया की राजधानी कहाँ है? मंगोलिया के उलान बटार, अतुल मल्हारी गोतसुर्बे जो है वो राजदूत है। श्रीलंका की राजधानी श्री जयवर्धन पूरा कोट्टे है, संतोष झा उच्चायुक्त है। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कैनबरा है और उच्चायुक्त है जो गोपाल बागले है। कांगो, कांगो की राजधानी किंशासा, किंशासा कांगो की राजधानी है, मदन लाल रैगर जो है यहाँ के राजदूत है। गुआना, गुआना की राजधानी जॉर्ज टाउन, जॉर्ज टाउन और भारतीय राजदूत कौन है वहाँ? तो doctor Amit S Telang. Jamaica, Jamaica की राजधानी किंगस्टन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मयंक जोशी यहाँ के राजदूत हैं। लिंक डेस्टिन रियासत की राजधानी बांदूज है, मृदुल कुमार यहाँ के राजदूत हैं। त्रिनाद एवं टोबैको, त्रिनाद एवं टोबैको की राजधानी है port of Spain, Pradeep Singh Rajpurohit यहाँ के राजदूत हैं।
बोलीविया, बोलीविया की राजधानी है लापेज, बोलीविया की राजधानी है लापेज। विश्वास बिंदु सपकाल जो है यहाँ के राजदूत हैं। निकारागुआ, निकारागुआ की राजधानी मानागुआ, सुमित सेठ यहाँ के जो है राजदूत है। और ब्रह्मांड जो सुंदरी बनी है वो निरा-, निकारागुआ की ही है। बर्किना फासो, बर्किना फासो की राजधानी है औंगाडोंगू, औंगाडोंगू है और यहाँ के राजदूत हैं भास्कर भट्ट। सीरिया की राजधानी दमिश्क है, राजदूत है डॉक्टर इरशाद अहमद। दक्षिण अफ्रीका की राजधानी प्रिटोरिया है, प्रभात कुमार यहाँ के राजदूत हैं। साओ टॉम व प्रिंसेप की राजधानी साओ टॉम है, दीपक मिगलानी यहाँ के राजदूत हैं। घाना की राजधानी अकरा है, मनीष गुप्ता यहाँ के राजदूत हैं। लिथुआनिया, लिथुआनिया की राजधानी विनियस है, देवेश उत्तम यहाँ के राजदूत है। इक्वेटोरियल गिनी की राजधानी मलाबो है, प्रशांत कुमार दास यहाँ के राजदूत है। वेनेजुएला, वेनेजुएला की राजधानी कहाँ? कराकस, कराकस। पी के अशोक बाबू यहाँ के राजदूत हैं। नेक्स्ट देखते हैं साइप्रस, साइप्रस की राजधानी निकोसिया, श्री मनीष यहाँ के राजदूत हैं। कजाकिस्तान की राजधानी अस्ताना, टीवी नागेंद्र प्रसाद यहाँ के राजदूत हैं। लेबनान, लेबनान की राजधानी बेरूत है, मोहम्मद नूर रहमान यहाँ के राजदूत हैं। पनामा की राजधानी पनामा सिटी, सुमित सेठ राजदूत। सर्बिया की राजधानी बेलग्रेड, शुभदर्शनी त्रिपाठी यहाँ के राजदूत हैं। कतर की राजधानी दोहा है, श्री विपुल जो यहाँ के राजदूत है। युगांडा, युगांडा की राजधानी कहाँ है? कंपाला है, उपेंद्र सिंह रावत यहाँ के राजदूत है। केप वर्डे का राजधानी प्रिया है, संजीव जैन राजदूत हैं। स्विट्जरलैंड की राजधानी बर्न है, स्विट्जरलैंड की राजधानी बर्न है, मृदुल कुमार यहाँ का उच्चायुक्त है। नॉर्वे की राजधानी ओस्लो है, यहीं पे ओस्लो में मिलता है शांति के नोबेल पुरस्कार, डॉक्टर इक्विनो बिमल है यहाँ के राजदूत। बहरीन की बात करें तो राजधानी है मनामा और विनोद के जैकब है जो राजदूत हैं। बोत्सवाना की राजधानी गबोरोन, गबोरोन बोत्सवाना की राजधानी है, भरत कुमार कुथाटी जो है यहाँ के राजदूत है। ग्रीस, ग्रीस की राजधानी एथेंस है, रुद्रेंद्र टंडन जो है यहाँ के राजदूत हैं। ईरान, ईरान की राजधानी तेहरान है, रुद्र गौरव श्रेष्ठ जो है यहाँ के राजदूत हैं। अब आइए देखते हैं विश्व के प्रमुख कंपनियों के सीईओ कौन है। एप्पल, एप्पल के कंपनी के सीईओ हैं Tim Cook, Tim Cook. Microsoft के सीईओ हैं Satya Nadella, Satya Nadella. Serum Institute of India के हैं अदार पूनावाला, अदार पूनावाला। टाटा सन्स के हैं अभी सीईओ नटराजन चंद्रशेखर और टाटा ट्रस्ट के हैं सिद्धार्थ शर्मा। मास्टर कार्ड के हैं Michael Miebach, Michael Miebach. Hindustan Unilever Limited के हैं रोहित जावा, रोहित जावा। संसद टीवी के हैं उत्पल कुमार सिंह, उत्पल कुमार सिंह। टीसीएस के हैं के कीर्तिवासन, के कीर्तिवासन। अगर हम इन्फोसिस की बात करें तो इन्फोसिस के हैं सलील पारेख, सलील पारेख।
अल्फ़ाबेट ई एन सी या गूगल के कौन है? सुंदर पिचई सीईओ हैं गूगल अल्फ़ाबेट के सुंदर पिचई। अमेजन के हैं एनडी जोशी, एनडी जोशी जो है अमेजन के सीईओ हैं। फ्लिपकार्ट के सीईओ कल्याण कृष्णमूर्ति, कल्याण कृष्णमूर्ति। फेसबुक के हैं Mark Zuckerberg, Mark Zuckerberg. Twitter के सीईओ है लिंडा याकारिनो, लिंडा याकारिनो। ट्विटर अब किस नाम से हो गया है? तो एक्स नाम से हो गया है। इंस्टाग्राम के सीईओ है केविन सिस्ट्रोम, केविन सिस्ट्रोम। और ट्विटर के मालिक कौन है? तो एलन मस्क है, जो टेस्ला और स्पेस एक्स कंपनी के भी मालिक हैं। WhatsApp, WhatsApp के सीईओ हैं Bill Cathcart, Bill Cathcart. Meta India के सीईओ हैं संध्या देवनाथन, संध्या देवनाथन। यूट्यूब के सीईओ हैं Neil Mohan, Neil Mohan. F S A A I के सीईओ हैं Ganji Kamala B Rao, Ganji Kamala B Rao. Tata electronics, Tata electronics के सीईओ हैं Randhir Thakur. Serum Institute of India के हैं CEO Adar Poonawalla, Adar Poonawalla. Open CEO, open CEO हैं मीरा मुराती, मीरा मुराती। स्पेस एक्स के सीईओ हैं एलन मस्क, एलन मस्क। अब आइए देखते हैं सोशल मीडिया कंपनी के निवासी शिकायत अधिकारी कौन है। फेसबुक के स्फूर्ति प्रिया, स्फूर्ति प्रिया। ट्विटर के विनय प्रकाश, विनय प्रकाश। WhatsApp के प्रेस बिलाल, प्रेस बिलाल। Telegram के हैं अभिमन्यु यादव, अभिमन्यु यादव। इंस्टाग्राम के भी स्फूर्ति प्रिया। इंस्टाग्राम और फेसबुक के दोनों के एक हैं ये शिकायत अधिकारी। कू के राहुल सत्यकाम, राहुल संकेता। और लिंक्डइन के हैं तान्या मम्पिली, तान्या मम्पिली। अब आइए देखते हैं भारतीय एयरलाइंस एवं उनके प्रमुख। एयर इंडिया के मुख्यालय दिल्ली, सीईओ हैं कैम्बेल विल्सन। इंडिगो के मुख्यालय गुरुग्राम हरियाणा में पीटर एल्बर्ट सीईओ हैं। जेट स्पाइस जेट के मुख्यालय गुरुग्राम हरियाणा में है और सीएमडी है अजय सिंह। गो एयर के मुख्यालय मुंबई महाराष्ट्र में कौशिक खोना जो है वो सीईओ है। विस्तारा, विस्तारा के मुख्यालय गुरुग्राम हरियाणा में विनोद कन्नन जो है सीईओ है। जेट एयरवेज के मुख्यालय मुंबई महाराष्ट्र में है और संजीव कपूर जो है इसके सीईओ हैं। एयर एशिया इंडिया के बेंगलुरु कर्नाटक में मुख्यालय है, एस रामादुरई जो है यहाँ के सीएमडी हैं। अब आइए देखते हैं 2020 से 23 तक गणतंत्रता दिवस समारोह के मुख्य अतिथि कौन-कौन थे। 2023 जो भी हाल फिलहाल हुआ है वह चौहत्तरवां नंबर का गणतंत्रता दिवस था। इस समय के मुख्य अतिथि थे अब्देल फतह अल सीसी जो मिस्र के राष्ट्रपति हैं। अब्देल फतह अल सीसी मिस्र के राष्ट्रपति। और सर्वश्रेष्ठ झांकी का पुरस्कार मिला था मानस खंड पर आधारित उत्तराखंड की झांकी को। 2022 तिहत्तरवां मनाया गया था, कोई नहीं था, थीम था इंडिया एट 75। सर्वश्रेष्ठ झांकी पुरस्कार मिला था उत्तर प्रदेश की काशी विश्वनाथ कॉरिडोर झांकी को। 2021 बहत्तरवां कोई नहीं था कोविड नाइन्टीन के कारण। आइए देखते हैं इसरो के वर्ष 2022-23 के प्रमुख मिशन कौन-कौन है। तो गगनयान टीवी डी वन इक्कीस अक्टूबर 2023 को प्रक्षेपण तिथि था G S L V mark third से, G S L V mark third से। आदित्य एल वन दो, आदित्य एल वन दो सितंबर 2023 को छोड़ा गया, दो सितंबर 2023 को किससे? तो P S L V C fifty seven से, P S L V C fifty seven से। डी एस आर मिशन तीस जुलाई 2023 को P S L V C fifty six से।
चंद्रयान थ्री काफ़ी इंपॉर्टेंट है, चौदह जुलाई 2023 को छोड़ा गया और ये पहुंचा कब था? तो तेईस सितंबर को पहुंचा था। कब? तेईस सितंबर को। और ये L V M three M four से, L V M three M four से ये पहुंचा था। सॉरी, तेईस सितंबर ने तेईस अगस्त को पहुंचा था चंद्रमा पर और L V M three M four से। एन बी एस जीरो वन उनतीस मई दो हज़ार तेईस को प्रक्षेपण तिथि था G S L V F twelve से। टेलियोस टू, टेलियोस टू बाईस अप्रैल दो हज़ार तेईस को ये प्रक्षेपण तिथि था P S L V C fifty five से। ओपन वेब इंडिया टू छब्बीस मार्च दो हज़ार तेईस को छोड़ा गया L V M three M three से, open web India. U S seven दस फरवरी दो हज़ार तेईस को छोड़ा गया S S L V D two से। यू एस सिक्स छब्बीस नवंबर दो हज़ार बाईस को छोड़ा गया P S L V C fifty four से। अब आइए देखते हैं इसरो के आगामी मिशन क्या क्या है। तो गगनयान थ्री दो हज़ार चौबीस का है, भारत का पहला मानव युक्त अंतरिक्ष कार्यक्रम है। शुक्रयान एक दो हज़ार चौबीस में छोड़ा जाने का है, शुक्र के वायुमंडल का अध्ययन करने के लिए। मंगलयान टू दो हज़ार चौबीस में मंगल ग्रह हेतु भारत का दूसरा इंटरप्लेनेटरी मिशन रहेगा। निसार 2024 में पृथ्वी की निगरानी हेतु नासा इसरो की संयुक्त मिशन है निसार। प्रोजेक्ट चीता, प्रोजेक्ट चीता है क्या? तो प्रोजेक्ट चीता के तहत 17 सितंबर 2022 को नामीबिया से आठ अफ्रीकी चीतों, पाँच मादा और तीन नर को मध्य प्रदेश के कूनो राष्ट्रीय उद्यान में लाया गया, जिसमें से एक मादा चीता सासा की मौत हो चुकी है। इसकी निगरानी हेतु सरकार ने नौ सदस्यीय एक कार्यबल को दो वर्ष की अवधि के लिए गठित किया है। इस प्रोजेक्ट के तहत अगले पाँच वर्षों में कुल पचास चीतों को भारत लाने की योजना है। आइए देखते हैं बाघ गणना रिपोर्ट 2022 कई बार प्रश्न में रहता है। जारी करता है भारतीय वन्यजीव संस्थान, उनतीस जुलाई 2023 को किए हैं। भारत में बाघों की कुल संख्या छत्तीस सौ बिरासी है। कितनी है? छत्तीस सौ बिरासी। इससे पूर्व जारी रिपोर्ट में बाघों की कुल संख्या इकतीस सौ सड़सठ बताई गई थी। विश्व का पचहत्तर परसेंट बाघ केवल भारत में है और सर्वाधिक कहाँ है? तो मध्य प्रदेश राज्य में है। 2018 से 2022 के बीच बाघों की संख्या में वृद्धि चौबीस दशमलव एक परसेंट दर्ज की गई है। जिम कॉर्बेट रिजर्व उत्तराखंड में देश के सबसे ज़्यादा बाघ है। कितने हैं? 260 है। और बिहार में बाघों की संख्या 2018 में इकतीस था, तो 2022 में कितना हो गया है? चौवन हो गया है बिहार में। पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के रिपोर्ट के अनुसार भारत में बाघों की कुल संख्या उनचालीस सौ पच्चीस तथा वार्षिक वृद्धि दर छः दशमलव एक परसेंट है। अब आइए देखते हैं भारत में 2021 से 23 में आए तूफान एवं चक्रवात। गुलाब प्रभावित क्षेत्र था उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, उत्पत्ति थी बंगाल की खाड़ी और गुलाब को नामकरण किया था पाकिस्तान ने। आसानी, आसानी आंध्र प्रदेश उड़ीसा में प्रभावित क्षेत्र है, बंगाल की खाड़ी में आया था। आसानी के नामकरण किया था श्रीलंका।
सितरंग, सितरंग पश्चिम बंगाल बांग्लादेश प्रभावित क्षेत्र था, बंगाल की खाड़ी में उत्पत्ति हुआ था और सितरंग का नामकरण किया था थाईलैंड ने। मैंडूस, मैंडूस तमिलनाडु आंध्र प्रदेश प्रभावित क्षेत्र, बंगाल की खाड़ी की उत्पत्ति है, यूएई के द्वारा नामकरण किया गया था मैंडूस के। ग्रेबियल के प्रभावित क्षेत्र है ऑकलैंड और न्यूजीलैंड। मोचा, मोचा बंगाल उड़ीसा को प्रभावित किया था, बंगाल की खाड़ी में उत्पत्ति हुआ था और यमन ने नाम दिया था मोचा। नेक्स्ट देखते हैं इल्सा, इल्सा ऑस्ट्रेलिया के पश्चिमी तट पे आया था। बीपर जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, महाराष्ट्र गुजरात को प्रभावित किया था, अरब सागर में आया था और इसका नामकरण जो है वो बांग्लादेश दिया है। साओलो दक्षिण चीन में, डेनियल लीबिया में प्रभावित किया था। हामून, हामून जो है वो बंगाल की खाड़ी में आया था, ईरान ने इसका नामकरण दिया था। नेक्स्ट देखते हैं विश्व के एवं भारत के शीर्ष तीन सुपर कंप्यूटर। विश्व के तीन सुपर कंप्यूटर है, पहला फ्रंटियर है, दूसरा फुकागु, तीसरा लूमी है। और भारत के शीर्ष तीन सुपर कंप्यूटर परमसिद्धि, प्रत्यूष और मीर, ये सभी बदल चुके हैं। फ्रंटियर तो नंबर वन पे है ही, लेकिन फुकागु के जगह पर भी अमेरिका के ही आ गया है। नेक्स्ट देखते हैं भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021। पर्यावरण एवं वन भूमि भूपेंद्र यादव ने 13 जनवरी 2023 को भारत में वन क्षेत्र की स्थिति रिपोर्ट 2021 सत्रहवीं जारी किया है। परीक्षा उपयोगी क्या क्या हो सकता है, आइए देखते हैं। देश में कुल वन का वृक्षावरण जो है वो आठ लाख नौ हज़ार पाँच सौ सैंतीस वर्ग किलोमीटर है, चौबीस दशमलव छः दो परसेंट के साथ। देश में कुल बना वनावरण है सात लाख तेरह हज़ार सात सौ नवासी वर्ग किलोमीटर, इक्कीस दशमलव सात एक परसेंट। देश में कुल वृक्षावरण वृक्षावरण है पंचानवे हज़ार सात सौ अड़तालीस वर्ग किलोमीटर, दो दशमलव नौ एक परसेंट। ये दोनों के मिला के वन एवं वृक्षावरण है चौबीस दशमलव छः दो परसेंट। कुल वृद्धि वन और वृक्षावरण में है बाईस सौ इकसठ वर्ग किलोमीटर। वनावरण में वृद्धि पंद्रह सौ चालीस वर्ग किलोमीटर, वृक्षावरण में वृद्धि सात सौ इक्कीस वर्ग किलोमीटर है। ये सभी 2019 की तुलना में। देश में कुल मैंग्रोव वन चार सौ बानवे वर्ग किलोमीटर है, वृद्धि हुआ है सत्रह किलोमीटर स्क्वायर। सर्वाधिक मैंग्रोव वन क्षेत्र वाले राज्य है पश्चिम बंगाल बयालीस दशमलव तीन तीन परसेंट, उसके बाद गुजरात तेईस दशमलव पाँच चार परसेंट, अंडमान निकोबार द्वीप बारह दशमलव तीन चार परसेंट। सर्वाधिक वन क्षेत्र वाले राज्य हैं मध्य प्रदेश सतहत्तर हज़ार चार सौ तिरानवे किलोमीटर स्क्वायर, अरुणाचल प्रदेश छियासठ हज़ार छः सौ अट्ठासी किलोमीटर, छत्तीसगढ़ पचपन हज़ार सात सौ सत्रह किलोमीटर स्क्वायर। सबसे कम वन क्षेत्र वाले राज्य हैं हरियाणा सोलह दशमलव जीरो तीन किलोमीटर, उसके बाद पंजाब अठारह सौ सैंतालीस, सोलह दशमलव सोलह सौ तीन किलोमीटर स्क्वायर, पंजाब अठारह सौ सैंतालीस किलोमीटर स्क्वायर और गोवा बाईस सौ चौवालीस किलोमीटर सबसे कम वन क्षेत्र वाले ये राज्य हैं। वनावरण में वृद्धि दिखाने वाले शीर्ष राज्य हैं आंध्र प्रदेश छः सौ सैंतालीस किलोमीटर स्क्वायर, तेलंगाना छः सौ बत्तीस किलोमीटर स्क्वायर और उड़ीसा पाँच सौ सैंतीस किलोमीटर स्क्वायर। सर्वाधिक वनावरण प्रतिशत वाला राज्य है सबसे ज़्यादा मिजोरम में चौरासी दशमलव पाँच तीन परसेंट है, अरुणाचल प्रदेश में उनासी दशमलव तीन तीन परसेंट और मेघालय में छिहत्तर दशमलव जीरो जीरो परसेंट है। देश के वनों में कुल कार्बन स्टॉक है बहत्तर सौ चार मिलियन टन लगभग।
अब आइए देखते हैं प्रमुख कृषिगत उत्पादन भारत एवं विश्व में। विश्व में प्रथम कौन सा देश है और भारत में प्रथम कौन सा राज्य है। अगर हम चावल की बात करते हैं तो विश्व में प्रथम चीन देश का नाम आता है और भारत में प्रथम पश्चिम बंगाल का। गेहूं आलू की बात करते हैं तो विश्व में प्रथम चीन है और भारत में प्रथम उत्तर प्रदेश है। मक्का की बात करते हैं तो विश्व में प्रथम अमेरिका है, भारत में प्रथम कर्नाटक है। दलहने एवं दालें की बात करें तो विश्व में प्रथम भारत का स्थान आता है और भारत में भी मध्य प्रदेश का पहला स्थान आता है। मूंगफली की बात करते हैं तो चीन विश्व में प्रथम आता है और भारत में प्रथम गुजरात राज्य आता है। गन्ना की बात करते हैं तो विश्व में प्रथम ब्राज़ील और भारत में प्रथम उत्तर प्रदेश है। जूट की बात करते हैं तो विश्व में प्रथम भारत है और भारत में प्रथम पश्चिम बंगाल है। तंबाकू विश्व में प्रथम चीन का आता है और भारत में प्रथम आंध्र प्रदेश का। प्राकृतिक रबर सबसे ज़्यादा विश्व में थाईलैंड और भारत में केरल में। कॉफ़ी की बात करते हैं तो विश्व में प्रथम ब्राज़ील का और भारत में प्रथम राज्य कर्नाटक का। सूरजमुखी विश्व में प्रथम यूक्रेन का और भारत में कर्नाटक। ज्वार सबसे ज़्यादा अमेरिका में, भारत में सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र में। कपास की बात करते हैं तो विश्व में प्रथम चीन का आता है और भारत में प्रथम गुजरात राज्य का आता है कपास। प्याज सबसे ज़्यादा चीन में, भारत में तो सब जानते हैं महाराष्ट्र नासिक में सबसे ज़्यादा। चाय की बात करते हैं तो सबसे ज़्यादा चीन में और भारत में सबसे ज़्यादा असम में। सोयाबीन सबसे ज़्यादा है जो अमेरिका में और भारत में मध्य प्रदेश में। दूध की अगर हम बात करते हैं तो दूध विश्व में प्रथम भारत का स्थान आता है और राज्यों में राजस्थान। चीनी में भी भारत प्रथम, राज्यों में महाराष्ट्र। मसाला विश्व में भारत प्रथम, राज्यों में मध्य प्रदेश। कुल तिलहन विश्व में सबसे ज़्यादा भारत का और राज्यों में राजस्थान का। उसी तरह अगर हम प्रमुख खनिज उत्पादन के भारत एवं विश्व के स्थिति में संदर्भ में देखते हैं तो कोयला जो है विश्व में प्रथम चीन में सबसे ज़्यादा है, भारत में सबसे ज़्यादा प्रथम है छत्तीसगढ़ का। हीरा विश्व में प्रथम रूस, भारत में प्रथम मध्य प्रदेश। तांबा विश्व में प्रथम चिली और भारत में प्रथम मध्य प्रदेश। लौह अयस्क की बात करते हैं तो विश्व में प्रथम ऑस्ट्रेलिया का है और भारत में उड़ीसा का। चांदी विश्व में मैक्सिको का है और भारत में प्रथम राजस्थान का है। कच्चा तेल की बात करते हैं तो विश्व में प्रथम स्थान अमेरिका के और भारत में राजस्थान का। प्राकृतिक गैस सबसे ज़्यादा रूस में और भारत में असम में। बॉक्साइट की बात करते हैं तो विश्व में प्रथम ऑस्ट्रेलिया है और भारत में उड़ीसा। मैग्नीज की बात करते हैं तो विश्व में प्रथम दक्षिण अफ्रीका के और भारत में प्रथम आता है मध्य प्रदेश राज्य का। सोना की हम बात करते हैं तो सोना जो है वो विश्व में सबसे ज़्यादा चीन में और भारत में कर्नाटक में। अभ्रक विश्व में सबसे ज़्यादा चीन में, भारत में आंध्र प्रदेश में। यूरेनियम सबसे ज़्यादा कजाकिस्तान में, भारत में आंध्र प्रदेश। टंगस्टन की बात करते हैं तो विश्व में सबसे ज़्यादा चीन और भारत में आंध्र प्रदेश। कैडमियम, कैडमियम सबसे ज़्यादा चीन में, भारत में जो है वो आंध्र प्रदेश। निकेल, निकेल सबसे ज़्यादा इंडोनेशिया में विश्व में है और भारत में उड़ीसा राज्य। क्रोमाइट, क्रोमाइट जो है वो दक्षिण अफ्रीका में सबसे ज़्यादा और भारत में कहाँ?
उड़ीसा में। टीन की बात करते हैं तो टीन सबसे ज़्यादा चीन में, विश्व में और भारत में छत्तीसगढ़। सीसा भी विश्व में सबसे ज़्यादा चीन और भारत में राजस्थान में। प्लेटिनम की बात करें तो दक्षिण अफ्रीका में सबसे ज़्यादा और भारत में जो है वो है उड़ीसा। अब आइए देखते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है स्थल शहरों या अभियानों के परिवर्तित नाम। अभी काफ़ी अभियानों के नाम परिवर्तन किया गया है, शहरों के नाम भी स्थलों के नाम है। तो आइए देखते हैं। आयुष्मान भारत स्वास्थ्य एवं कल्याण केंद्र, आयुष्मान भारत स्वास्थ्य एवं कल्याण केंद्र का नाम बदल के कर दिया गया है आयुष्मान आरोग्य मंदिर, आयुष्मान आरोग्य मंदिर। पुराना संसद भवन का नाम बदल के कर दिया गया है संविधान सदन, संविधान सदन। खेलो इंडिया महिला लीग का नाम बदल के किया है अस्मिता महिला लीग, खेलो इंडिया महिला लीग के अस्मिता महिला लीग। बांद्रा बरसोबा सी लिंक का नाम बदल के किया गया है वीर सावरकर सेतु, वीर सावरकर सेतु। मुंबई ट्रांस हार्बर लिंक का नाम बदल के किया गया है अटल सेतु, अटल सेतु। अहमदनगर जिला का नाम बदल के अहिल्याबाई होलकर नगर किया गया है। सिमगोगा हवाई अड्डा का नाम बदल के कुवेंपु हवाई अड्डा करने का प्रस्तावित किया गया है, सिमोगा हवाई अड्डा। औरंगाबाद शहर, औरंगाबाद शहर जो महाराष्ट्र में है उसे बदल के छत्रपति संभाजी नगर करने के लिए किया गया है। उस्मानाबाद शहर महाराष्ट्र में जो है वो धाराशिव किया गया है। रायबरेली हॉकी स्टेडियम का नाम बदल के रानी गर्ल्स हॉकी टर्फ किया गया है। Church Gate railway station, Church Gate railway station C D Deshmukh railway station किया गया है जो प्रस्तावित है। राउरकेला हॉकी स्टेडियम को बिरसा मुंडा अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम किया गया है। हैरिस पार्क कहाँ है? सिडनी ऑस्ट्रेलिया में, जिसे नाम बदल के लिटिल इंडिया किया गया हैरिस पार्क का। मोटे अनाज यानी मिलेट सुपर फूड का नाम बदल के श्री अन्न किया गया है। इस्लाम नगर गांव जो मध्य प्रदेश में है उसे नाम बदल के जगदीशपुर किया गया है। मुगल गार्डन दिल्ली का नाम बदल के अमृत उद्यान किया गया है। मुगल गार्डन दिल्ली में है, उसे बदल के अमृत उद्यान किया गया है। होलोंगी ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट अरुणाचल प्रदेश में है, जिसे नाम बदल के डोनी पोलो एयरपोर्ट किया गया है। चिप्पी हवाई अड्डा महाराष्ट्र में है, जो बैरिस्टर नाथ पाई हवाई अड्डा किया गया है। महाकाल कॉरिडोर उज्जैन श्री महाकाल लोक में है। दौलताबाद किला जो महाराष्ट्र में है उसे बदल के देवगिरी किला किया गया है। किबिथू सैन्य शिविर अरुणाचल प्रदेश में है, general Bipin Rawat military garrison किया गया है। राजपथ दिल्ली का नाम बदल के कर्तव्य पथ किया गया है। राजपथ दिल्ली का नाम बदल के कर्तव्य पथ। नेक्स्ट है चंडीगढ़ हवाई अड्डा। चंडीगढ़ हवाई अड्डा का नाम बदलकर शहीद भगत सिंह अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा किया गया है। लिसेस्टर क्रिकेट ग्राउंड जो इंग्लैंड में है उसके नाम बदलकर सुनील गावस्कर क्रिकेट ग्राउंड किया गया है। पॉइंट फाइव वन फोर जीरो जो द्रास सेक्टर है उसे नाम बदल के गन हिल किया गया है। राष्ट्रीय रेल और परिवहन संस्थान का नाम बदलकर गति शक्ति विश्वविद्यालय किया गया है। हरिजन शब्द, हरिजन शब्द का नाम बदलकर डॉक्टर अंबेडकर किया गया है दिल्ली सरकार द्वारा। मियाँ का बाड़ा रेलवे स्टेशन जो राजस्थान में है उसे नाम बदलकर महेश नगर हॉल्ट किया गया है। केवड़िया रेलवे स्टेशन जो गुजरात में है उसे नाम बदल के एकता नगर रेलवे स्टेशन किया गया है। बिहार मखाना, बिहार मखाना का नाम बदलकर मिथिला मखाना किया गया है। जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान का नाम बदल के रामगंगा राष्ट्रीय उद्यान किया गया है। जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान का नाम बदलकर।
झांसी रेलवे स्टेशन उत्तर प्रदेश का नाम बदल के वीरांगना लक्ष्मीबाई रेलवे स्टेशन किया गया है। पताल पानी रेलवे स्टेशन जो इंदौर में है उसका नाम बदल के टांटिया माम्बे रेलवे स्टेशन किया गया है। हबीबगंज रेलवे स्टेशन मध्य प्रदेश का नाम बदल के रानी कमलावती रेलवे स्टेशन किया गया है। लोकसभा राज्यसभा टीवी के नाम बदल के किया गया है संसद टीवी, संसद टीवी। नेक्स्ट है मिड डे मील योजना का नाम बदल कर किया गया है पीएम पोषण स्कीम, पीएम पोषण स्कीम। सेना खेल संस्थान पुणे का नाम बदलकर नीरज चोपड़ा स्टेडियम किया गया है। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम चेंज करके मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार किया गया है। काकोरी कांड, काकोरी कांड का नाम बदल के काकोरी ट्रेन एक्शन किया गया है। चेनारी नासरी सुरंग का नाम बदलकर डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी सुरंग किया गया है। व्हीलर द्वीप, व्हीलर द्वीप का नाम बदल के एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप किया गया है। और हैवलॉक द्वीप का नाम बदल के स्वराज द्वीप किया गया है। क्या इसे याद रखें, इस चार अक्षर का है और यह भी चार है स्वराज। नील द्वीप का नाम बदलकर शहीद द्वीप किया गया है। रॉस द्वीप का नाम बदलकर नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप किया गया है, क्योंकि हैवलॉक द्वीप और नील द्वीप में कंफ्यूजन रहता है किसे शहीद द्वीप, शहीद द्वीप और किसे स्वराज द्वीप कहा जाता है। नेक्स्ट है कोविड नाइन्टीन वैक्सीन निर्माता कंपनी कौन कौन है? कोवैक्सीन के तो भारत बायोटेक और आईसीएमआर द्वारा किया गया था। कोविशील्ड को सीरम इंस्टीट्यूट और आईसीएमआर द्वारा किया गया है। ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका। कोवैक्स को serum institute of India Pune द्वारा, कोर्बोवैक्स के बायोलॉजिकल लिमिटेड हैदराबाद द्वारा, जायकोव डी किया गया है जायडस कैडिला अहमदाबाद के द्वारा, इनकोवैक किया गया था भारत बायोटेक द्वारा, एनकोवैक्स किया गया था आईसीआर प्लस एनआरसी द्वारा। रूस की स्पुतनिक भी जो है वो गमेलिया रिसर्च इंस्टीट्यूट द्वारा किया गया था। अमेरिका का मॉडर्ना वैक्सीन किया गया था मॉडर्ना द्वारा। अमेरिका का जॉनसन एंड जॉनसन किया गया था जॉनसन फार्मास्यूटिकल कंपनी द्वारा। स्पुतनिक लाइट को किया गया था गमेलिया रिसर्च इंस्टीट्यूट के द्वारा। अब आइए देखते हैं प्रधानमंत्री को प्राप्त सर्वोच्च पुरस्कार 2016 से 23 तक क्या-क्या मिला है और कौन से देश ने दिया है। Order of Abdul Aziz Al Saud पुरस्कार 2016 में मिला था सऊदी अरब ने। अमीर अमानुल्लाह खान पुरस्कार 2016 में मिला है अफगानिस्तान के द्वारा। सियोल शांति पुरस्कार 2018 में मिला है दक्षिण कोरिया के द्वारा सियोल शांति पुरस्कार। ग्रैंड कॉलर पुरस्कार 2018 मिला है फिलिस्तीन के द्वारा। Champion of the earth award 2018 मिला है यूनाइटेड नेशन के द्वारा। ग्लोबल गोलकीपर अवार्ड 2019 मिला है Bill and Melinda Gates Foundation के द्वारा। The King Hamad Order of the Renaissance 2019 मिला है बहरीन के द्वारा। ऑर्डर ऑफ जायद अवार्ड 2019 मिला है संयुक्त अरब अमीरात यूएई के द्वारा। Saint Andrews the Apostle award 2019 मिला है रूस के द्वारा। फिलिप कोटलर अवार्ड 2019 मिला है क्लॉग स्कूल ऑफ मैनेजमेंट के द्वारा।
Rule of Nishan Izzuddin award मिला है 2019 मालदीव के द्वारा। लीजन ऑफ मेरिट अवार्ड 2020 मिला है अमेरिका के द्वारा। नगदम पेले जी खोरलो अवार्ड 2021 मिला है भूटान के द्वारा। Evocal award by the Republic of Palau 2023 मिला है पलाऊ गन के द्वारा। Companion of the Order of Fiji 2023 मिला है फिजी के द्वारा। Companion of the Order of Logohu 2023 मिला है पापुआ न्यू गिनी के द्वारा। और सबसे important Order of the Nile 2023 ये पूछा जा सकता है, ये मिला है मिस्र के द्वारा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को। Grand Cross of the Legion of Honour 2023 France के द्वारा। Grand Cross of the Order of Honour के द्वारा मिला है ग्रीस के द्वारा। अब आइए देखते हैं डिक्शनरियों द्वारा चयनित वर्ड ऑफ द ईयर. ये सब 2021 और 22 का है। 2023 में भी कई डिक्शनरी का आ गया है, लेकिन इसमें दिया हुआ नहीं है, इसलिए इंपॉर्टेंट टॉपिक नहीं है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं योजना अभियान मिशन संबंधित राज्य एवं मंत्रालय से। हर बच्चे के लिए हर अधिकार अभियान उत्तर प्रदेश के द्वारा शुरू किया गया है। सेफ्टी बिल परियोजना उत्तर प्रदेश के द्वारा। खाद्य सुरक्षा अभियान मेघालय के द्वारा शुरू किया गया। जमरानी बांध परियोजना, जमरानी बांध परियोजना उत्तराखंड। नई चेतना 2.0 अभियान ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा। अबुआ आवास योजना, अबुआ आवास योजना झारखंड राज्य सरकार के द्वारा। डॉक्टर पुनीत राजकुमार हृदय ज्योति योजना कर्नाटक सरकार ने शुरू किया है डॉक्टर पुनीत राजकुमार हृदय ज्योति योजना। नमो शेतकारी महासम्मान निधि योजना, नमो शेतकारी महासम्मान निधि योजना महाराष्ट्र राज्य सरकार द्वारा शुरू किया गया है। लेक लड़की यानी प्यारी बेटी योजना शुरू किया गया है महाराष्ट्र सरकार के द्वारा। मुख्यमंत्री लोक सेवक आरोग्य योजना असम सरकार द्वारा शुरू किया गया है। मुख्यमंत्री निर्माण श्रमिक योजना छत्तीसगढ़ राज्य सरकार द्वारा शुरू किया गया है। ए हेल्प कार्यक्रम झारखंड सरकार द्वारा शुरू किया गया है। सबल योजना, सबल योजना हिमाचल प्रदेश राज्य द्वारा शुरू किया गया है। मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना उत्तर प्रदेश राज्य सरकार द्वारा शुरू किया गया है। मुख्यमंत्री मेधावी छात्र प्रोत्साहन योजना उड़ीसा राज्य सरकार द्वारा शुरू किया गया है। मुख्यमंत्री मेधावी छात्र प्रोत्साहन योजना। गृह आधार योजना गोवा सरकार द्वारा शुरू किया गया है। सम, मुख्यमंत्री संपूर्ण पुष्टि योजना उड़ीसा राज्य सरकार द्वारा शुरू किया गया है। मुख्यमंत्री नाश्ता योजना तेलंगाना सरकार द्वारा शुरू किया गया है। मुख्यमंत्री श्रमिक कल्याण योजना, मुख्यमंत्री श्रमिक कल्याण योजना अरुणाचल प्रदेश के द्वारा। मुख्यमंत्री कृषक मित्र योजना, मुख्यमंत्री कृषक मित्र योजना मध्य प्रदेश के द्वारा। मुख्यमंत्री आत्मनिर्भर अभियान असम सरकार द्वारा शुरू किया गया है। बाल श्रमिक विद्या योजना उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा शुरू किया गया है। मेरा बिल मेरा अधिकार योजना चला रहा है केंद्र सरकार। पीएम विश्वकर्मा योजना के शुरू किया है केंद्रीय मंत्रिमंडल ने। मेरी माटी मेरा देश अभियान शुरू किया गया है भारत सरकार द्वारा। मो जंगली जामी योजना उड़ीसा सरकार द्वारा। अम्मा पोखरी योजना, अम्मा पोखरी योजना उड़ीसा सरकार के द्वारा। गृह लक्ष्मी योजना तेलंगाना सरकार के द्वारा शुरू किया गया है। मुख्यमंत्री सौर मिशन योजना मेघालय सरकार के द्वारा शुरू किया गया है। अन्नपूर्णा खाद्य पैकेट योजना राजस्थान सरकार द्वारा शुरू किया गया है। अबुआ आवास योजना, अबुआ आवास योजना झारखंड राज्य सरकार द्वारा। नाश्ता योजना तमिलनाडु सरकार द्वारा। मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना मध्य प्रदेश सरकार द्वारा शुरू किया गया है।
सशक्त महिला ऋण योजना, सशक्त महिला ऋण योजना हिमाचल प्रदेश के द्वारा। गजह कोथा अभियान, गजह कोथा अभियान असम सरकार द्वारा। अमृत भारत स्टेशन योजना दक्षिण रेलवे के द्वारा शुरू किया गया है। अन्य भाग योजना, अन्य भाग योजना कर्नाटक सरकार के द्वारा। मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना मध्य प्रदेश सरकार द्वारा शुरू किया गया है। गृह ज्योति योजना, गृह ज्योति योजना कर्नाटक सरकार के द्वारा शुरू किया गया है। पॉलिटेक्निकल चलो अभियान, पॉलिटेक्निक चलो अभियान उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा। नंद बाबा दुग्ध मिशन योजना, नंद बाबा दुग्ध मिशन योजना उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा शुरू किया गया है। नेक्स्ट देखते हैं नमो शेतकारी महासम्मान योजना, नमो शेतकारी महासम्मान योजना महाराष्ट्र सरकार द्वारा। समर्थ अभियान मंत्री गिरिराज सिंह द्वारा शुरू किया गया है। पोषण भी पढ़ाई भी, ये महिला बाल विकास मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है, पोषण भी पढ़ाई भी। हर घर ध्यान अभियान संस्कृति मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया है। स्टार्ट कार्यक्रम इसरो के द्वारा शुरू किया गया है, स्टार्ट कार्यक्रम। स्वागत पहल गुजरात सरकार द्वारा। गीता कर्मिकुला बीमा योजना तेलंगाना सरकार के द्वारा शुरू किया गया है। पचहत्तर बाई पच्चीस पहल केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के द्वारा। मुख्यमंत्री कौशल उन्नयन रोजगार योजना उत्तराखंड सरकार के द्वारा शुरू किया गया है। शासन अपल्यादारी पहल, शासन अपल्यादारी पहल महाराष्ट्र सरकार द्वारा। एक पंचायत एक खेल मैदान परियोजना केरल सरकार के द्वारा शुरू किया गया है। एक पंचायत में एक खेल मैदान होना चाहिए। संगठन से समृद्धि अभियान ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा। ए हेल्प कार्यक्रम उत्तराखंड सरकार द्वारा। संजीवनी परियोजना हिमाचल प्रदेश द्वारा। स्कूल चलो अभियान उत्तर प्रदेश के द्वारा। मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा शुरू किया गया है। लाडली बहना योजना और लाडली लक्ष्मी योजना 2.0 मध्य प्रदेश सरकार द्वारा शुरू किया गया है। दीदी सुरक्षा कवच अभियान पश्चिम बंगाल के द्वारा। जहां बंधन वहां ट्रस्ट अभियान बंधन बैंक के द्वारा शुरू किया गया है। फ्रेंड्स ऑफ लाइब्रेरी योजना, फ्रेंड्स ऑफ लाइब्रेरी योजना तमिलनाडु सरकार। अरुणोदय 2.0 योजना और बाजरा मिशन असम सरकार द्वारा शुरू किया गया है। सेवा आपके द्वार 2.0 योजना अरुणाचल प्रदेश के द्वारा शुरू किया गया है। अमृत भारत स्टेशन योजना ये रेल मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है। डिजिटल शक्ति 4.0 अभियान राष्ट्रीय महिला आयोग के द्वारा शुरू किया गया है। वन डिस्ट्रिक्ट वन सपोर्ट योजना उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा शुरू किया गया है। आसरा पेंशन योजना और कांटी बेलुगु योजना तेलंगाना सरकार के द्वारा शुरू किया गया है। हर घर गंगा जल योजना, हर घर गंगा जल योजना बिहार सरकार के द्वारा शुरू किया गया है। छाता योजना अमलान अभियान उड़ीसा सरकार के द्वारा। सुशासन पुरस्कार योजना या चिराग योजना हरियाणा सरकार के द्वारा शुरू किया गया है। मुख्यमंत्री देव दर्शन यात्रा योजना गोवा सरकार के द्वारा शुरू किया गया है। मुख्यमंत्री शिक्षा पुरस्कार योजना उड़ीसा सरकार द्वारा। एंटी डस्ट अभियान दिल्ली सरकार द्वारा। स्वच्छता ही सेवा अभियान छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा शुरू किया गया है। मुख्यमंत्री डेयरी प्लस योजना मध्य प्रदेश सरकार द्वारा। Mahatma Gandhi rural institute park योजना छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा। फुटबॉल फॉर ऑल पहल उड़ीसा सरकार द्वारा। मिशन लाइफ केवड़िया गुजरात से मिशन लाइफ पीएम मोदी द्वारा शुरू किया गया है। सार्वभौमिक स्वास्थ्य बीमा योजना, सार्वभौमिक स्वास्थ्य बीमा योजना नागालैंड सरकार द्वारा। धन वर्षा योजना, बीमा रत्न योजना एलआईसी के द्वारा शुरू किया गया है।
वंदे भारत पहल महाराष्ट्र सरकार द्वारा शुरू किया गया है। मुख्यमंत्री स्वास्थ्य बीमा योजना शुरू किया गया है नागालैंड सरकार के द्वारा। नेक्स्ट चैप्टर है त्यौहार उत्सव मेला महोत्सव 2022-23। नौवां भारतीय अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव कहाँ मनाया गया? तो फरीदाबाद हरियाणा में। एंथुरियम महोत्सव 2023, एंथुरियम महोत्सव 2023 मनाया गया मिजोरम में। हॉर्नबिल महोत्सव, हॉर्नबिल महोत्सव 2023 मनाया गया नागालैंड में। गाय यात्रा उत्सव 2023 नेपाल में मनाया गया गाय यात्रा उत्सव। बंगस वैली फेस्टिवल 2023 जम्मू कश्मीर में मनाया गया। नुआखाई त्यौहार 2023 बिहान मेला कौन जनजाति द्वारा मनाया गया? उड़ीसा में। नदी उत्सव 2023 मनाया गया दिल्ली में, नदी उत्सव 2023। लाइट हाउस उत्सव 2023, चिखल कालो उत्सव 2023 ये सब मनाया गया गोवा में। लाइट हाउस उत्सव और चिखल कालो उत्सव गोवा में। आदि पिरक्कू उत्सव 2023 मनाया गया तमिलनाडु में, आदि पिरक्कू। चाचिन चराई महोत्सव अरुणाचल प्रदेश में, चाचिन चराई महोत्सव अरुणाचल प्रदेश में मनाया गया। हेमिस तसेसु महोत्सव मनाया गया लेह लद्दाख में। बिहू कुह उत्सव मनाया गया अरुणाचल प्रदेश में, बिहू कुह। पहला जनजातीय खेल महोत्सव 2023 मनाया गया भुवनेश्वर उड़ीसा में। वितस्ता महोत्सव 2023 और लेवेंडर महोत्सव ये दोनों मनाया गया है जम्मू कश्मीर में, वितस्ता महोत्सव और लेवेंडर महोत्सव। मोनम चेनमो महोत्सव मनाया गया लेह में, लेह लद्दाख में मनाया गया मोनलम चेनमो महोत्सव। माता खीर भवानी मेला 2023 जम्मू कश्मीर में। बाजरा महोत्सव देहरादून उत्तराखंड में मनाया गया। थावे महोत्सव गोपालगंज बिहार में मनाया गया। सियांग उनिंग महोत्सव मनाया गया अरुणाचल प्रदेश में। भुमचू महोत्सव 2023 मनाया गया सिक्किम में, भुमचू महोत्सव 2023। दिव्य कला मेला 2023, गंगा पुष्करौली उत्सव ये वाराणसी उत्तर प्रदेश में मनाया गया। माधापुर मेला 2023 गुजरात में मनाया गया। कटी बिहू पर्व 2023, रोंगाली बोहांगी बिहू 2023 ये मनाया गया असम में। कटी बिहू, रोंगाली और बोहांग बिहू असम में। मतुआ धर्म मेला और गंगा सागर मेला ये दोनों मनाया गया पश्चिम बंगाल में। मतुआ धर्म मेला 2023 और गंगा सागर मेला 2023 पश्चिम बंगाल में मनाया गया। जी ट्वेंटी फ्लावर फेस्टिवल 2023 और आदि महोत्सव 2022 ये दोनों मनाया गया नई दिल्ली में। विज्ञान साहित्य महोत्सव 2023 और दिव्य कला मेला 2022 मनाया गया भोपाल में। विज्ञान साहित्य महोत्सव और दिव्य कला मेला भोपाल में। फोर्थ राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव 2023 नई दिल्ली में। माघी मेला 2023 और बैसाखी और झिंगा मेला ये सब दो मनाया गया पंजाब में। माघी मेला, बैसाखी, झिंगा मेला सब पंजाब में। गान नगाई त्यौहार या सांग उत्सव, गान नगाई त्यौहार और सांग उत्सव 2023 मनाया गया मणिपुर में। पर्पल उत्सव, साओ जोआओ उत्सव, पर्पल उत्सव 2023 और साओ जोआओ उत्सव मनाया गया गोवा में। अट्टुकल पोंगल, अट्टुकल पोंगल और ओनम पर्व और त्रिशूर पूरम उत्सव ये सब मनाया जाता है केरल में। अट्टुकल पोंगल, ओनम पर्व और त्रिशूर पूरम केरल में।
अगला देखते हैं, चौदहवां राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव 2023 बीकानेर राजस्थान में मनाया गया। काला घोड़ा कला महोत्सव 2023 मुंबई में, काला घोड़ा कला महोत्सव मुंबई में। खजुराहो नृत्य महोत्सव 2023 मध्य प्रदेश में। अजंता एलोरा अंतर्राष्ट्रीय महोत्सव 2023 महाराष्ट्र में मनाया गया। छत्तीसवां सूरजकुंड अंतर्राष्ट्रीय शिल्प मेला 2023 फरीदाबाद हरियाणा में मनाया गया। नौवां अंतर्राष्ट्रीय योग महोत्सव 2023 ऋषिकेश उत्तराखंड में मनाया गया। ऑरेंज फेस्टिवल, ऑरेंज फेस्टिवल 2023 मनाया गया कोहिमा नागालैंड में। ऑरेंज फेस्टिवल कोहिमा नागालैंड में। माघ भोगाली बिहू अंबुबाची मेला और बैखो त्यौहार, माघ भोगाली बिहू अंबुबाची मेला बैखो त्यौहार ये सब मनाया गया असम में। भारत रंग महोत्सव, भारत रंग महोत्सव 2023 मनाया गया महाराष्ट्र में। छब्बीसवां राष्ट्रीय युवा उत्सव 2023 और उगादी उत्सव, छब्बीसवां राष्ट्रीय युवा उत्सव 2023 और उगादी उत्सव मनाया गया कर्नाटक में। चेरचेरा महोत्सव 2023, चेरचेरा महोत्सव 2023 छत्तीसगढ़ में मनाया गया। अब आइए देखते हैं तोरंगिया उत्सव 2023 और परशुराम कुंड महोत्सव, यह अरुणाचल प्रदेश में मनाया गया। तोरंगिया उत्सव 2023 और परशुराम कुंड महोत्सव अरुणाचल प्रदेश में। अवतार महोत्सव, अवतार महोत्सव राजस्थान में। तामू लहोत्सव, तामू लहोत्सव मनाया गया सिक्किम में। और सबसे इम्पोर्टेंट कई बार पूछा गया है बतुकम्पा फूल उत्सव 2022 मनाया गया था तेलंगाना में। अब आइए देखते हैं 2023 में भौगोलिक संकेत जीआई टैग्स प्राप्त उत्पाद कौन कौन से उत्पाद को किस राज्य के लिए मिला है। तो किश्तवाड़ जिले का केसर जम्मू कश्मीर को मिला है, किश्तवाड़ जिले का केसर जम्मू कश्मीर। सी बकथॉर्न फल लद्दाख के लिए, सी बकथॉर्न फल लद्दाख के लिए। बेरीनाग चाय, बेरीनाग चाय मिला है उत्तराखंड राज्य के लिए। याक चुरपी खामती चावल और तांगसा वस्त्र, याक चुरपी खामती चावल तांगसा वस्त्र मिला है अरुणाचल प्रदेश के लिए। केंद्रपाड़ा की रसबली मिठाई, केंद्रपाड़ा की रसबली मिठाई मिला है उड़ीसा के लिए। काजू, काजू मिला है गोवा राज्य के लिए। चोकुआ चावल, चोकुआ चावल मिला है असम राज्य के लिए। रायगढ़ा साल कोरापुट काला जीरा चावल ये मिला है जीआई टैग उड़ीसा राज्य के लिए। सलेम सागो, सलेम सागो मिला है तमिलनाडु राज्य के लिए, सलेम सागो। जलेसर धातु शिल्प मिला है उत्तर प्रदेश राज्य के लिए। बेबिनका, बेबिनका मिला है किसके लिए? तो गोवा के लिए। उस्त कला शिल्प बीकानेर मिला है राजस्थान के लिए, उस्त कला शिल्प बीकानेर को मिला है राजस्थान के लिए जीआई टैग। मनकुराड आम, मनकुराड आम जीआई टैग मिला है ये गोवा के लिए। कोफ्तगिरी धातु शिल्प जो उदयपुर के है मिला है जीआई टैग राजस्थान के लिए। बंधेज कला जोधपुर में होता है, ये जीआई टैग मिला है राजस्थान को। मैटी केला, मैटी केला उत्पाद को जीआई टैग मिला है तमिलनाडु के लिए। जदेरी नामकट्टी तमिलनाडु के लिए। चेदी बुट्टा साड़ी तमिलनाडु राज्य के लिए मिला है।
अमरोहा ढोलक उत्तर प्रदेश के लिए मिला है। बागवत होम फर्निशिंग उत्तर प्रदेश के लिए मिला है। बाराबंकी हथकरघा उत्पाद को जीआई टैग मिला है उत्तर प्रदेश के लिए। कालपी हस्त निर्मित कागज उत्तर प्रदेश के लिए। महोबा गौरा पत्थर हस्तशिल्प उत्तर प्रदेश के लिए। मैनपुरी तरकसी उत्तर प्रदेश के लिए। आथुर पान का पत्ता, आथुर पान के पत्ता तमिलनाडु के लिए मिला है जीआई टैग। कारी इसाद आम मिला है उत्तर कर्नाटक के लिए, कारी इसाद आम। अराकी बैलिक कॉफ़ी व काली मिर्च मिला है आंध्र प्रदेश के लिए। मन्ना मदुरई मृत भांड कंबम अंगूर, मन्ना मदुरई मृत भांड और कंबम अंगूर मिला है तमिलनाडु के लिए। गोंड पेंटिंग मुरैना गजक, मुरैना क्या है? गजक है और गोंड पेंटिंग मध्य प्रदेश के लिए मिला है। कई बार पूछा जाता है कि मुरैना इनमें से क्या है, तो उसमें एक ऑप्शन गजक भी रहेगा। अब अच्छे से देख लीजिए। रीवा की सुंदरजा आम, सरबती गेहूँ, रीवा के सुंदरजा आम और सरबती गेहूँ मिला है मध्य प्रदेश के जीआई टैग। लकड़ी की नक्काशी कला लद्दाख को मिला है। नागरी दुबराज चावल छत्तीसगढ़ के लिए। मरचा चावल पश्चिम चंपारण में बिहार के लिए मिला है। मरचा चावल पश्चिम चंपारण को मिला है और बिहार राज्य। बसोहली पेंटिंग, बसोहली पेंटिंग जम्मू कश्मीर के लिए। बनारसी पान लंगड़ा आम उत्तर प्रदेश के लिए। हथरस हिंग नगीना लकड़ी शिल्प उत्तर प्रदेश के लिए। रामनगर भंटा सफ़ेद गोल बैगन उत्तर प्रदेश के लिए मिला है। आदम चीनी चावल बखीरा ब्रासवेयर उत्तर प्रदेश के लिए मिला है। नेक्स्ट देखते हैं कांगड़ा चाय यूरोपियन यूनियन द्वारा हिमाचल प्रदेश को मिला है। मिथिला मखाना, मिथिला मखाना 2022 में मिला था जीआई टैग बिहार को। गमोछा 2022 के लिए मिला है असम को। तंदूर लाल चने 2022 में तेलंगाना को मिला। और रक्त से कॉर्पो खुबानी मिला था 2022 में लद्दाख के लिए जीआई टैग। अब आइए देखते हैं वो चर्चित व्यक्ति जिनका निधन हो गया 2022-23 में। ये भी प्रश्न में कभी-कभी पूछा जाता था, पूछा जाता है कि फातिमा बीबी के संबंधित क्षेत्र क्या था। तो आइए देखते हैं। राजकुमार कोहली का जो निधन है 24 नवंबर को हो गया था। फिल्म निर्माता निर्देशक थे। फातिमा बीबी पहली महिला जज सुप्रीम कोर्ट की थी फातिमा बीबी। पी बलसाला कौन थे? प्रसिद्ध मलयालम लेखिका जिनका निधन 21 नवंबर को हो गया। एस वेंकटरमन पूर्व आरबीआई के गवर्नर थे। एन शंकरैया मार्क्सवादी नेता थे। सुब्रत राय, सुब्रत राय सहारा समूह के संस्थापक थे और ये कहाँ से बिलोंग करते थे? तो ये बिहार से बिलोंग करते थे। लीमा ओमचारी संगीतकार थे। मैथ्यू पेरी, मैथ्यू पेरी हैं अमेरिका कनाडाई अभिनेता। ली केंगयांग पूर्व प्रधानमंत्री चीन के। बिशन सिंह बेदी, बिशन सिंह बेदी क्या थे? क्रिकेटर थे। बी एस अच्युतानंद रॉय पूर्व मुख्यमंत्री केरल के। मार्टी अहतिसारी पूर्व राष्ट्रपति फिनलैंड के हैं। M S Gill, M S Gill हैं पूर्व मुख्य चुनाव आयुक्त। सच्चिदानंद मूर्ति पत्रकार थे। बीपी गंगाधरन फिल्म निर्माता थे, बीपी गंगाधरन।
M S Swaminathan, M S Swaminathan थे भारत की हरित क्रांति के जनक थे एम एस स्वामीनाथन। गीता मेहता लेखिका एवं फिल्म निर्माता। अजीत निनान, अजीत निनान कार्टूनिस्ट थे। क्या थे अजीत निनान? कार्टूनिस्ट थे। अरुण कुमार सिन्हा एसपीजी के निदेशक थे, पीएम सुरक्षा के। मालिनी राजुरकर हिंदुस्तानी शास्त्रीय गायिका। हीथ स्ट्रीक, हीथ स्ट्रीक पूर्व क्रिकेटर कप्तान जिम्बाब्वे के। एन बलारमथी वैज्ञानिक थे इसरो के, एन बलारमथी। डेनिस ऑस्टिन सह निर्माता माइक्रोसॉफ्ट पावर प्लांट के। जयंत महापात्रा अंग्रेजी कवि। सीमा देव मराठी अभिनेत्री थे। C R Rao, C R Rao प्रसिद्ध सांख्यिकीविद थे। जॉन बार्नोक एडोब कंपनी के सह संस्थापक थे। बी एस अरुणाचलम वैज्ञानिक थे। मोहम्मद हबीब फुटबॉलर थे। बिंदेश्वरी पाठक, बिंदेश्वरी पाठक क्या थे? सामाजिक कार्यकर्ता थे। सिद्दीकी क्या थे? फिल्म निर्माता। जी विट्ठल राव लोकप्रिय तेलुगु गायक थे जी विट्ठल राव। नितिन चंद्रकांत देसाई प्रसिद्ध कला निर्देशक थे। ब्रॉय टेबर, ब्रॉय टेबर पूर्व विकेट कीपर ऑस्ट्रेलिया के थे। ओमान चंडी केरल के पूर्व मुख्यमंत्री थे ओमान चांडी। डॉक्टर मंगला नार्लिकर प्रख्यात गणितज्ञ थे। रविंद्र महाजनी मराठी अभिनेता। नंबूदरी प्रसिद्ध चित्रकार और मूर्तिकार थे। इम्तियाज अहमद समाजशास्त्री थे। कॉर्मेक मैकार्थी अमेरिकी उपन्यासकार थे। सिल्विया बर्लुस्कोनी पूर्व प्रधानमंत्री इटली के। फारूख मेहता अभिनेता थे। गीतांजलि अय्यर एंकर थे। कुछ और भी नाम है देख लेते हैं। गुम्फी पटे पेंटल अभिनेता थे, गुफ्फी पेंटल अभिनेता। सुलोचना लाटकर अभिनेत्री। अम्मा अत्ताएडू लेखिका थे घाना के। वेद कुमारी घई संस्कृत विद्वान। टीना टर्नर स्विस सिंगर थे। शरथ बाबू तमिल अभिनेता। एसपी हिंदुजा, एसपी हिंदुजा हिंदुजा ग्रुप के अध्यक्ष थे। A R Khalil A I F F के पूर्व उपाध्यक्ष थे। एंटोनियो कार्वाजल थे मैक्सिको के फुटबॉलर। टोरी बोबी, टोरी बोबी है अमेरिका धावक। डॉक्टर एन गोपाल कृष्णन प्रसिद्ध वैज्ञानिक थे। अरुण गांधी महात्मा गांधी के पोते थे अरुण गांधी। रंजीत गुहा प्रसिद्ध भारतीय इतिहासकार। प्रकाश सिंह बादल पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री। तारिक फतेह पाकिस्तानी कनाडाई पत्रकार। केशव महिंद्रा महिंद्रा एंड महिंद्रा के एमरिटस चेयरमैन। जलाबाला वैद्य प्रसिद्ध रंगमंच अभिनेत्री थे। जगन्नाथ महतो कौन थे? झारखंड के शिक्षा मंत्री जगन्नाथ महतो। नेक्स्ट देखते हैं सारा थॉमस मलयालम उपन्यासकार। सलीम दुरानी पूर्व क्रिकेटर थे सलीम दुरानी। गार्डर मूर इंटेल के सह संस्थापक। प्रदीप सरकार लेखक एवं निर्देशक। सतीश कौशिक अभिनेता और फिल्मकार सतीश कौशिक। एम अहमदी भारत के पूर्व मुख्य न्यायाधीश। सत्यव्रत मुखर्जी केंद्रीय मंत्री भाजपा के। ओपी कोहली पूर्व राज्यपाल गुजरात के। तुलसीदास बलराम भारतीय फुटबॉलर।
बलिया भागवत पटकथा लेखक एवं यक्षगान के गायक थे बलिया भागवत। जावेद खान अमरोही अभिनेता। ललिता लाजमी चित्रकार थे। परवेज मुशर्रफ पूर्व राष्ट्रपति पाकिस्तान के। वाणी जयराम पार्श्व गायिका। बालकृष्ण दोषी आर्किटेक्ट थे। नीलमणि फूकन, नीलमणि फूकन कवि थे। बदरा अली जूफ गाम्बिया के उपराष्ट्रपति। केसरनाथ त्रिपाठी पश्चिम बंगाल के पूर्व राज्यपाल थे। पेले कौन थे? ब्राजील के फुटबॉलर थे, ब्राजील के महान फुटबॉलर पेले। कैकेला सत्यनारायण अभिनेता। सुलोचना चौहान मराठी लावनी गायिका। ग्रांट बहल पत्रकार। मनोहर देवदास तमिल लेखक थे। कृष्णाजी राव अभिनेता थे। और योगेंद्र अलघ अर्थशास्त्री। इन लोग की मृत्यु 2022-23 में हो गई है। नेक्स्ट देखते हैं वर्ष 2022-23 की प्रमुख राष्ट्रीय नियुक्तियाँ। प्रमुख राष्ट्रीय नियुक्तियाँ। पिनाकी चंद्र घोष देश के पहले लोकपाल थे। जनरल बिपिन रावत देश के प्रथम चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ थे general Bipin Rawat. Vishal B Sharma UNESCO में भारत का स्थायी प्रतिनिधि। प्रदीप कुमार मोहंती भारत के लोकपाल। वनेसा नाकाटे, वनेसा नाकाटे सद्भावना राजदूत यूनिसेफ के। हर्षवर्धन श्रृंगला भारत की ओर से जी ट्वेंटी के मुख्य समन्वयक। अमिताभ कांत भारत की ओर से जी ट्वेंटी के शेरपा। आर के सिंह अध्यक्ष अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन के। नेक्स्ट देखते हैं अरविंद बालिया। अरविंद बालिया भारतीय सेना के engineer in chief. Ayushmann Khurrana राष्ट्रीय राजदूत यूनिसेफ के। क्रेग फुल्टन, क्रेग फुल्टन मुख्य कोच भारतीय पुरुष हॉकी टीम के। निवृत्ति राय सीईओ इन्वेस्ट इंडिया के। वैभव तनेजा, वैभव तनेजा मुख्य वित्तीय अधिकारी टेस्ला के थे वैभव तनेजा। आर दुरईस्वामी प्रबंध निदेशक एलआईसी के हैं। नीलकंठ मिश्रा अंशकालिक अध्यक्ष यूआईडीआई के। न्यायमूर्ति प्रकाश श्रीवास्तव अध्यक्ष एनजीटी के। नेक्स्ट देखते हैं डॉक्टर वसुधा गुप्ता प्रधान महानिदेशक आकाशवाणी के डॉक्टर वसुधा गुप्ता। नीरज मित्तल सचिव दूरसंचार विभाग डॉट के। रजनीश कुमार अध्यक्ष मास्टर कार्ड इंडिया के। सिंधु गंगाधरन उपाध्यक्ष नैसकॉम के। राजेश नाम्बियार अध्यक्ष नैसकॉम के। सिंधु गंगाधरन उपाध्यक्ष नैसकॉम के थे और राजेश नाम्बियार अध्यक्ष नैसकॉम के। मनीष देसाई प्रधान महानिदेशक पीआईबी के। आर माधवन अध्यक्ष हैं भारतीय फिल्म और टेलीविजन संस्थान के। जया वर्मा सिन्हा अध्यक्ष एवं सीईओ रेलवे बोर्ड के और रेलवे बोर्ड के प्रथम महिला ये अध्यक्ष एवं सीईओ हैं जया वर्मा सिन्हा। तरुण सोबती उप प्रमुख नौसेना के। बी के मोहंती वित्त निदेशक इरडा के। नेक्स्ट देखते हैं रघु श्रीनिवासन प्रमुख सीमा सड़क संगठन बीआरओ के। श्री मुनीश कुमार कार्यकारी निदेशक आरबीआई के। आशा पटेल अध्यक्ष हैं राज्य कृषि मूल्य आयोग के। अरिंदम बागची संयुक्त राष्ट्र में भारत के स्थायी प्रतिनिधि। संजय कुमार जैन निदेशक हैं आईआरसीटीसी के।
राजकुमार राव राष्ट्रीय आयुक्त चुनाव आयोग के। अमोल मजुमदार मुख्य कोच भारतीय महिला क्रिकेट टीम के। मनोरंजन मिश्रा कार्यकारी निदेशक आरबीआई के। प्रवीण मधुकर पवार संयुक्त निदेशक सीबीआई के। हितेश कुमार मकवाना भारत के महासर्वेक्षक। कुलजीत सिंह चहल नमो ऐप का राष्ट्रीय संयोजक है कुलजीत सिंह चहल। दीपेश नंदा कौन है? CEO Tata power renewable energy का। पीएम नरेंद्र मोदी अध्यक्ष श्री सोमनाथ ट्रस्ट का। हीरालाल समरिया मुख्य सूचना आयुक्त है। विनय एम तानसे एमडी एंड भारतीय स्टेट बैंक का। अनीस शाह अध्यक्ष हैं फिक्की के। नेक्स्ट देखते हैं वर्ष 2022-23 की प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय नियुक्तियाँ। अंतर्राष्ट्रीय नियुक्तियाँ पद्मा लक्ष्मी यूएनडीपी की सद्भावना दूत बनी। सौम्या स्वामीनाथन डब्ल्यूएचओ की मुख्य वैज्ञानिक। अनीता भाटिया यूएन वुमेन की उप कार्यकारी अध्यक्ष। अंशुला कांत, अंशुला कांत विश्व बैंक के सीएफओ। सुमन कुमारी पाकिस्तान की पहली महिला जज सुमन कुमारी। जो बाइडेन राष्ट्रपति अमेरिका के छियालीसवां और जिल बाइडेन उनकी पत्नी है, अमेरिका की प्रथम महिला है। जो बाइडेन कितने नंबर के राष्ट्रपति हैं? छियालीसवां। माइकल ब्लूमबर्ग संयुक्त राष्ट्र जलवायु के राजदूत। साइमन स्टील संयुक्त राष्ट्र के जलवायु प्रमुख। जॉर्जियो मेलोनी इटली की पहली महिला प्रधानमंत्री है जॉर्जियो मेलोनी। अब मोदी के साथ आजकल काफ़ी चर्चे में है मेलोडी नाम से, हैशटैग मेलोडी। पीरे ओनबियर गोरिचंस मुख्य अर्थशास्त्री अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष। आयशा मलिक कौन है? पाकिस्तान की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश। इंद्रमीत गिल मुख्य अर्थशास्त्री हैं विश्व बैंक के। वनेसा नकाटे सद्भावना राजदूत हैं यूनिसेफ के। नेक्स्ट है अरुण सुब्रमण्यम पहले भारतीय अमेरिकी जज न्यूयॉर्क कोर्ट के हैं। एरिक गारसेट्टी, एरिक गारसेट्टी हैं भारत में अमेरिका का राजदूत। डेनिस फ्रांसिस अध्यक्ष हैं संयुक्त राष्ट्र महासभा के अठहत्तरवें सत्र के। डॉक्टर अब्दुल्ला अलमंडोस हैं अध्यक्ष विश्व मौसम विज्ञान संगठन के अब्दुल्ला अलमंडोस। ब्रजेंद्र नवनीत डब्ल्यूटीओ में भारत के स्थायी प्रतिनिधि। मैनुएला रोकाबोटी प्रधानमंत्री हैं इक्वेटोरियल गिनी के। रामचंद्र पौडेल हैं राष्ट्रपति नेपाल के। बोला टिनुबू हैं राष्ट्रपति नाइजीरिया के। शेख अहमद नवाब अल सबा है प्रधानमंत्री कुवैत के। एडगर रिंकेविक्स है राष्ट्रपति लातविया के। अनवरल उल हक कक्कड़ हैं कार्यवाहक प्रधानमंत्री पाकिस्तान के। श्रेथा थोबिसिन है प्रधानमंत्री थाईलैंड के, थ्रेसा थोबिसिन। सैंटियागो पेना है राष्ट्रपति पराग्वे के। हुन मानेट, हुन मानेट है प्रधानमंत्री कंबोडिया के। थर्मन शनमुगरत्नम है राष्ट्रपति सिंगापुर के, थर्मन शनमुगरत्नम। सातो किलमन, सातो किलमन है प्रधानमंत्री वनुआतु के। काजी फैस ईसा है मुख्य न्यायाधीश पाकिस्तान के उनतीसवां। ओबैदुल हसन है मुख्य न्यायाधीश बांग्लादेश के। मोहम्मद मुइज्जू हैं राष्ट्रपति मालदीव के। डेनियल नोब है राष्ट्रपति इक्वाडोर के। सुल्तान इब्राहिम इस्कंदर है मलेशिया के राजा। रॉबर्ट फिको हैं प्रधानमंत्री स्लोवाकिया के। डेविड कैमरून है, डेविड कैमरून है विदेश सचिव कहाँ के? ब्रिटेन के।
पेड्रो सांचेज है प्रधानमंत्री स्पेन के। ल्यूक फिडेन, ल्यूक फिडेन है प्रधानमंत्री लग्जमबर्ग के। जेवियर माइली हैं राष्ट्रपति अर्जेंटीना के। जोसेफ बोकाई, जोसेफ बोकाई हैं राष्ट्रपति लाइबेरिया के। क्रिस्टोफर लक्सन है प्रधानमंत्री न्यूजीलैंड के, क्रिस्टोफर लक्सन। और जोसेफ बोकाई राष्ट्रपति लाइबेरिया के, प्रधानमंत्री न्यूजीलैंड के क्रिस्टोफर लक्सन। अब आइए देखते हैं प्रमुख कैबिनेट मंत्री। नरेंद्र मोदी हैं प्रधानमंत्री, राजनाथ सिंह हैं रक्षा मंत्री। राजनाथ क्या है? रक्षा मंत्री। अमित शाह की बात करते हैं तो वो है गृह मंत्री एवं सहकारिता मंत्री अमित शाह के पास। नितिन गडकरी के पास है सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री। निर्मला सीतारमन वित्त मंत्री एवं कारपोरेट मामलों की मंत्री हैं। नरेंद्र सिंह तोमर कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री हैं। एस जयशंकर विदेश मंत्री हैं। अर्जुन मुंडा क्या है? तो जनजातीय मामलों के मंत्री हैं। स्मृति ईरानी महिला एवं विकास मंत्री हैं, अल्पसंख्यक मामले के मंत्रालय भी इन्हीं के पास है। पीयूष गोयल वाणिज्य और उद्योग मंत्री, उपभोक्ता मामले, खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्रालय और कपड़ा मंत्रालय पीयूष गोयल। नेक्स्ट देखते हैं धर्मेंद्र प्रधान। धर्मेंद्र प्रधान है शिक्षा, कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्री। प्रहलाद जोशी संसदीय कार्य मंत्री, कोयला खनन मंत्री। नारायण राणे, नारायण राणे हैं सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्यम मंत्री। सर्बानंद सोनोवाल हैं जहाज रानी, जलमार्ग एवं आयुष मंत्री। डॉक्टर वीरेंद्र कुमार सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्री। गिरिराज सिंह ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज मंत्री गिरिराज सिंह। ज्योतिरादित्य सिंधिया नागरिक उड्डयन मंत्री और इस्पात मंत्रालय के अतिरिक्त प्रभार हैं। अश्विनी वैष्णव रेल संचार एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री हैं। पशुपति पारस खाद्य प्रसंस्करण एवं उद्योग मंत्री। गजेंद्र सिंह शेखावत जल शक्ति मंत्री। अर्जुन राम मेघवाल कानून एवं न्याय मंत्री। राजकुमार सिंह विद्युत एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्री। हरदीप सिंह पुरी पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्री। मनसुख मंडाविया स्वास्थ्य रसायन एवं उर्वरक मंत्री मनसुख मंडाविया। किरण रिजिजू पृथ्वी और विज्ञान मंत्रालय। भूपेंद्र यादव पर्यावरण श्रम वन एवं जलवायु मंत्री हैं। महेंद्र नाथ पांडे भारी उद्योग एवं सार्वजनिक उद्यम मंत्री हैं। पुरुषोत्तम रूपाला, पुरुषोत्तम रूपाला डेयरी पशुपालन और मत्स्य पालन मंत्री हैं। जी किशन रेड्डी संस्कृति एवं पर्यटन मंत्री। अनुराग सिंह ठाकुर सूचना प्रसारण एवं खेल मंत्री हैं अनुराग सिंह ठाकुर। अब आइए देखते हैं राज्यों के राजधानी, राज्यपाल एवं मुख्यमंत्री। उसमें भी पांच राज्यों में चुनाव हुआ है, उसके मुख्यमंत्री चेंज होंगे, जो अभी तक अपडेट नहीं है। जब आएगा तो उसे एक अलग वीडियो बना दिया जाएगा, अभी देख लीजिए। सबसे पहले देखते हैं अरुणाचल प्रदेश की राजधानी ईटानगर है, उन्नीस सौ सतासी में गठन हुआ था। राज्यपाल हैं के टी परनाइक और मुख्यमंत्री हैं पेमा खांडू। त्रिपुरा की बात करें तो राजधानी अगरतला है, उन्नीस सौ बहत्तर में गठन हुआ था इस राज्य का। इंद्रसेना रेड्डी नल्लू जो है राज्यपाल हैं, मानिक साहा जो है यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। नागालैंड की बात करें तो राजधानी कोहिमा है, एक दिसंबर उन्नीस सौ तिरसठ की स्थापना हुआ है। ला गणेशन राज्यपाल हैं और नेफ्यू रियो जो है यहाँ की मुख्यमंत्री हैं।
मणिपुर की बात करें तो इम्फाल राजधानी है। 21 जनवरी 1972 का गठन हुआ था। अनसुईया उइके जो है राज्यपाल है मणिपुर के और मुख्यमंत्री है एन बीरेन्द्र सिंह मणिपुर के। मिजोरम की राजधानी आइजोल है। 20 फरवरी उन्नीस सौ सतासी को गठन हुआ है। हरि बाबू कंभमपति जो है वो राज्यपाल है। जोरमथंगा है जो मुख्यमंत्री हैं। असम की बात करें तो राजधानी दिसपुर है। 26 जनवरी 1950 को ही निर्माण हुआ था, गठन हुआ था। गुलाब चंद कटारिया राज्यपाल है। हेमंत बिस्वा शर्मा जो हैं वो मुख्यमंत्री हैं। मेघालय की बात करें तो राजधानी शिलोंग है। 21 जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर का गठन हुआ है इस राज्य का। राज्यपाल है फग्गू चौहान मेघालय का और कॉनराड संगमा यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। सिक्किम की बात करते हैं तो राजधानी गंगटोक है। 16 मई 1975 का निर्माण हुआ था। लक्ष्मण आचार्य हैं राज्यपाल सिक्किम के और प्रेम सिंह तमांग है जो मुख्यमंत्री हैं। हिमाचल प्रदेश की बात करें तो शिमला राजधानी है। 25 जनवरी 1971 का गठन हुआ है। शिव प्रताप शुक्ल जो है यहाँ के राज्यपाल हैं और सुखविंदर सिंह सुक्खू जो है मुख्यमंत्री हैं। उत्तराखंड की बात करें तो देहरादून या गैरसैंण इसकी राजधानी है। 9 नवंबर 2000 को गठन हुआ था। लेफ्टिनेंट जनरल गुरमीत सिंह यहाँ के राज्यपाल हैं और पुष्कर सिंह धामी यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। पंजाब की बात करें तो राजधानी चंडीगढ़ है। बनवारी लाल पुरोहित अतिरिक्त प्रभार के राज्यपाल हैं। भगवत मान यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। कहाँ के? तो पंजाब के। हरियाणा की बात करें तो राजधानी चंडीगढ़ है। 1 नवंबर उन्नीस सौ छियानवे की निर्माण और गठन हुआ था और इसके बंडारू दत्तात्रेय यहाँ के राज्यपाल हैं। मनोहर लाल खट्टर यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। उत्तर प्रदेश की बात करें तो राजधानी लखनऊ है। 24 जनवरी 1950 का निर्माण हुआ है। आनंदीबेन पटेल यहाँ के राज्यपाल हैं। योगी आदित्यनाथ यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। बिहार की बात करें तो राजधानी पटना है। 22 मार्च 1912 को गठन हुआ है। राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर जो है वो राज्यपाल हैं। नीतीश कुमार यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। झारखंड की बात करें तो रांची राजधानी है। 15 नवंबर 2000 ईस्वी को गठन हुआ है। सीपी राधाकृष्णन राज्यपाल हैं और हेमंत सोरेन जो है यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं पश्चिम बंगाल के तो राजधानी कोलकाता है। 26 जनवरी 1950 को गठन हुआ है पश्चिम बंगाल। सीवी आनंद बोस राज्यपाल हैं। ममता बनर्जी जो है वो मुख्यमंत्री हैं। उड़ीसा की बात करें तो राजधानी भुवनेश्वर है। 1 अप्रैल 1936 को गठन हुआ है। रघुवर दास जो है उड़ीसा के राज्यपाल हैं और नवीन पटनायक जो है यहाँ के क्या हैं? तो नवीन पटनायक मुख्यमंत्री है। नेक्स्ट देखते हैं मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल है। 1 नवंबर 1956 के गठन हुआ। मंगू भाई छगन भाई पटेल जो हैं वो राज्यपाल हैं और शिवराज सिंह चौहान क्या हैं? तो वो है मुख्यमंत्री। क्या है? मुख्यमंत्री है शिवराज चौहान कहाँ के? तो मध्य प्रदेश के। नेक्स्ट है छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर है। 1 नवंबर 2000 ईस्वी को गठन हुआ है छत्तीसगढ़। बीवी हरिचंदन जो है यहाँ के राज्यपाल हैं और भूपेश बघेल जो यहाँ के है वो मुख्यमंत्री हैं। राजनाथ राजस्थान की राजधानी जयपुर है। 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास का गठन हुआ है राजस्थान को। कलराज मिश्र यहाँ के राज्यपाल हैं। अशोक गहलोत यहाँ के मुख्यमंत्री हैं।
गुजरात की राजधानी गांधीनगर है, 1 मई 1960 के गठन हुआ है। श्री आचार्य देवव्रत यहाँ के राज्यपाल हैं और भूपेंद्र पटेल यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। कहाँ के? गुजरात के। महाराष्ट्र की राजधानी बम्बई है, मुंबई है, 1 मई 1960 को गठन हुआ है। रमेश बैस जो है यहाँ के राज्यपाल हैं और एकनाथ शिंदे जो है यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु, 1 नवंबर 1956 को गठन हुआ था। थावरचंद गहलोत जो है यहाँ के मुख्यमंत्री राज्यपाल हैं थावरचंद गहलोत और मुख्यमंत्री हैं सिद्धारमैया कर्नाटक के। हम गोवा की बात करते हैं तो गोवा की राजधानी पणजी, 30 मई 1987 को गठन हुआ था। पी एस श्रीधरन पिल्लई हैं जो राज्यपाल हैं और प्रमोद सावंत जो है यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। केरल की राजधानी तिरुवनंतपुरम, 1 नवंबर 1956 को गठन हुआ था। आरिफ मोहम्मद खान यहाँ के राज्यपाल हैं और पिनरई विजयन जो है यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई, 26 जनवरी 1950 का गठन हुआ था। आर एन रवि यहाँ के राज्यपाल हैं। एम के स्टालिन जो है यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश की राजधानी विशाखापत्तनम, 1 अक्टूबर 1953 को गठन हुआ था। एस अब्दुल नजीर जो है राज्यपाल हैं और जगमोहन रेड्डी जो है यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद है, 2 जून 2014 को गठन हुआ है, 2 जून 2014 को। डॉक्टर तमिलसाई सुंदरराजन जो है यहाँ के राज्यपाल हैं और के चंद्रशेखर राव जो है यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। अब आइए बात करते हैं जम्मू कश्मीर के, जिसकी राजधानी श्रीनगर जम्मू है और 31 अक्टूबर 2019 को गठन हुआ है। 31 अक्टूबर 2019 को मनोज सिन्हा उपराज्यपाल है यहाँ के। लद्दाख की राजधानी लेह है, 31 अक्टूबर 2019 का ही गठन हुआ है। बी डी मिश्रा यहाँ के उपराज्यपाल हैं। दिल्ली की बात करते हैं तो नई दिल्ली राजधानी है, विनय कुमार सक्सेना उपराज्यपाल है और अरविंद केजरीवाल यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। पुदुचेरी की बात करें तो राजधानी भी पुदुचेरी है, डॉक्टर तमिलसाई सुंदरराजन उपराज्यपाल है और एन रंगास्वामी जो है यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। अंडमान निकोबार द्वीप की बात करते हैं, राजधानी पोर्ट ब्लेयर है, देवेंद्र कुमार जोशी जो है यहाँ के उपराज्यपाल हैं। चंडीगढ़ के राजधानी चंडीगढ़ 1 नवंबर 1966 को गठन हुआ था, बनवारी लाल पुरोहित प्रशासक हैं। दादर नगर हवेली एवं दमन द्वीप की राजधानी दमन है, 26 जनवरी 2020 को, 26 जनवरी 2020 को इसका गठन हुआ है, प्रफुल्ल पटेल प्रशासक हैं। लक्षद्वीप की बात करें तो राजधानी कवारती है, 1 नवंबर 1956 को गठन हुआ था, प्रफुल्ल पटेल के अतिरिक्त प्रभार दिया गया है। अभी तक कुल राज्यों की संख्या कितनी है? 28 और केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या 8 है। अब आइए देखते हैं भारत के उच्च न्यायालय कौन-कौन से हैं और इसकी स्थापना कब हुई और इसके मुख्य न्यायाधीश कौन है, बस ये इम्पोर्टेंट है। कलकत्ता उच्च न्यायालय की स्थापना अठारह सौ बासठ में हुआ था। इसका खंडपीठ पोर्ट ब्लेयर में है। राज्य क्षेत्रीय अधिकारिता है पश्चिम बंगाल, अंडमान निकोबार द्वीप समूह, क्योंकि कभी-कभी पूछता है कि अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह का जो कौन सा उच्च न्यायालय है तो वो कलकत्ता उच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार में आता है। यहाँ के मुख्य न्यायाधीश हैं टी एस शिवगणनम।
टी एस शिवगणनम। बॉम्बे उच्च न्यायालय की बात करें तो अठारह सौ बासठ में यह स्थापना हुआ था और महाराष्ट्र, गोवा, दादर और नगर हवेली, दमन और दीव ये सभी आते हैं इसके क्षेत्राधिकार में। देवेंद्र कुमार उपाध्याय यहाँ के मुख्य न्यायाधीश हैं बॉम्बे उच्च न्यायालय के। मद्रास उच्च न्यायालय की बात करते हैं तो अठारह सौ बासठ में स्थापना हुआ है। तमिलनाडु और पुडुचेरी इसके अधिकार क्षेत्र में आते हैं। संजय बी गंगापुरवाला जो है यहाँ के मुख्य न्यायाधीश हैं। इलाहाबाद उच्च न्यायालय की बात करें तो अठारह सौ छियासठ में स्थापना हुआ था और मनोज कुमार गुप्ता यहाँ के मुख्य न्यायाधीश हैं, इलाहाबाद के मनोज कुमार गुप्ता। कर्नाटक उच्च न्यायालय की स्थापना अठारह सौ चौरासी में और प्रसन्ना बी बर्ले जो है यहाँ के मुख्य न्यायाधीश हैं। पटना उच्च न्यायालय काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पटना उच्च न्यायालय की स्थापना उन्नीस सौ सोलह में हुआ था और के विनोद चंद्रन, के विनोद चंद्रन जो है यहाँ के मुख्य न्यायाधीश है। गुवाहाटी उच्च न्यायालय की स्थापना उन्नीस सौ अड़तालीस में हुआ था। असम, नागालैंड, मिजोरम एवं अरुणाचल प्रदेश इसके अधिकार क्षेत्र में पड़ते हैं। संदीप मेहता इसके मुख्य न्यायाधीश हैं। अब बात करते हैं उड़ीसा उच्च न्यायालय के, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ अड़तालीस में हुआ था। विद्युत रंजन सारंगी जो है यहाँ के मुख्य न्यायाधीश हैं। राजस्थान उच्च न्यायालय उन्नीस सौ उनचास में स्थापना हुआ। ऑगस्टाइन जॉर्ज मसीह यहाँ के मुख्य न्यायाधीश हैं। जम्मू और कश्मीर और लद्दाख की स्थापना उन्नीस सौ अट्ठाईस में क्षेत्राधिकार है, जम्मू कश्मीर एवं लद्दाख दोनों। एन कोटीश्वर सिंह यहाँ के मुख्य न्यायाधीश हैं। मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय उन्नीस सौ छप्पन में स्थापना हुआ था। आर वी मलिमठ जो है यहाँ के मुख्य न्यायाधीश हैं। केरल उच्च न्यायालय उन्नीस सौ छप्पन में स्थापना हुआ है। आशीष जितेंद्र देसाई यहाँ के मुख्य निर्देश है, मुख्य न्यायाधीश हैं। गुजरात उच्च न्यायालय, गुजरात उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुआ है? उन्नीस सौ साठ में और सुनीता अग्रवाल जो है यहाँ के मुख्य न्यायाधीश हैं। दिल्ली उच्च न्यायालय, दिल्ली उच्च न्यायालय की स्थापना उन्नीस सौ छियासठ में हुआ है और मनमोहन यहाँ के मुख्य न्यायाधीश हैं। पंजाब एवं हरियाणा की स्थापना भी उन्नीस सौ छियासठ में हुआ था। रितु बाहरी जो है यहाँ के मुख्य न्यायाधीश हैं पंजाब एवं हरियाणा न्यायालय के। हिमाचल प्रदेश उच्च न्यायालय की स्थापना उन्नीस सौ इकहत्तर में, हिमाचल प्रदेश में इसका मेन क्षेत्राधिकार है। एम एस आर रामचंद्र राव जो है यहाँ के मुख्य न्यायाधीश हैं। सिक्किम उच्च न्यायालय की स्थापना उन्नीस सौ पचहत्तर में, विश्वनाथ सोमादेर जो है यहाँ के मुख्य न्यायाधीश हैं। अब बात करते हैं छत्तीसगढ़ उच्च न्यायालय के, दो हज़ार ईस्वी में स्थापना हुआ है छत्तीसगढ़ उच्च न्यायालय के। रमेश सिन्हा यहाँ के मुख्य न्यायाधीश हैं। उत्तराखंड उच्च न्यायालय के दो हज़ार में स्थापना हुआ है। रितु बाहरी जो है यहाँ के मुख्य न्यायाधीश हैं। झारखंड उच्च न्यायालय की स्थापना दो हज़ार ईस्वी में, संजय कुमार मिश्रा जो है यहाँ के मुख्य न्यायाधीश हैं। मेघालय उच्च न्यायालय की स्थापना दो हज़ार तेरह में, संजीव बनर्जी जो है वो मुख्य न्यायाधीश हैं। मणिपुर उच्च न्यायालय, मणिपुर उच्च न्यायालय की स्थापना दो हज़ार तेरह में, सिद्धार्थ मृदुल जो है यहाँ के मुख्य न्यायाधीश हैं। त्रिपुरा उच्च न्यायालय, त्रिपुरा उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुआ? दो हज़ार तेरह में ही। अपरेश कुमार सिंह यहाँ के मुख्य न्यायाधीश हैं।
तेलंगाना उच्च न्यायालय की स्थापना 2019 में हुआ है। अशोक आराधे यहाँ के मुख्य न्यायाधीश हैं। आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय की स्थापना 2019 में हुआ है और धीरज सिंह ठाकुर यहाँ के मुख्य न्यायाधीश हैं। भारत में वर्तमान में कुल 25 उच्च न्यायालय हैं, 25 उच्च न्यायालय। भारत में अठारह सौ बासठ ईस्वी में पहली बार तीन उच्च न्यायालय को स्थापित किया गया था, कलकत्ता उच्च न्यायालय, बम्बे उच्च न्यायालय और मद्रास उच्च न्यायालय। भारत का चौबीसवां उच्च न्यायालय हैदराबाद में 2019 में तेलंगाना उच्च न्यायालय के नाम से स्थापित किया गया। भारत का नवीनतम पच्चीसवां उच्च न्यायालय आंध्र प्रदेश का है, जो 2019 में अमरावती में स्थापित किया गया है। नेक्स्ट Chapater है विश्व के प्रमुख देश कौन क्या कहाँ है। आइए सबसे पहले देखते हैं भारत देश की राजधानी नई दिल्ली है, मुद्रा रुपया है और संसद का नाम पार्लियामेंट है। राष्ट्रपति हैं द्रौपदी मुर्मू और प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी। बांग्लादेश की बात करते हैं तो बांग्लादेश की जो राजधानी है वो ढाका है, मुद्रा टका है, संसद जो है वो जातीय संसद है। मोहम्मद शहाबुद्दीन चुप्पू जो है यहाँ के राष्ट्रपति हैं और प्रधानमंत्री हैं शेख हसीना। अफगानिस्तान की बात करें तो राजधानी काबुल है, अफगान अफगानी जो है यहाँ के मुद्रा है अफगान अफगानी। संसद का नाम सोरा है और राष्ट्रपति हैं हाजी मुल्ला अब्दुल बरादर अखुंद और प्रधानमंत्री हैं मुल्ला हसन अखुंद। भूटान की बात करें तो राजधानी थिम्पू है, मुद्रा नगुल्ट्रम है और संसद का नाम तसोंगडू है। राष्ट्रपति हैं जिग्मे खेसर नामग्याल वांगचुक और यहाँ के प्रधानमंत्री हैं doctor Lotay Tshering, doctor Lotay Tshering. Pakistan की बात करें तो राजधानी इस्लामाबाद है, मुद्रा पाकिस्तानी रुपया है, संसद है नेशनल असेंबली, राष्ट्रपति है आरिफ अलवी और यहाँ के प्रधानमंत्री है अनवर उल हक कक्कड़, अनवर उल हक कक्कड़। श्रीलंका की बात करें तो श्री जयवर्धने कोट्टे यहाँ की राजधानी है, मुद्रा है श्रीलंकाई रुपया, संसद का नाम पार्लियामेंट है और राष्ट्रपति हैं रानिल विक्रमसिंघे और प्रधानमंत्री है दिनेश गुणावर्धने, दिनेश गुणावर्धने। नेपाल की बात करें तो राजधानी काठमांडू है, नेपाली रुपया है मुद्रा, राष्ट्रीय पंचायत जो है यहाँ का संसद है और रामचंद्र पौडेल जो है यहाँ के राष्ट्रपति हैं और पुष्प कुमार दहल यहाँ के प्रधानमंत्री हैं। म्यांमार की राजधानी नाव है, नाव पी है। म्यांमार की जो राजधानी है वो है नाव पो ताव और यहाँ की मुद्रा है कयात और पित्थु हलुत्रो, पित्थु हलुत्रो यहाँ संसद का नाम है और यहाँ के प्रधानमंत्री हैं मीन ओंग हलिंग। चीन की बात करें तो राजधानी बीजिंग है, रेनमिनबी यहाँ का मुद्रा है चीन का, पीपुल्स कांग्रेस संसद का नाम है, शी जिनपिंग यहाँ के राष्ट्रपति हैं और ली क्योंग जो है यहाँ के प्रधानमंत्री हैं। मालदीव की बात करें तो राजधानी माले है, रूफिया यहाँ का मुद्रा है, मजलिस संसद का नाम है मालदीव का और मोहम्मद मोइजू जो है यहाँ के राष्ट्रपति हैं। रूस की बात करें तो राजधानी मास्को है, रूबल यहाँ की मुद्रा है, पीपुल्स कांग्रेस यहाँ के संसद का नाम है, व्लादिमीर पुतिन जो है राष्ट्रपति हैं और मिखाइल मिशुस्तीन जो है यहाँ के प्रधानमंत्री हैं।
सऊदी अरब, सऊदी अरब की राजधानी रियाद है और मुद्रा है रियाल। संसद का नाम है मजलिस अल सूरा और राष्ट्रपति हैं सलमान बिन अब्दुल अजीज अल सऊद। प्रधानमंत्री हैं मोहम्मद बिन सलमान। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है कैनबरा। ऑस्ट्रेलियन डॉलर यहाँ का मुद्रा है। पार्लियामेंट संसद का नाम है और एंथनी अल्बनीज जो हैं वो प्रधानमंत्री हैं ऑस्ट्रेलिया के, एंथनी अल्बनीज। अर्जेंटीना की बात करें तो ब्यूनस आयर्स राजधानी है। अर्जेंटीना पेसो यहाँ का मुद्रा है। नेशनल कांग्रेस संसद का नाम है। एल्बर्टो फर्नांडीज जो है यहाँ के राष्ट्रपति हैं अर्जेंटीना के। नेक्स्ट बात करते हैं यूक्रेन। यूक्रेन की राजधानी कीव है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यूक्रेनियन रिवनिया जो है यहाँ की मुद्रा है। व्लादिमीर जेलेंस्की राष्ट्रपति हैं और डेनिस सम्याहाली जो हैं प्रधानमंत्री हैं। इंडोनेशिया की बात करें तो राजधानी नूर संतारा है। रुपया यहाँ का मुद्रा है। जोको विडोडो जो है यहाँ के इंडोनेशिया के क्या है, राष्ट्रपति हैं। ब्राज़ील की राजधानी ब्रासीलिया है। रियल जो यहाँ का मुद्रा है। नेशनल कांग्रेस संसद के नाम है। Luiz Inacio Lula da Silva जो है यहाँ का ब्राज़ील के राष्ट्रपति हैं। कनाडा की बात करते हैं तो राजधानी ओटावा है। कैनेडियन डॉलर जो है यहाँ का मुद्रा है। पार्लियामेंट संसद का नाम है। चार्ल्स तृतीय जो है यहाँ के राष्ट्रपति हैं। जस्टिन ट्रूडो कनाडा के जो प्रधानमंत्री हैं जस्टिन ट्रूडो हैं। नीदरलैंड की बात करें तो एम्स्टर्डम जो है इसकी राजधानी है। गिल्डर या यूरो यहाँ का मुद्रा है। विलियम अलेक्जेंडर राष्ट्रपति हैं और मार्क रूटे जो है यहाँ के प्रधानमंत्री हैं। मॉरिशस की बात करें तो पोर्ट लुई जो है यहाँ की राजधानी है मॉरिशस की। मॉरिशियन रुपया जो है यहाँ का मुद्रा है। नेशनल असेंबली संसद का नाम है। पृथ्वीराज सिंह यहाँ के राष्ट्रपति हैं मॉरिशस के और प्रविंद जगन्नाथ जो है यहाँ के प्रधानमंत्री हैं। पृथ्वीराज सिंह राष्ट्रपति हैं, प्रविंद जगन्नाथ जो है यहाँ के प्रधानमंत्री हैं। क्यूबा की बात करते हैं तो हवाना राजधानी है। क्यूबन पेसो यहाँ का मुद्रा है। पीपुल्स पावर, पीपुल्स पावर यहाँ के संसद का नाम है क्यूबा का। और मिंगेल डियाज कैनेल जो है वो क्या है, वो राष्ट्रपति हैं। क्या है, राष्ट्रपति हैं। और मैनुअल ओरेरा क्रूज जो है वो क्या है, प्रधानमंत्री हैं। इटली की राजधानी रोम है। यूरो मुद्रा है। पार्लियामेंट संसद का नाम है जो है सर्जियो मेत्रेला जो है यहाँ के इटली के क्या है तो राष्ट्रपति है। और जॉर्जियो मेलोनी जो है वो प्रधानमंत्री हैं इटली के। डेनमार्क की राजधानी कोपेनहेगन, डेनिश क्रोनर मुद्रा है। फॉलकेटिंग काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है। फॉलकेटिंग जो है डेनमार्क के संसद का नाम है। मार्गरेट द्वितीय जो है राष्ट्रपति हैं और मेत्रे फ्रेडरिक्सन जो है यहाँ के प्रधानमंत्री हैं। मिस्र की राजधानी काहिरा है। इजिप्शियन पाउंड यहाँ का मुद्रा है। पीपुल असेंबली जो है यहाँ का संसद के नाम है। अब्देल फतेह अल सीसी जो है वो राष्ट्रपति हैं स्वीडन के, अरे सॉरी मिस्र के, मिस्र के राष्ट्रपति हैं अब्देल फतेह अल सीसी और प्रधानमंत्री हैं मुस्तफ़ा मदबौली। स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम, स्वीडिश क्रोना यहाँ के मुद्रा का नाम है। और रिक्सडॉग जो यहाँ का संसद का नाम है, रिक्सडॉग स्वीडन के, और यहाँ के प्रधानमंत्री हैं उल्फ क्रिस्टरसन।
अगला है फ्रांस की राजधानी पेरिस है, यूरो सीएफसी फ्रैंक यहाँ के मुद्रा है, नेशनल असेंबली संसद को कहा जाता है। इमैनुएल मैक्रोन जो है यहाँ के राष्ट्रपति हैं और एलिजाबेथ बोर्न जो है यहाँ के प्रधानमंत्री हैं फ्रांस के। जर्मनी की राजधानी बर्लिन है, यूरो यहाँ का मुद्रा है। बुंडस्टेग जर्मनी के संसद का नाम बुंडस्टेग है। फ्रैंक वॉल्टर स्टेनमियर जो है यहाँ के राष्ट्रपति है। ओलाफ स्कोल्ज जो है यहाँ के प्रधानमंत्री हैं, कहाँ के? जर्मनी के। ईरान की राजधानी तेहरान है, रियाल मुद्रा है, मजलिस संसद के नाम है। इब्राहिम रईसी जो है यहाँ के क्या हैं? तो राष्ट्रपति हैं। इराक की राजधानी बगदाद है, इराकी दिनार जो है यहाँ का मुद्रा है। नेशनल असेंबली जो है यहाँ का संसद के नाम है। अब्दुल लतीफ़ राशिद जो है यहाँ के राष्ट्रपति हैं। मुस्तफ़ा अल कादेमी जो है वो प्रधानमंत्री हैं। इजराइल की राजधानी Jerusalem, new shekel, new shekel काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ का मुद्रा है इजराइल का। और the Knesset जो है यहाँ का संसद का नाम है। इसाक हर्जोग राष्ट्रपति है और बेंजामिन नेतन्याहू जो है यहाँ के प्रधानमंत्री हैं। अगला बात करते हैं जापान। जापान की राजधानी टोक्यो, येन मुद्रा है, डायट संसद के नाम है। ओकिसिनो क्राउन प्रिंस है यहाँ के राष्ट्रपति। और फुमियो किशिदा जो है यहाँ का क्या है? प्रधानमंत्री हैं। लेबनान के राजधानी बेरूत, लेबनीज पाउंड जो है यहाँ का मुद्रा है, नेशनल असेंबली है संसद का नाम। और नजीब मिकाती, नजीब मिकाती यहाँ के प्रधानमंत्री है। दक्षिण कोरिया की राजधानी सियोल है, बॉन यहाँ का मुद्रा है, नेशनल असेंबली संसद के नाम है। यू सुक योल जो है यहाँ के राष्ट्रपति हैं दक्षिण कोरिया के। और हान डुक सू जो है यहाँ के प्रधानमंत्री है। वियतनाम की राजधानी हनोई है, डोंग जो यहाँ का मुद्रा है वियतनाम का, नेशनल असेंबली संसद का नाम। वंग थान थुओंग जो है राष्ट्रपति हैं और फॉम मिन चिन जो है, फॉम मिन चिन यहाँ के प्रधानमंत्री हैं वियतनाम के। अमेरिका की बात करते हैं तो वाशिंगटन डीसी जो है राजधानी है, डॉलर मुद्रा है, कांग्रेस संसद के नाम है। जो बाइडेन जो छियालीसवें नंबर के हैं वो राष्ट्रपति हैं। ब्रिटेन की राजधानी लंदन है, पाउंड स्टर्लिंग जो यहाँ का मुद्रा है, पार्लियामेंट संसद का नाम है। प्रिंस चार्ल्स थर्ड जो है वो राष्ट्रपति है, यानी राजा है वहाँ का, प्रिंस है, और प्रिंस चार्ल्स थर्ड जो है राष्ट्रपति के रूप में कार्य करते हैं ब्रिटेन के लिए। और ऋषि सुनक यहाँ के प्रधानमंत्री हैं। नॉर्वे की राजधानी ओस्लो है, नॉर्वेजियन डॉलर यहाँ का मुद्रा है। स्टार्टिंग जो है यहाँ का संसद का नाम है। हेराल्ड बी जो है यहाँ के राष्ट्रपति हैं। जोनास गहर स्टोर जो है यहाँ के प्रधानमंत्री हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं भारत एवं विश्व में प्रथम 2022-23 में क्या क्या हुआ है। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत सारा प्रश्न इससे पूछता है। स्वदेशी लड़ाकू विमान तेजस उड़ाने वाले पहले प्रधानमंत्री कौन है? स्वदेशी लड़ाकू विमान तेजस उड़ाने वाले पहले प्रधानमंत्री कौन है? तो नरेंद्र मोदी है। स्टैम्प पेपर की कलर कोडिंग करने वाला पहला राज्य, स्टैम्प पेपर की कलर कोडिंग तो वो है पंजाब। विश्व का सबसे बड़ा उकल साइट सौर ऊर्जा संयंत्र अबू धाबी यूएई में है।
दुनिया का पहला थ्री डी प्रिंटेड मंदिर कहाँ है? दुनिया का पहला थ्री डी प्रिंटेड मंदिर कहाँ है? तो वो है तेलंगाना में। समान नागरिक संहिता यूसीसी अपनाने वाला पहला राज्य कौन है? तो वो है उत्तराखंड। सभी आवारा कुत्तों को नसबंदी करने वाला पहला देश है भूटान। आईएसओ प्रमाणन प्राप्त करने वाला पहला महिला पुलिस स्टेशन है भोपाल। देश का पहला पशु शवदाह गृह है लखनऊ, उत्तर प्रदेश में। भारत का पहला हरित ऊर्जा पुरातत्व स्थल तट मंदिर तमिलनाडु में। भारत का पहला वेटलैंड शहर है उदयपुर, राजस्थान। भारत का पहला वेटलैंड शहर उदयपुर, राजस्थान। भारत का सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव पंजाब के नवापिंड सरदारा गांव। नेक्स्ट देखते हैं देश की पहली ग्रीन हाइड्रोजन सेल बस की शुरुआत। देश की पहली ग्रीन हाइड्रोजन सेल बस की शुरुआत कहाँ? तो दिल्ली में। ट्रांसजेंडर के लिए समर्पित भारत की पहली ओपीडी की शुरुआत कहाँ हुई थी? तो वो हुई थी दिल्ली में। भारत का पहला थ्री डी प्रिंटेड डाकघर कहाँ? बेंगलुरु में। भारत का पहला कृषि डेटा एक्सचेंज कहाँ है? तो हैदराबाद, तेलंगाना में। भारत का पहला ड्रोन परीक्षण केंद्र कहाँ? तमिलनाडु में। भारत का पहला मत्स्य पालन अटल इनोवेशन सेंटर कहाँ है? तो वो है केरल में। डीजी यात्रा, डीजी यात्रा शुरू करने वाला पूर्वोत्तर भारत का पहला हवाई अड्डा कौन है? तो गुवाहाटी के लोकप्रिय गोपीनाथ बरदोली अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। पहला हाइड्रोजन ईंधन सेल बस सेवा शुरू की है लेह लद्दाख में। भारत का पहला निर्माण नवाचार केंद्र कहाँ है? तो वो है केरल में। भारत का पहला carbon negative garrison college of military engineer Pune है। भारत का पहला कार्बन निगेटिव गैरिसन तो college of military engineering Pune. Next देखते हैं भारत के पहले क्षेत्रीय न्यूज एंकर लीसा का अनावरण कहाँ किया गया? उड़ीसा टीवी में। भारत के पहले क्षेत्रीय न्यूज एंकर लीसा का अनावरण उड़ीसा टीवी। प्लास्टिक उत्पाद बैग पर प्रतिबंध लगाने वाला पहला देश न्यूजीलैंड है। भारत की पहली हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन का शुभारंभ हरियाणा से। दुनिया का पहला मीथेन से उड़ने वाला रॉकेट लॉन्च किया गया है चीन में। पहला मीथेन से उड़ने वाला रॉकेट चीन में। सुशासन विनियमों को मंजूरी देने वाला देश का पहला राज्य महाराष्ट्र। अपनी इंटरनेट सेवा शुरू करने वाला देश का पहला राज्य केरल। भारत का पहला पूर्ण रूप से ई शासित राज्य केरल। भारत का पहला ओडीएफ प्लस जिला वायनाड केरल। चलने का अधिकार लागू करने वाला पहला राज्य पंजाब। चलने का अधिकार लागू करने वाला पहला राज्य जो है वो है पंजाब। भारत का पहला सौर शहर सांची मध्य प्रदेश है। नेक्स्ट है भारत का पहला cable stay rail bridge Anji Khaddar Jammu Kashmir. बच्चों के लिए डिजिटल हेल्थ कार्ड बनाने वाला पहला राज्य उत्तर प्रदेश। जल बजट तैयार करने वाला भारत का पहला राज्य जल बजट तो वो है केरल। शराब पर स्वास्थ्य चेतावनी लागू करने वाला पहला देश है आयरलैंड। शराब पर स्वास्थ्य चेतावनी लागू करने वाला पहला देश आयरलैंड। नेक्स्ट है विश्व का पहला जटायु संरक्षण और प्रजनन केंद्र उत्तर प्रदेश में। भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क कहाँ खोला गया? तो असम में। भारत का पहला कार्बन न्यूट्रल गांव भिवंडी, थाने जिला, महाराष्ट्र। भारत का पहला कार्बन न्यूट्रल गांव।
पानी के नीचे चलने वाली भारत की पहली मेट्रो ट्रेन कहाँ है? कोलकाता मेट्रो। अज्ञात शवों को डीएनए डेटाबेस तैयार करने वाला पहला राज्य, अज्ञात शवों को डीएनए डेटाबेस तैयार करने वाला पहला राज्य हिमाचल प्रदेश। नेक्स्ट है दुनिया का पहला एशियाई किंग गिद्ध संरक्षण व प्रजनन केंद्र उत्तर प्रदेश। हत्या के केस में एआई आधारित चैट जीपीटी की मदद से जमानत पर फैसला सुनाने वाला पहला हाईकोर्ट पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट। 100% विद्युतीकृत रेलवे नेटवर्क वाला भारत का पहला राज्य वो है हरियाणा। वंदे भारत एक्सप्रेस का संचालन करने वाली एशिया की पहली महिला लोको पायलट सुरेखा यादव। भारतीय वायुसेना में लड़ाकू इकाई की कमान संभालने वाली पहली महिला अधिकारी शालिजा धामी। विश्व का सबसे लंबा railway platform Hubli railway station Karnataka. स्वास्थ्य का अधिकार बिल पारित करने वाला पहला राज्य राजस्थान। क्षेत्रीय भाषा में निर्णय प्रकाशित करने वाला पहला हाईकोर्ट केरल। ग्रीन बॉन्ड जारी करने वाला पहला नगर निकाय इंदौर। देश की पहली हरित ऊर्जा आधारित सौर पैनल उत्तराखंड। उत्तर भारत का सबसे बड़ा तैरता हुआ सोलर प्लांट कहाँ है? तो चंडीगढ़ में। नोरो वायरस संक्रमण का पहला मामला केरल। देश का नंबर वन पुलिस स्टेशन अस्का थाना गंजाम जिला उड़ीसा। धूम्रपान पर प्रतिबंध लगाने वाला दुनिया का पहला देश न्यूजीलैंड। भारत का पहला गोल्ड एटीएम हैदराबाद में। भारत का पहला मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क कहाँ है? तमिलनाडु। लोकायुक्त विधेयक 2022 पारित करने वाला पहला राज्य है महाराष्ट्र। देश का पहला कार्बन न्यूट्रल फार्म केरल के अलुवा में स्थित बीज फार्म। अपना जलवायु परिवर्तन मिशन शुरू करने वाला पहला राज्य तमिलनाडु। जियो फाइव जी सेवा शुरू करने वाला पहला राज्य गुजरात। दक्षिण भारत की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस कौन है? चेन्नई से बेंगलुरु। दुनिया का सबसे ऊंचा मतदान केंद्र टसीगंग हिमाचल प्रदेश। नगरपालिका के बॉन्ड को जारी करने वाला पहला शहर है बड़ोदरा। पूरे राज्य में सोने की एक समान कीमत लागू करने वाला राज्य कौन है? वो है केरल। सौ प्रतिशत हर घर जल घोषित राज्य गुजरात। सौ प्रतिशत हर घर जल घोषित राज्य गुजरात। भारत का पहला सौर ऊर्जा संचालित गांव मोढेरा गुजरात। गति शक्ति पोर्टल लॉन्च करने वाला पहला राज्य गुजरात है। देश का पूर्ण डिजिटल साक्षरता वाला ग्राम पंचायत कौन है? पुलमपारा केरल। जनजातियों का विश्वकोश जारी करने वाला पहला राज्य है उड़ीसा। हर घर आरओ जल वाला पहला गांव भरतौल गांव उत्तर प्रदेश। केरल की पहली आदिवासी महिला एयर होस्टेज गोपिका गोपीनाथ। खाद्य सुरक्षा एटलस वाला तीसरा भारतीय राज्य झारखंड। देश का सबसे बड़ा रबर डैम गया बिहार में। देश का सबसे बड़ा रबर डैम गया बिहार में है। नेक्स्ट देखते हैं वर्ष 2022-23 में हुए प्रमुख समझौते ज्ञापन। देखिए 2022-23 में कौन कौन से देश के साथ क्या क्या समझौता हुआ, आइए देखते हैं। और किन किन बीच में, देश ही नहीं किन किन दो कंपनियों के बीच में भी होता है। तो आइए देखते हैं। आईएनएस ब्यास के मिड लाइफ अपग्रेड को सशक्त बनाने हेतु रक्षा मंत्रालय और कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड के द्वारा हुआ था।
चुनावी साक्षरता को बढ़ावा देने के लिए ईसीआई और शिक्षा मंत्रालय के द्वारा भी। एयर स्पेस शिक्षा और नवाचार को बढ़ावा देने के लिए, एरोस्पेस शिक्षा और नवाचार को बढ़ावा देने के लिए एयरबस और आईआईटी कानपुर के द्वारा। हरित हाइड्रोजन के लिए हुआ है भारत और सऊदी अरब के बीच हरित हाइड्रोजन के लिए। नवीकरणीय ऊर्जा परियोजना के वित्त पोषण हेतु हुआ है इरडा और बैंक ऑफ महाराष्ट्र के साथ। ऊर्जा के क्षेत्र में सहयोग के लिए हुआ है भारत और सऊदी अरब के बीच। नागरिक उड्डयन के क्षेत्र में सहयोग बढ़ाने के लिए हुआ है भारत और न्यूजीलैंड के बीच। बिहार में राज्य राजमार्ग का उन्नयन हेतु समझौता हुआ एशियाई बैंक, विकास बैंक और भारत सरकार। अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी में सहयोगात्मक अवसर तलाशने के लिए समझौता हुआ है वोयाजर स्पेस और न्यू स्पेस इंडिया के साथ। सेमीकंडक्टर पारिस्थितिकी तंत्र को संयुक्त रूप से विकसित करने के लिए हुआ है भारत और जापान के साथ। अंतरिक्ष आयोग की नई ऊंचाइयों पर ले जाने के लिए आर्टेमिस समझौता हुआ है भारत और अमेरिका के साथ। बिजली निर्यात हेतु समझौता हुआ है भारत और नेपाल के साथ। जल प्रौद्योगिकी केंद्र बनाने हेतु समझौता हुआ है भारत और इजराइल के बीच। प्रवासन गतिशीलता साझेदारी और ग्रीन हाइड्रोजन के क्षेत्र में सहयोग हेतु भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच। औद्योगिक अनुसंधान और विकास पर सहयोग के लिए भारत और इजराइल के साथ हुआ है औद्योगिक अनुसंधान और विकास पर। टचलेस बायोमेट्रिक सिस्टम विकसित करने के लिए आईआईटी बॉम्बे और यूआईडीआई के साथ। सिक्योर मैरीटाइम कम्युनिकेशन विकसित करने के लिए भारतीय नौसेना और रमन रिसर्च इंस्टीट्यूट के साथ। सैन्य कर्मियों को चीनी भाषा का प्रशिक्षण देने के लिए भारतीय सेना और तेजपुर यूनिवर्सिटी के साथ। अनुसंधान प्रौद्योगिकी और नवाचार पर सहयोग हेतु भारत और मैक्सिको के साथ। डिजिटल इंफ्रा, जलवायु कार्रवाई, स्वच्छ ऊर्जा में सहयोग के लिए भारत और स्पेन के साथ। डिजिटल साक्षरता बढ़ाने के लिए हुआ है सीएससी अकादमी और नाइटलिट के साथ। एशियाई देशों में चीतों को फिर से लाने के लिए सहयोग हेतु भारत और दक्षिण अफ्रीका के साथ। एयर इंडिया में 500 नए विमान के लिए एयरबस और बोइंग के साथ हुआ था। भारत में स्पेस टेक स्टार्टअप को बढ़ावा देने के लिए इसरो और माइक्रोसॉफ्ट के साथ। स्वदेशी सैटेलाइट क्वांटम को डिस्ट्रीब्यूशन उत्पादों की बिक्री हेतु हुआ है इन स्पेस और क्यूएनयू लैब के साथ। सरकारी आईडी का ऑन डिवाइस संग्रहण के लिए डिजी लॉकर और गूगल के साथ। डिजिटल शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए गूगल और असम सरकार के साथ। बाजरा उत्पादित उत्पादों को बढ़ावा देने के लिए D A and F W और नेफेड के साथ। हथियार को खरीदने के लिए भारत और अर्मेनिया के साथ। बॉक्सिंग एनालिटिक्स सॉफ्टवेयर विकसित करने के लिए आईआईटी मद्रास और आईआईएस के साथ। भारत में डिजिटल साक्षरता बढ़ाने के लिए एआईसीटीई और एडोब के साथ। रक्षा क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए भारत और मिस्र के साथ हुआ है। राजनयिकों को प्रशिक्षण देने के लिए भारत और मेडागास्कर, राजनयिकों के प्रशिक्षण के लिए हुआ भारत और मेडागास्कर के साथ। जैव विविधता के संरक्षण के लिए भारत और नेपाल के साथ। कृषि को बढ़ावा देने हेतु हुआ कर्नाटक सरकार और ईसा फाउंडेशन के साथ।
भारत की सांस्कृतिक विरासत की रक्षा हेतु यूनेस्को रॉयल एनफील्ड के साथ। यूपी की अर्थव्यवस्था दस खरब करने हेतु उत्तर प्रदेश सरकार और डेलाइट इंडिया के साथ जो हुआ है वो समझौता हुआ है। नेक्स्ट देखते हैं प्रमुख मोबाइल ऐप 2022-23। एक तरफ ऐप एवं पोर्टल है और जारीकर्ता कौन है, मेन इंपॉर्टेंट यही है, और उसका उद्देश्य क्या है ये भी देखते हैं। तो मेरा युवा भारत जारी किए हैं नरेंद्र मोदी ने, युवाओं के विभिन्न राष्ट्र निर्माण कार्यक्रम में सक्रिय भूमिका हेतु अवसर देने के लिए। I start talent connect Rajasthan सरकार द्वारा जारी किया गया है, नौकरी प्रदाताओं और नौकरी ढूंढने वाले को आपस में मिलाने के लिए। रोजगार प्रयाग पोर्टल उत्तराखंड सरकार के द्वारा। सरपंच संवाद ऐप असम के राज्यपाल के द्वारा। फ्लड वॉच ऐप केंद्रीय जल आयोग के द्वारा जारी किया गया है। ईवी मित्र ऐप बेस्कॉम कंपनी बेंगलुरु के द्वारा किया गया है। राजमार्ग यात्रा ऐप भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के द्वारा किया गया है ये जारी। उद्गम पोर्टल, उद्गम पोर्टल भारतीय रिजर्व बैंक के लिए दावा ना की गई राशि को ट्रैक करने के लिए उद्गम पोर्टल को जारी किया। सुस्वागतम पोर्टल सुप्रीम कोर्ट द्वारा जारी किया गया है, अदालत परिसर में प्रवेश के लिए आगंतुकों के लिए ऑनलाइन इलेक्ट्रिक पास बनाने हेतु। उल्लास ऐप शिक्षा मंत्रालय के द्वारा जारी किया गया है। मोबाइल दोस्त ऐप केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर के द्वारा जारी किया गया है। विरासत पोर्टल गृह मंत्रालय के द्वारा जारी किया गया है। पीएम किसान ऐप कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर के द्वारा जारी किया गया है। अर्नोपोल ऐप, अर्नोपोल ऐप अरुणाचल प्रदेश के पुलिस द्वारा जारी किया गया है। युवा पोर्टल विज्ञान प्रौद्योगिकी मंत्री जितेंद्र सिंह के द्वारा। झरनी युवा पोर्टल झारखंड सरकार के द्वारा। संचार साथी पोर्टल दूरसंचार विभाग के द्वारा जारी किया गया है। मेरी लाइफ ऐप पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव के द्वारा जारी किया गया है। हिम डेटा पोर्टल हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री के द्वारा। साधी पोर्टल कृषि मंत्रालय के द्वारा। कॉल बिफोर you dig प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा जारी किया गया है। Call before you dig optical fibre cable को नुकसान पहुंचाने वाले अनियोजित खुदाई से बचाने हेतु। ए I S F आयकर विभाग के द्वारा जारी किया गया है। संगम युवा पोर्टल शिक्षा और कौशल विकास मंत्रालय के द्वारा जारी किया गया संगम युवा पोर्टल। आप प्रहरी ऐप I I T Delhi के द्वारा। प्रहरी ऐप बी एस एफ एवं गृह मंत्रालय के द्वारा। अमर सरकार पोर्टल त्रिपुरा सरकार के द्वारा जारी किया गया है। श्वास ऐप तमिलनाडु सरकार के द्वारा जारी किया गया है श्वास ऐप। जलदूत ऐप, जलदूत ऐप ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा जारी किया गया है, देश भर के गांवों में चयनित कुओं में जल स्तर को पता लगाने के लिए। ई कुंभ पोर्टल राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा जारी किया गया है। स्केल ऐप शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान के द्वारा जारी किया गया है। ई समाधान पोर्टल विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के द्वारा। सीएम द हाईसी पोर्टल मुख्यमंत्री मणिपुर के द्वारा जारी किया गया है। लक्की बिल ऐप जारी किया गया है केरल राज्य सरकार द्वारा। ई अमृत ऐप नीति आयोग के द्वारा जारी किया गया है। बाल रक्षा ऐप आयुष मंत्री सर्बानंद सोनोवाल के द्वारा जारी किया गया है। निदान पोर्टल नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के द्वारा जारी किया गया है। नेक्स्ट देखते हैं ब्रांड एम्बेसडर योजना अभियान एवं संस्थाओं के। सबसे पहले देखते हैं भारतीय स्टेट बैंक के ब्रांड एम्बेसडर किन्हें बनाया गया। भारतीय स्टेट बैंक के सही आंसर हो जाएगा महेंद्र सिंह धोनी के। बंगाल राज्य के ब्रांड एम्बेसडर सौरव गांगुली को बनाया गया है। हेनरी हॉर्बिन एजुकेशन के ब्रांड एम्बेसडर चेतन भगत को। स्टेट इलेक्शन आइकन राजस्थान चुनाव आयोग के दिव्यकीर्ति सिंह को। रैडो के ब्रांड एम्बेसडर कैटरीना कैफ को बनाया गया है रैडो के। लेज एवं जियो मार्ट के brand ambassador Mahendra Singh Dhoni. Puma India के ब्रांड एम्बेसडर मोहम्मद शमी को बनाया गया है। फायर वर्ल्ड के ब्रांड एम्बेसडर विजय देवरकोंडा को। चुनाव आयोग के राष्ट्रीय आइकन राजकुमार राव को बनाया गया है। फैशन ब्रांड के डब्लू का brand ambassador Anushka Sharma. Lubricant brand Mobil का ब्रांड एम्बेसडर ऋतिक रोशन को। भारत पेट्रोलियम के ब्रांड एम्बेसडर राहुल द्रविड़ को। आईसीसी विश्व कप 2023 के ब्रांड एम्बेसडर शाहरुख खान को बनाया गया है। रैंगलर के ब्रांड एम्बेसडर स्मृति मंधाना को बनाया गया है रैंगलर के ब्रांड एम्बेसडर। त्रिपुरा के पर्यटन के ब्रांड एम्बेसडर सौरव गांगुली को बनाया गया है। गुच्ची की पहली Indian global brand ambassador Alia Bhatt को बनाया गया है। स्टार स्पोर्ट्स के ब्रांड एम्बेसडर ऋषभ पंत को बनाया गया है। एचएसबीसी इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर विराट कोहली को बनाया गया है। एशियाई हॉकी महासंघ एथलीट के ब्रांड एम्बेसडर सलीमा टेटे को बनाया गया है। बाइकॉम एटीन के ब्रांड एम्बेसडर एम एस धोनी को बनाया गया है। सी चेंजेज क्लाइमेट के लिए भारत का राजदूत श्रेया घोड़ावत को बनाया गया है। भारत में अमेरिका के राजदूत एरिक गारसेट्टी हैं। भारत में अमेरिका के राजदूत एरिक गारसेट्टी। सेवलॉन इंडिया द्वारा दुनिया के पहले हैंड एम्बेसडर, सेवलॉन इंडिया के द्वारा दुनिया के पहले हैंड एम्बेसडर किन्हें बनाया गया? सचिन तेंदुलकर को। राष्ट्रीय खनिज विकास निगम के ब्रांड एम्बेसडर निखत जरीन को बनाया गया है। यूनिसेफ इंडिया के नेशनल एम्बेसडर आयुष्मान खुराना को बनाया गया है। बिहार खादी के ब्रांड एम्बेसडर एवं बिहार स्टेट आइकन मैथिली ठाकुर को बनाया गया है। उत्तराखंड राज्य के ब्रांड एम्बेसडर प्रसून जोशी को और स्विट्जरलैंड के फ्रेंडशिप एम्बेसडर बनाया गया है नीरज चोपड़ा को। टीबी उन्मूलन कार्यक्रम निक्षय मित्र के ब्रांड एम्बेसडर हैं दीपा मलिक। नेत्रहीन टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के ब्रांड एम्बेसडर हैं युवराज सिंह। वेबसाइट माँ भारती के सपूत के गुडविल एम्बेसडर हैं अमिताभ बच्चन। बंधन बैंक के ब्रांड एम्बेसडर हैं सौरभ गांगुली। पुण्यकोटि दातु योजना के ब्रांड एम्बेसडर, पुण्यकोटि दातु योजना के ब्रांड एम्बेसडर किच्चा सुदीप हैं। ड्रोन स्टार्टअप गरुड़ एरोस्पेस के ब्रांड एम्बेसडर हैं M S Dhoni. Digital insurance के ब्रांड एम्बेसडर हैं विराट कोहली। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ गुरुग्राम के ब्रांड एम्बेसडर है तनिष्का एवं रिधिका कोटिया। देश के मेंटोर कार्यक्रम के ब्रांड एम्बेसडर हैं सोनू सूद। केरल एडवेंचर टूरिज्म पर्यटन के ब्रांड एम्बेसडर हैं पी आर श्रीजेश। बैंकिंग धोखाधड़ी जागरूकता अभियान आरबीआई द्वारा उनके तो किन्हें बनाया गया ब्रांड एम्बेसडर तो नीरज चोपड़ा को। अब आइए देखते हैं कोविड नाइन्टीन के महत्वपूर्ण तथ्य। कोरोना वायरस की शुरुआत दिसंबर 2019 में चीन के वुहान से हुआ था।
डब्ल्यू एच ओ द्वारा वैश्विक महामारी घोषित किया था 11 मार्च 2020 को। कोरोना वायरस से मानव शरीर को प्रभावित होने वाला अंग था फेफड़ा। कोरोना वायरस का पहला मामला दर्ज किया गया था केरल में और कोरोना वायरस के संक्रमण से पहली मौत जो देश में हुआ था वो कर्नाटक में। पीएम ने जनता कर्फ्यू लगाने की अपील की 22 मार्च 2020 को। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसे ध्यान रखिएगा। और प्रथम बार लॉकडाउन 25 मार्च से 14 अप्रैल 2020 के 21 दिन के लिए लगा था। कोरोना वायरस के कारण पूर्ण कर्फ्यू लगाने वाला पहला राज्य था पंजाब। कोरोना वायरस के कारण लॉकडाउन करने वाला पहला राज्य था राजस्थान। कोविड नाइन्टीन वैक्सीन प्राप्त करने वाला पहले भारतीय मनीष कुमार। 100% टीकाकरण लक्ष्य प्राप्त करने वाला पहला यूटी अंडमान निकोबार। 100% टीकाकरण लक्ष्य प्राप्त करने वाला पहला राज्य हिमाचल प्रदेश। कोविड नाइन्टीन के खिलाफ कुडोल पहल संबंधित है मणिपुर से। पहली ऑक्सीजन एक्सप्रेस चलाई गई विशाखापत्तनम से नागपुर। दूसरी ऑक्सीजन एक्सप्रेस बोकारो से लखनऊ तक। भारत में कोविड टीकाकरण अभियान की शुरुआत 16 जनवरी 2021 से। टीका उत्सव मनाया गया 11 से 14 अप्रैल 2021 तक। कोविड नाइन्टीन हेतु संयुग्म टीका विकसित करने वाला पहला देश था क्यूबा। 100% टीकाकरण का लक्ष्य प्राप्त करने वाला पहला गांव था व्यान जम्मू कश्मीर का। और 100% टीकाकरण लक्ष्य प्राप्त करने वाला पहला शहर था भुवनेश्वर। कोविड नाइन्टीन से मुक्त होने वाला पहला यूरोपीय देश बना स्लोवेनिया। और ये है भारत में कोविड टीकाकरण के जो अभियान चलाया था। अब ये इंपॉर्टेंट नहीं रहा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं संयुक्त सैन्य अभ्यास 2022-23। कौन कौन सा संयुक्त सैन्य अभ्यास हुआ और किन किन देशों के बीच और कहाँ ये आयोजित किया गया। तो सत्रहवां सूर्य किरण अभ्यास 2023 भारत और नेपाल के बीच हुआ, पिथौरागढ़ उत्तराखंड में। और ये किन सेनाओं के बीच हुआ? तो थल सेना के बीच हुआ। दूसरा ऑस्ट्रा हिंद अभ्यास 2023 भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच हुआ, पर्थ ऑस्ट्रेलिया में आयोजित हुआ और यह थल सेना का सैन्य अभ्यास था। चौदहवां ब्रज प्रहार अभ्यास 2023 भारत और अमेरिका के बीच हुआ, ब्रज प्रहार उमरोई मेघालय में हुआ और थल सेना के बीच हुआ। नौवां मित्र शक्ति अभ्यास भारत और श्रीलंका के बीच हुआ, औंध पुणे महाराष्ट्र में हुआ और यह भी थल सेना का युद्धाभ्यास था मित्र शक्ति। सी गार्जियन थ्री चीन और पाकिस्तान के साथ हुआ उत्तरी अरब सागर में और यह नौसेना का सैन्य अभ्यास था। बोंगो सागर अभ्यास भारत और बांग्लादेश के बीच उत्तर बंगाल की खाड़ी में नौसेना का ये अभ्यास था। सेवंथ काजिंग अभ्यास भारत और कजाकिस्तान के साथ उटार कजाकिस्तान में। मरुएक्स 2023 म्यांमार और रूस के बीच हुआ। मरुएक्स 2023 अंडमान सागर में हुआ और ये नौसेना का अभ्यास था। हरिमऊ शक्ति अभ्यास हरिमऊ और ये भारत मलेशिया के बीच हुआ। भारत के उमरोई छावनी मेघालय में और ये थल सेनाओं के बीच हुआ। ग्यारहवां संप्रीति अभ्यास भारत और बांग्लादेश के बीच उमरोई मेघालय में थल सेना के बीच।
एसिनडेक्स, ओसिनडेक्स 2023 भारत और ऑस्ट्रेलिया, शुरुआत के जो तीन अक्षर है उससे ऑस्ट्रेलिया और लास्ट के तीन अक्षर से इंडिया और ई एक्स से एक्सरसाइज, तो भारत से ऑस्ट्रेलिया के बीच हुआ सिडनी ऑस्ट्रेलिया में। सिम्बेक्स 2023 भारत और सिंगापुर के बीच सिंगापुर में। वरुण अभ्यास 2023 भारत और फ्रांस के बीच हुआ वरुण अभ्यास, और ये इक्कीसवां था, अरब सागर में हुआ और ये नौसेना का युद्धाभ्यास था। सत्ताईसवां मालाबार युद्धाभ्यास 2023 क्वाड देशों के द्वारा बहुपक्षीय ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट पर हुआ, नौसेना के बीच हुआ। नोमडिक एलिफेंटा 2023 भारत और मंगोलिया के बीच मंगोलिया के उलान बटोर में हुआ और थल सेना का ये युद्धाभ्यास था। सेवंथ जीमेक्स 2023 भारत और जापान के बीच विशाखापत्तनम में हुआ, नौसेना का युद्धाभ्यास था। सुरक्षा बांड 2023 चीन रूस ईरान के बीच ओमान की खाड़ी में हुआ और ये नौसेना का युद्धाभ्यास था। खान क्वेस्ट अभ्यास 2023 बहुराष्ट्रीय था, मंगोलिया में हुआ, थल सेना के बीच। बारहवा एक्कुबेरिन अभ्यास 2023, बारहवा एक्कुबेरिन अभ्यास 2023 कहाँ हुआ है? तो भारत और मालदीव के बीच चौबटिया उत्तराखंड में हुआ है, थल सेनाओं के बीच था ये युद्धाभ्यास। छठा एकता अभ्यास 2023 भारत और मालदीव के बीच मालदीव में हुआ, नौसेनाओं के बीच। सुदर्शन शक्ति 2023 भारतीय सेना के सप्त शक्ति कमान के साथ हुआ है, राजस्थान और पंजाब में हुआ, थल सेनाओं के बीच हुआ है। टाइगर शार्क 40 एक्सरसाइज 2023 बांग्लादेश अमेरिका के साथ चट्टग्राम बांग्लादेश के बीएनएस निर्भीक में हुआ, नौसेनाओं के बीच। अल मोहदे अल हिंदी 2023 भारतीय नौसेना रॉयल सऊदी नौसेना के साथ सऊदी अरब के अल जुबैल में, और ये नौसेना का युद्धाभ्यास था। चौथा समुद्र शक्ति 2023 भारत और इंडोनेशिया के बीच बॉटम इंडोनेशिया में नौसेना का ये युद्धाभ्यास था। पैंतीसवां कॉर्पोरेट 2023 भारत और थाईलैंड के बीच अंडमान सागर में नौसेनाओं के बीच। सातवां अजय वॉरियर, अजय वॉरियर किसके किसके बीच? तो भारत और यूनाइटेड किंगडम के बीच सेलिसबरी प्लेनस यूके में हुआ, थल सेना के बीच। अभ्यास इनियोचोस 2023 बहुराष्ट्रीय अभ्यास था, ग्रीस के एंड्रोबिडा एयरबेस में वायुसेना का ये युद्धाभ्यास था। कोप इंडिया 2023 भारत और अमेरिका के बीच कोप इंडिया 2023 अर्जन सिंह पानागढ़ कलाईकुंडा आगरा में हुआ और यह वायुसेना के युद्धाभ्यास था। सिलिनेक्स 2023 भारत और श्रीलंका के बीच कोलंबो में हुआ और ये नौसेना का युद्धाभ्यास था। एफेंडेक्स 2023 की बात करें, भारत अफ्रीकी महाद्वीप के 23 देश के साथ पुणे में हुआ, थल सेना का युद्धाभ्यास था। फ्रिंजेक्स, फ्रिंजेक्स भारत और फ्रांस के बीच तिरुवनंतपुरम केरल में और ये थल सेना का युद्धाभ्यास था। कोंकण एक्सरसाइज 2023 भारत और यूके के बीच अरब सागर के कोंकण तट पे। कोबरिया वॉरियर एक्सरसाइज 2023 बहुपक्षीय था, यूनाइटेड किंगडम में हुआ था, वायुसेना का युद्धाभ्यास था। तेरहवा बोल्ड कुरुक्षेत्र 2023 भारत और सिंगापुर के बीच जोधपुर सैन्य स्टेशन राजस्थान में। ला पेरांस थर्ड एक्सरसाइज बहुराष्ट्रीय था, हिंद महासागर क्षेत्र में हुआ। सिन्यू मैत्री अभ्यास भारत जापान के बीच जापान के कोमोत्सु में हुआ।
दस्तलिक four exercise, Dustlik four exercise Bharat और उज्बेकिस्तान के बीच पिथौरागढ़ उत्तराखंड में हुआ। थल सेना का यह युद्धाभ्यास था। क्वाड देशों में चार देश शामिल हैं, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, भारत और जापान। अब आइए देखते हैं नवगठित जांच समितियां। नवगठित जांच समितियां कौन कौन है? जम्मू कश्मीर में रह रहे अवैध विदेशियों की जानकारी के लिए समिति बना है, उसके अध्यक्ष कौन है? तो आर के गोयल हैं। कौन है? आर के गोयल। मणिपुर में राहत एवं पुनर्वास कार्यों की निगरानी हेतु समिति अध्यक्षता की है पूर्व मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति गीता मित्तल। मणिपुर में हिंसा की जांच के लिए गठित आयोग का नेतृत्व पूर्व मुख्य न्यायाधीश अजय लांबा। चीता परियोजना की देखरेख हेतु गठित समिति के अध्यक्ष ग्लोबल टाइगर फोरम के महासचिव राजेश गोपाल। ए आर दवे समिति अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ मामलों की निगरानी हेतु। प्रदीप नंदराजोग समिति डिफॉल्टरों में पैसे की वसूली हेतु बनाया गया है प्रदीप नंदराजोग समिति को। प्रधानमंत्री के पंजाब दौरे के दौरान सुरक्षा चूकों की जांच के लिए समिति अध्यक्षता जस्टिस इंदु मल्होत्रा सुप्रीम कोर्ट का, सुधीर कुमार सक्सेना एचएम के। लखीमपुर खीरी घटना की जांच हेतु समिति अध्यक्ष है प्रदीप श्रीवास्तव। प्रदीप श्रीवास्तव। डीटीसी बस खरीद प्रक्रिया की जांच हेतु समिति अध्यक्ष है ओपी अग्रवाल। लद्दाख की भाषा, संस्कृति और भूमि के संरक्षण हेतु समिति है अध्यक्ष है केंद्रीय गृह राज्य मंत्री श्री जी किशन रेड्डी। नेताजी सुभाष चंद्र बोस की एक सौ पच्चीसवीं जयंती हेतु समिति अध्यक्ष हैं पीएम मोदी। स्वतंत्रता की पचहत्तरवीं वर्षगांठ मनाने हेतु समिति अध्यक्ष हैं पीएम मोदी। टीआरपी के आकलन हेतु समिति अध्यक्ष हैं शशि शेखर वेम्पति। शहरी नियोजन शिक्षा प्रणाली में सुधार हेतु समिति अध्यक्ष हैं राजीव कुमार। तनावग्रस्त परिसंपत्तियों पर विशेषज्ञ समिति अध्यक्ष हैं के वी कौमत। स्वतंत्रता सेनानियों के कल्याण के लिए गठित पैनल है अध्यक्ष हैं जी किशन रेड्डी। पराली जलाने पर रोक संबंधी समिति है अध्यक्ष हैं Madan B Lokur. Covid nineteen vaccine हेतु गठित अधिकार पैनल के अध्यक्ष हैं आर एस शर्मा। अजय भल्ला समिति के भारत आने वाले चीनी निवेशकों के परीक्षण हेतु अजय भल्ला समिति बनाया गया था। राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2020 चयन समिति के लिए अध्यक्ष हैं मुकुंदकम शर्मा। मानव अधिकारों पर कोविड नाइन्टीन प्रभाव को अध्ययन करने हेतु विशेषज्ञ समिति के अध्यक्ष हैं doctor K S Reddy. Doctor B S Chauhan समिति हैं विकास दुबे प्रकरण के न्यायिक जांच हेतु। ड्रग रेगुलेटरी सिस्टम सुधार समिति के अध्यक्ष हैं राजेश भूषण। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अध्यक्ष हैं डॉक्टर के कस्तूरी रंगन। ई कॉम मंत्रियों का समूह है, ई कॉम मंत्रियों के तो आयुध निर्माण बोर्ड के निगमीकरण की निगरानी हेतु अध्यक्ष है राजनाथ सिंह। ई जी ओ एम के एस सी एल दास समिति के असम में ऑयल इंडिया लिमिटेड के एक कुएं में हुए विस्फोट की जांच के लिए एस सी एल दास समिति के अध्यक्षता में हुआ है। नारी शक्ति बंधन अधिनियम 2023 क्या है? तो नारी शक्ति बंधन अधिनियम, जिसे महिला आरक्षण विधेयक 2023 के नाम से जाना जाता है, 128 संशोधन विधेयक 2023 में जो लोकसभा एवं राज्य विधानसभाओं में महिलाओं के लिए 33% सीटें आरक्षित करने का प्रावधान करता है, जो 15 साल के लिए होगा। इस विधेयक को केंद्रीय कानून मंत्री अर्जुन राम मेघवाल ने लोकसभा में पेश किया। किसने? अर्जुन राम मेघवाल ने, जिसे 20 सितंबर को लोकसभा में और 21 सितंबर को 2023 को राज्यसभा में सर्वसम्मति से पारित कर दिया गया है। नागरिक संशोधन विधेयक सी ए ए, नागरिक संशोधन बिल सी ए बी 2019 लोकसभा से 9 दिसंबर 2019 को तथा राज्यसभा से 11 दिसंबर 2019 को पारित किया गया है। इसमें भारतीय नागरिकता अधिनियम 1955 में संशोधन किया गया है। 12 दिसंबर 2019 को राष्ट्रपति के हस्ताक्षर के बाद कानून बन गया है। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के पांच नए अस्थायी सदस्य कौन कौन अभी हैं? अल्जीरिया, गुआना, दक्षिण कोरिया, सेरा लियोन और स्लोवेनिया। नई शिक्षा नीति 2020 की अगर हम बात करते हैं तो नई शिक्षा नीति की घोषणा 34 वर्ष बाद 29 जुलाई 2020 को की गई। यह के कस्तूरीरंगन की अध्यक्षता वाली समिति की रिपोर्ट पर आधारित है। नई शिक्षा नीति के तहत वर्तमान में सक्रिय टेन प्लस टू के शैक्षणिक मॉडल के स्थान पर five plus three plus three plus four model लागू किया गया। Five plus three plus three plus four model लागू करने की बात कही गई है। नई शिक्षा शिक्षा नीति लागू करने वाला देश का पहला राज्य है उत्तराखंड। धारा 370 तथा 35 से समाप्त हो गया है। 11 अगस्त 2019 को जम्मू कश्मीर राज्य का विशेष दर्जा समाप्त कर धारा 370 और 35 ए को हटा दिया गया है। जम्मू कश्मीर राज्य दो केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर एवं लद्दाख के रूप में 31 अक्टूबर 2019 को अस्तित्व में आया है। अगर हम नीति आयोग की बात करते हैं तो नीति आयोग का गठन 1 जनवरी 2015 को किया गया है। नीति का फुल फॉर्म है national institution for transforming India. NITI Aayog के अध्यक्ष हैं प्रधानमंत्री होते हैं। नीति आयोग के प्रथम उपाध्यक्ष अरविंद पनगड़िया थे। गुड्स एवं सर्विस टैक्स, भारत में जीएसटी लागू हुआ है 1 जुलाई 2017 से। जीएसटी दिवस 1 जुलाई को मनाया जाता है। जीएसटी का पूर्ण रूप गुड्स एंड सर्विस टैक्स, वस्तु एवं सेवा कर है। एक सौ एकवां संविधान संशोधन के तहत भारत में जीएसटी लागू किया गया है। जीएसटी पंजीकरण संख्या में कुल 15 डिजिट हैं। कितने डिजिट हैं जीएसटी पंजीकरण में? तो 15 डिजिट हैं। नेक्स्ट चैप्टर है अंतर्राष्ट्रीय संस्थान संगठन एक दृष्टि में। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन आईएलओ की स्थापना 1919 में हुआ था। मुख्यालय जिनेवा में और महासचिव जो हैं गिलबर्ट होंगबो हैं। सदस्य देश हैं एक सौ सतासी और एक सौ सतासीवां सदस्य संख्या जो है वो टोंगा है। इंटरपोल की बात करें, स्थापना 1923 में, लियोन्स फ्रांस में मुख्यालय है। महासचिव हैं जुर्गेन स्टॉक। एक सौ चौरानवे सदस्य संख्या है। एक सौ चौरानवे सदस्य बना है किरिबाती। राष्ट्रमंडल कॉमनवेल्थ 1931 में स्थापना हुआ, लंदन यूनाइटेड किंगडम में मुख्यालय है। महासचिव है पेट्रिसिया स्कॉटलैंड। चौवन सदस्य देश है इसमें। चौवनवा सदस्य देश जो बना है वो मालदीव है। संयुक्त राष्ट्र संघ यूएनओ के 1945 में स्थापना, न्यूयॉर्क अमेरिका में मुख्यालय है। एंटोनियो गुतरेस जो महासचिव हैं, एक सौ तिरानवे सदस्य देश है। एक सौ तिरानवा सदस्य बना है दक्षिण सूडान। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ 1945 में स्थापना हुआ है। वाशिंगटन डीसी में मुख्यालय है। क्रिस्टालिना जॉर्जियोवा जो हैं इसके प्रमुख हैं और 190 सदस्य संख्या है। एक सौ नौवां सदस्य है जो अंडोरा है आईएमएफ का। विश्व बैंक वर्ल्ड बैंक 1945 में स्थापना हुआ है। वाशिंगटन डीसी इसका मुख्यालय है। अध्यक्ष हैं अजय बंगा। एक सौ नवासी सदस्य है विश्व बैंक में। आईएमएफ में एक सौ नब्बे, एक सौ नवासीवां सदस्य बना है नौरू।
खाद्य एवं कृषि संगठन एफ ए ओ 1945 में स्थापना, रोम इटली में मुख्यालय, क्यून डोंग्यू जो है इसके प्रमुख है, एक सौ संतानवे सदस्य संख्या है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय आई सी जी 1945 में स्थापना हुआ है, हेग नीदरलैंड में इसके मुख्यालय है और इसके अध्यक्ष है जुआन ई डोंग्यू, एक सौ चौरानवे सदस्य हैं अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के। यूनेस्को की बात करें तो 1945 में स्थापना हुआ, पेरिस फ्रांस मुख्यालय में। आंद्रे अजोले जो हैं इसके प्रमुख हैं, एक सौ पंचानवे सदस्य हैं। संयुक्त राष्ट्र बाल कोष यूनिसेफ 1946 में स्थापना हुआ है, मुख्यालय न्यूयॉर्क में है, प्रमुख है कैथरीन रसेल, एक सौ इक्यानवे सदस्य देश हैं। विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ उन्नीस सौ अड़तालीस में स्थापना, जिनेवा स्विट्जरलैंड में मुख्यालय, टेड्रोस अधनोम जो है इसके अध्यक्ष हैं विश्व स्वास्थ्य संगठन के और एक सौ चौरानवे सदस्य संख्या है। आर्थिक सहयोग एवं विकास संगठन ओ ई सी डी उन्नीस सौ इकसठ में स्थापना हुआ है, पेरिस फ्रांस में जो है इसके मुख्यालय हैं और महासचिव है माथियास कॉमर कॉर्मन, सैंतीस सदस्य देश है, सैंतीसवां सदस्य जो बना वो कोलंबिया बना है। नाटो, नाटो की अगर हम बात करते हैं तो उन्नीस सौ उनचास में स्थापना हुआ, ब्रुसेल्स बेल्जियम में इसका जो है क्या है तो मुख्यालय है, महासचिव हैं जेंस स्टोल्टेनबर्ग और इकतीस सदस्य देश है, इकतीसवां सदस्य बना है फिनलैंड। संयुक्त राष्ट्र शरणार्थी उच्चायुक्त U N H C R एक उन्नीस सौ पचास में स्थापना हुआ, जिनेवा में मुख्यालय, उच्चायुक्त हैं फिलिपो ग्रांडी, एक सौ पैंतीस सदस्य देश है। यूरोपियन यू यूरोपियन संघ ई यू उन्नीस सौ अंठावन में स्थापना हुआ, ब्रुसेल्स बेल्जियम में इसका मुख्यालय है। उर्सुला वान डेर लेन जो है इसके अध्यक्ष हैं। सत्ताईस देश हैं टोटल। ब्रिटेन अब ईयू का सदस्य नहीं रहा। ओपेक, ओपेक का उन्नीस सौ साठ में स्थापना हुआ, वियना ऑस्ट्रेलिया में इसका मुख्यालय है और महासचिव है हैथम अलघीस। तेरह सदस्य देश है। कतर एवं इक्वाडोर अब बाहर हो गए हैं ओपेक से। कटर, कतर एवं इक्वाडोर। गुट निरपेक्ष आंदोलन नैम उन्नीस सौ इकसठ में स्थापना हुआ, जकार्ता इंडोनेशिया में इसका मुख्यालय है। इल्हाम अलीयेव जो है वह अध्यक्ष है, एक सौ बीस सदस्य देश है। एमनेस्टी इंटरनेशनल उन्नीस सौ इकसठ में स्थापना हुआ, लंदन यूनाइटेड किंगडम में इसके मुख्यालय है। महासचिव हैं एग्नेस कैलमर्ड, एक सौ पचास सदस्य देश हैं। अंकटाड उन्नीस सौ चौंसठ में स्थापना हुआ, जिनेवा में मुख्यालय, महानिदेशक है रेबेका ग्रीन स्पैन। संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यू एन डी पी उन्नीस सौ पैंसठ में स्थापना, न्यूयॉर्क मुख्यालय, अजीम स्टेनर जो हैं यहाँ के अध्यक्ष हैं। एशियाई विकास बैंक ए डी बी उन्नीस सौ छियासठ में स्थापना हुआ है, मनीला फिलीपींस में मुख्यालय है। मत्सुंगु अस्काबा जो है इसके अध्यक्ष हैं। अड़सठ सदस्य देश हैं ए डी बी के। न्यू डेवलपमेंट बैंक दो हज़ार चौदह में बना है, शंघाई चीन में मुख्यालय है, अध्यक्ष है डिल्मा रूसेफ, नौ सदस्य, नौवां सदस्य मिस्र बना है। दक्षिण पूर्वी एशियाई देशों का संघ एशियन उन्नीस सौ सड़सठ में स्थापना, जकार्ता इंडोनेशिया मुख्यालय है, महासचिव है काओ किम हॉर, ग्यारह सदस्य देश है, ग्यारहवां सदस्य पूर्वी तिमोर। दक्षिण सार्क उन्नीस सौ पचासी में बना है, काठमांडू नेपाल में मुख्यालय है। इसाला रोवन बिराकुन जो है इसके अध्यक्ष है। आठ देश है, अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, भारत, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान और श्रीलंका।
जी फिफ्टीन, जी फिफ्टीन का स्थापना उन्नीस सौ नवासी में जिनेवा में मुख्यालय है, सत्रह विकासशील देशों का संगठन है। एपेक, एपेक की अगर हम बात करते हैं तो उन्नीस सौ नवासी में स्थापना हुआ है, सिंगापुर मुख्यालय है। प्रायुत चांग ओ बोंगसुबान जो है इसके अध्यक्ष हैं, इक्कीस सदस्य हैं, इक्कीसवां सदस्य वियतनाम बना है एपेक का। संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद U N H R C दो हज़ार छह में स्थापना, जिनेवा स्विट्जरलैंड में मुख्यालय। फेडरिको विलेगास जो है यहाँ के प्रमुख हैं और सैंतालीस सदस्य देश है, सैंतालीसवां सदस्य चेक गणराज्य है। विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यू टी ओ की स्थापना उन्नीस सौ पंचानवे में जिनेवा में मुख्यालय, नगोजी ओकोंजो इवेला इसके अध्यक्ष हैं। एक सौ चौंसठ सदस्य देश हैं, एक सौ चौंसठवां सदस्य है अफगानिस्तान डब्ल्यू टी ओ का। एस एम, एस एम की स्थापना उन्नीस सौ छियानवे में ब्रुसेल्स इसका मुख्यालय है। इक्यावन राष्ट्र प्लस दो अंतर्राष्ट्रीय संगठन है, टोटल तिरपन है एस एम का। बिम्स्टेक, बिम्स्टेक की स्थापना उन्नीस सौ संतानवे में ढाका मुख्यालय, महासचिव तेंजिन लेकफेल, तेंजिन मेकफेल है। बिम्स्टेक सात सदस्य देश हैं। शंघाई सहयोग संगठन एस सी ओ इसका शिखर वार्ता दो हज़ार तीन में, दो हज़ार तेईस में कहाँ हुआ था? तो भारत में हुआ था। दो हज़ार एक में स्थापना हुआ है, बीजिंग में मुख्यालय है। महासचिव झांग मिंग चीन के नौ सदस्य देश है, नौवां सदस्य ईरान बना है। अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय आईसीसी 2002 में स्थापना हुआ है, हेग नीदरलैंड में इसका जो है मुख्यालय है। पित्रोत हाफमैंस्की जो है इसके अध्यक्ष है। एक सौ चौबीस सदस्य देश है, एक सौ चौबीसवां सदस्य है मलेशिया। अफ्रीकन यूनियन एयू 2002 में बना है, अदीस अबाबा में इसके मुख्यालय है। महानिदेशक है पॉल कॉन्गबे और पचपन सदस्य देश है। इस बार जी ट्वेंटी में शामिल हुआ है अफ्रीका यूनियन। इब्सा, इब्सा 2004 में स्थापना हुआ है, लुगानो स्विट्जरलैंड में मुख्यालय है। तीन देश है, भारत, ब्राजील और दक्षिण अफ्रीका। ब्रिक्स की बात करते हैं तो 2009 में स्थापना हुआ है, शंघाई चीन में इसका मुख्यालय है। संगेई ग्याबकोव में, संगेई ग्याब, संगेई रियाबकोव जो है इसके अध्यक्ष हैं। पांच देश है, ब्राजील, रूस, भारत, चीन, दक्षिण अफ्रीका। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन I S A दो हज़ार पंद्रह में स्थापना हुआ, गुरुग्राम हरियाणा में इसके मुख्यालय है। महानिदेशक हैं अजय माथुर। पंचानवे देश है, पंचानवा देश जो बना है वो चिल्ली बना है अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन के। अब आइए बात करते हैं प्रमुख राष्ट्रीय सम्मेलन दो हज़ार बाईस तेईस। पांचवा विश्व कॉफ़ी सम्मेलन 2023, पांचवा विश्व कॉफ़ी सम्मेलन 2023 कहाँ हुआ? तो ये हुआ बेंगलुरु कर्नाटक में। थीम था sustainability through circular economy and. आठवां जी ट्वेंटी, अठारहवां जी ट्वेंटी, अठारहवां जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2022 कहाँ हुआ? तो 9 से 10 सितंबर के भारत मंडपम नई दिल्ली में। थीम था वसुधैव कुटुम्बकम, one earth one family one future. भारतीय शेरपा थे अमिताभ कांत। पहला जी ट्वेंटी शेरपा बैठक उदयपुर राजस्थान में। जी ट्वेंटी में शामिल तथा नया स्थायी सदस्य अफ्रीकन यूनियन। सत्रहवां सम्मेलन जो हुआ था बाली इंडोनेशिया 2022 में। अगला जो उन्नीसवां होगा वो ब्राजील 2024 में। ब्राजील 2024 में काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
तैंतालीसवीं आसियान शिखर सम्मेलन 2023 जकार्ता इंडोनेशिया में हुआ। थीम था Asian matters epicentrum of growth. तैंतालीसवीं आसियान शिखर सम्मेलन 2023 जकार्ता इंडोनेशिया में। पंद्रहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2023 जोहान्सबर्ग दक्षिण अफ्रीका में हुआ। सम्मेलन की अध्यक्षता दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति सिरिल रामफोसा, भारत का प्रतिनिधित्व किए थे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। थीम था BRICS and Africa partnership for mutually accelerated growth sustainable development. शामिल छह नए देश हुआ है मिस्र, Saudi Arab, UAE, Ethiopia, Argentina, Iran. मिस्र, Saudi Arab, UAE, Ethiopia, Argentina और ईरान। पिछला बार चौदहवां सम्मेलन बीजिंग चीन में हुआ था 2022 में, और सोलहवां सम्मेलन जो होगा वो कजान रूस 2024 में। बत्तीसवां नाटो शिखर सम्मेलन 2023 आयोजन जो हुआ है विनियस लिथुआनिया में। बत्तीसवां सम्मेलन, इकतीसवां जो था वो मैड्रिड स्पेन में, और ये सॉरी ये बत्तीसवां नहीं होगा, ये तैंतीसवां होगा। तैंतीसवां नाटो शिखर सम्मेलन विनियस लिथुआनिया में, बत्तीसवां हुआ 2002 में मैड्रिड स्पेन में, अगला चौंतीसवां 2024 में होगा वाशिंगटन डीसी जो संयुक्त राज्य अमेरिका में पड़ता है। तेईसवां शिखर सम्मेलन 2023 भारत में हुआ, थीम था टुवार्ड्स ए सिक्योर एससीओ। और बाईसवां सम्मेलन जो हुआ था समरकंद उज्बेकिस्तान 2022 में। छिहत्तरवीं विश्व स्वास्थ्य सभा, छिहत्तरवीं विश्व स्वास्थ्य सभा जो है 2023 आयोजन कहाँ हुआ था? वो होगा था जिनेवा स्विट्जरलैंड में। थीम था W H O at seventy five saving lives driving health for all. और बाईसवां सम्मेलन समरकंद उज्बेकिस्तान 2022 में। अगला है छठा हिंद महासागर सम्मेलन। छठा हिंद महासागर सम्मेलन 2023 ढाका बांग्लादेश में, अध्यक्ष शेख हसीना पीएम बांग्लादेश के। विषय है शांति, समृद्धि और एक लचीले भविष्य के लिए साझेदारी। उनचासवां जी सेवन शिखर सम्मेलन 2023 हिरोशिमा जापान में हुआ। अड़तालीसवां जर्मनी में हुआ था और जो पचासवां सम्मेलन होगा वो इटली में होगा। जो अगला बार जी सेवन का शिखर सम्मेलन होगा वो इटली में होगा। पहला वैश्विक बौद्ध सम्मेलन 2023 नई दिल्ली में, थीम था responses to contemporary challenge philosophy. संयुक्त राष्ट्र जल सम्मेलन 2023 आयोजन न्यूयॉर्क अमेरिका में, थीम था our watershed moment uniting the world for water. बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन आयोजन नाडी फिजी में 15 से 17 फरवरी 2023 के। भारत का प्रतिनिधित्व किए थे विदेश मंत्री एस जयशंकर। सम्मेलन का विषय था हिंदी पारंपरिक ज्ञान से कृत्रिम मेधा तक। पहला G twenty E C S W G बैठक 2023 बेंगलुरु में, विषय था sustainable and climate resilient blue economy. विश्व आर्थिक मंच की तिरपनवीं वार्षिक बैठक 2023 आयोजन दावोस स्विट्जरलैंड में, विषय था कोऑपरेशन इन फ्रेगमेंटेड वर्ल्ड। पहला आई टू you to शिखर सम्मेलन 2022 कहाँ हुआ? तो आई टू you to का पूर्ण रूप जो है India, Israel, USA, UAE है। जलवायु पर संयुक्त राष्ट्र की सत्ताईसवीं बैठक COP twenty seven Sharm el Sheikh मिस्र में, और कोप ट्वेंटी एट जो अभी हाल फिलहाल संपन्न हुआ है दुबई संयुक्त राज्य अमीरात में। अगला देखते हैं प्रमुख राष्ट्रीय सम्मेलन 2023।
छब्बीसवां राष्ट्रीय ई गवर्नेंस सम्मेलन जो हुआ है 2023, आयोजन इंदौर में, थीम था डेवलपिंग इंडिया एम्पावरिंग सिटीजनशिप। छब्बीसवां राष्ट्रीय ई गवर्नेंस सम्मेलन। जी ट्वेंटी एम्पावर शिखर सम्मेलन गांधीनगर गुजरात में, महिलाओं के नेतृत्व में विकास एक अस्थायी समावेशी और न्यायसंगत सम्मेलन के विषय था। चौथा राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव 2023 नई दिल्ली में हुआ, बेहतर कल के लिए आइडिया पूरे विश्व के लिए भारत थीम के साथ। चौदहवा एरो इंडिया 2023 बेंगलुरु में हुआ, विषय था the runway to a billion opportunity, the runway to a billion opportunity. Defence minister conclave 2023 Bengaluru में हुआ आयोजन, सम्मेलन का विषय था share prosperity through enhanced engagements in defence. UP global investment summit 2023 Lucknow में हुआ, सम्मेलन का विषय था न्यू इंडिया ग्रोथ इंजन। एक सौ आठवां भारतीय विज्ञान कांग्रेस पुणे महाराष्ट्र में हुआ, थीम था महिला सशक्तिकरण के साथ सतत विकास के लिए विज्ञान और प्रौद्योगिकी। तीसवां राष्ट्रीय बाल विज्ञान कांग्रेस की बात करते हैं तो अहमदाबाद में आयोजन हुआ है, स्वास्थ्य और भलाई के लिए पारिस्थितिकी तंत्र को समझना। सत्रहवां प्रवासी भारतीय सम्मेलन 2023 इंदौर में हुआ, मोहम्मद इरफान अली जो हैं गुयाना के राष्ट्रपति मुख्य अतिथि थे, विशेष अतिथि सूरीनाम के राष्ट्रपति चंद्रिका प्रसाद संतोखी। सम्मेलन का विषय था डायस्पोरा अमृतकाल में भारत के प्रगति के लिए विश्वसनीय भागीदार चाहिए। नेक्स्ट है छब्बीसवां राष्ट्रीय युवा महोत्सव हुबली कर्नाटक में विकसित युवा विकसित भारत थीम के साथ शुरू हुआ है। छब्बीसवां राष्ट्रीय युवा महोत्सव हुबली कर्नाटक में। सी आई आई ए जैव ऊर्जा शिखर सम्मेलन 2023 नई दिल्ली में हुआ। सम्मेलन का विषय था विषय था ऊर्जा संक्रमण एक स्थायी कल के लिए समाधान। जल संरक्षण पर प्रथम अखिल भारतीय शिखर सम्मेलन नई दिल्ली में। सम्मेलन का विषय था water vision at twenty zero forty seven, water vision at the rate of दो हज़ार सैंतालीस। भारत जल प्रभाव शिखर सम्मेलन दो हज़ार बाईस आयोजन नई दिल्ली में। एक बड़े बेसिन में छोटी नदियों को पुनरुद्धार और संरक्षण करना विषय के साथ शुरू हुआ था भारत जल प्रभाव शिखर सम्मेलन 2022। बारहवां डेफ एक्सपो 2022 आयोजन अहमदाबाद व गांधीनगर गुजरात में। मुख्य विषय था path to pride. India idea summit 2022 नई दिल्ली में हुआ। विषय था अमेरिका भारत के समृद्धि को अगले 75 वर्षों में अधिक से अधिक बढ़ाना। अखिल भारतीय राजभाषा सम्मेलन आयोजन सूरत गुजरात में, अध्यक्षता गृह मंत्री अमित शाह के द्वारा किया गया है। भारत स्वच्छ वायु शिखर सम्मेलन 2022 बेंगलुरु में, थीम था वायु प्रदूषण, जलवायु परिवर्तन आदि विषयों पर विचार विमर्श करना। सेमिकॉन इंडिया सम्मेलन 2022 बेंगलुरु में आयोजन हुआ। वैश्विक सेमीकंडक्टर सप्लाई चेन में भारत को प्रमुख भागीदारों में से एक के रूप में स्थापित करना, यह था प्रमुख राष्ट्रीय सम्मेलन। अब आइए देखते हैं वर्ष 2022-23 के विभिन्न ऑपरेशन। सबसे पहले देखते हैं ऑपरेशन अजय।
ऑपरेशन अजय भारत सरकार द्वारा इजराइल हमास युद्ध के दौरान इजराइल से भारतीयों को वापस लाने के लिए चलाया गया था operation Ajay. Operation iron swords Israel ने हमास के खिलाफ जारी लड़ाई का कोड नाम दिया था, इजराइल ने कोड दिया था ऑपरेशन आयरन स्वार्ड्स। ऑपरेशन सजग भारतीय तटरक्षक बल द्वारा तटीय सुरक्षा को बढ़ावा वाले सभी हितकारों को शामिल करने के लिए। ऑपरेशन त्रिनेत्र टू सुरक्षा बलों, सेना और पुलिस ने जम्मू कश्मीर के पुंछ में छिपे आतंकवादियों को ढेर करने हेतु। ऑपरेशन करुणा चला था भारत सरकार यानी भारतीय नौसेना द्वारा चक्रवात मोचा से प्रभावित म्यांमार की सहायता के लिए ऑपरेशन करुणा। ऑपरेशन ध्वस्त चला था राष्ट्रीय जांच एजेंसी द्वारा संगठित अपराध और आतंकवाद को समाप्त करने के लिए। ऑपरेशन कावेरी चलाए थे भारत सरकार द्वारा युद्धग्रस्त सूडान में फंसे भारतीयों को वापस लाने के लिए भारत सरकार ने चलाया था। ऑपरेशन मर्यादा चलाया था उत्तराखंड पुलिस द्वारा राज्य में तीर्थ स्थलों एवं पर्यटक स्थलों में स्वच्छता बनाए रखने के उद्देश्य से ऑपरेशन मर्यादा। ऑपरेशन सद्भावना चला है भारतीय सेना द्वारा जम्मू कश्मीर में ग्रामीण क्षेत्रों और एलओसी के पास के क्षेत्रों में लोगों को मदद के लिए। ऑपरेशन अलर्ट सीमा सुरक्षा बल द्वारा भारत पाकिस्तान सीमा पर सुरक्षा बढ़ाने के लिए operation alert. Operation octopus NIA एवं ईडी द्वारा पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया के विरुद्ध देश में हिंसा फैलाने एवं टेरर फंडिंग के लिए छापेमारी। ऑपरेशन दोस्त भारत सरकार द्वारा भूकंप प्रभावित तुर्की और सीरिया में मदद के लिए वायुसेना को सी सेवनटीन ग्लोब मास्टर विमान लगाया गया। ऑपरेशन गरुड़ सीबीआई ने ड्रग नेटवर्क को खत्म करने के लिए। ऑपरेशन मेघचक्र सीबीआई ने चाइल्ड पोर्नोग्राफी सर्कुलेट करने वाले लोगों को पता लगाने के लिए ऑपरेशन मेघचक्र। ऑपरेशन नार्कोस की बात करते हैं तो रेलवे सुरक्षा बल द्वारा रेल के माध्यम से नशीले पदार्थों की तस्करी रोकने के लिए operation Narcos. Operation mission Amanat भारतीय रेल द्वारा यात्रियों के खोए हुए सामान की ट्रैकिंग हेतु। ऑपरेशन गंगा भारत सरकार द्वारा युद्धग्रस्त यूक्रेन में फंसे भारतीय नागरिकों और छात्रों को भारत लाने के लिए ऑपरेशन गंगा चला है। ऑपरेशन ओलिविया भारतीय तटरक्षक द्वारा ओडिशा के ओलिव रिडले कछुओं को बचाने के लिए। ऑपरेशन सतर्क रेलवे सुरक्षा बलों द्वारा ट्रेनों में अवैध तंबाकू और अवैध शराब की तस्करी रोकने के लिए। ऑपरेशन देवी शक्ति विदेश मंत्रालय द्वारा तालिबान के कब्जे वाले अफगानिस्तान में फंसे भारतीयों को निकालने के लिए ऑपरेशन देवी शक्ति चला था। ऑपरेशन उपलब्ध रेलवे सुरक्षा बल द्वारा रेलवे टिकट कालाबाजारी पर अंकुश लगाने तथा लोगों को टिकट उपलब्ध कराने हेतु। ऑपरेशन ब्लू फ्रीडम सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय द्वारा सियाचिन ग्लेशियर पर दिव्यांग लोगों को ट्रैकिंग के लिए एक अभियान। ऑपरेशन आहट रेलवे सुरक्षा बल द्वारा महिलाओं तथा बच्चों को तस्करों से बचाने के लिए। ऑपरेशन सर्द हवा सीमा सुरक्षा बल द्वारा राजस्थान के पश्चिमी अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर घने कुहासे में घुसपैठ की घटनाओं को रोकने के लिए ऑपरेशन सर्द हवा। ऑपरेशन परिवर्तन आंध्र प्रदेश सरकार द्वारा भांग की खेती एवं आपूर्ति को समाप्त करने हेतु। ऑपरेशन ग्रीन केंद्र द्वारा टमाटर, प्याज तथा आलू के अतिरिक्त जल्द नष्ट होने वाले बाईस और कृषि उत्पादों को शामिल करने हेतु ऑपरेशन ग्रीन। ऑपरेशन समुद्र सेतु नौसेना द्वारा कोविड नाइन्टीन के दौरान मालदीव में फंसे भारतीयों को वापस लाने के लिए।
नौसेना द्वारा ऑक्सीजन कंटेनरों को तीव्र गति से शिपमेंट हेतु ऑपरेशन समुद्र सेतु सेकेंड। ऑपरेशन नमस्ते भारतीय सेना द्वारा खुद को कोविड नाइन्टीन के संक्रमण संक्रमण से मुक्त रखने के लिए। ऑपरेशन वंदे भारत विदेश मंत्रालय द्वारा कोविड नाइन्टीन के दौरान विदेश में फंसे चौदह हज़ार आठ सौ भारतीय नागरिकों के घर लाने के लिए। ऑपरेशन मिशन सागर विदेश मंत्रालय द्वारा कोविड नाइन्टीन से निपटने के लिए मालदीव, मेडागास्कर, सेशल्स और कोमोरोस की खाद्य आपूर्ति हेतु ऑपरेशन गंगा चलाया गया था 26 फरवरी 2022 को। और ऑपरेशन गंगा में सफल क्रियान्वयन के लिए केंद्र सरकार ने अपने चार मंत्रियों को यूक्रेन से सटे पड़ोसियों में भेजा। किरण रिजिजू को स्लोवाकिया, हरदीप पुरी को हंगरी, बीके सिंह को पोलैंड, ज्योतिरादित्य सिंधिया को रोमानिया। गलवान घाटी झड़प हुआ था 15 से 16 जून 2020 को। बालाकोट एयर स्ट्राइक 26 फरवरी 2019, पुलवामा हमला 14 फरवरी 2019, सर्जिकल स्ट्राइक भारतीय सेना द्वारा 29 सितंबर 2016, पठानकोट हमला 2 जनवरी 2016, मुंबई हमला 26 नवंबर 2008, एयरलाइंस 814 हाईजैक त्रिभुवन हवाई अड्डा काठमांडू से उन्नीस सौ निन्यानवे में। नेक्स्ट Chapater है विभिन्न रिपोर्ट सूचकांक 2021 से 23 तक, काफ़ी इंपॉर्टेंट Chapater है और इससे प्रश्न तो पक्का ही रहता है। तो आइए देखते हैं। वैश्विक यूनिकॉर्न रैंकिंग 2023, इसमें शीर्ष देश रहा अमेरिका और भारत का स्थान रहा तीसरा। ग्लोबल रिमोट वर्क इंडेक्स 2023 सम्मिलित देश 108 में डेनमार्क शीर्ष पे रहा और भारत का स्थान रहा चौंसठवां ग्लोबल रिमोट वर्क इंडेक्स में। वैश्विक पेंशन सूचकांक 2023 जारी करता है Mercer CM institute. Mercer CM institute Netherlands शीर्ष पे रहा और भारत का स्थान पैंतालीसवां रहा। पिछले साल कितना रहा ये देखिएगा तो कन्फ्यूजन हो जाएगा। आप इस साल 2023 में कितना रैंक है भारत का, ये प्रमुख है, इंपॉर्टेंट है। ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2023 वेल्थुंगर हिल पे जर्मन संस्थान द्वारा जारी किया जाता है। बेलारूस जो है वो शीर्ष देश पे रहा है और भारत का स्थान 111वां आया है ग्लोबल हंगर इंडेक्स में। वैश्विक नवाचार सूचकांक 2023 बौद्धिक संपदा संगठन बीपो, बौद्धिक संपदा संगठन डब्ल्यू I P O द्वारा जारी किया जाता है। स्विट्जरलैंड नंबर वन पे रहा, भारत का स्थान चालीसवां रहा। वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक विश्व आर्थिक मंच के द्वारा जारी किया जाता है। वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक स्वीडन शीर्ष देश रहा, भारत का रैंक रहा सड़सठवां। वैश्विक शांति सूचकांक 2023 institute for economics and peace के द्वारा जारी किया जाता है। आइसलैंड को नंबर वन पे रखा गया है और भारत का एक सौ छब्बीसवें स्थान पे है वैश्विक शांति सूचकांक में। विश्व निवेश रिपोर्ट 2023 अंकटाड के द्वारा जारी किया जाता है। अमेरिका शीर्ष देश है, भारत का स्थान सातवां है। हेनली पासपोर्ट इंडेक्स 2023 हेनले एंड पार्टनर्स के द्वारा जारी किया जाता है। सिंगापुर को शीर्ष देश में शामिल किया गया, भारत को अस्सीवां रैंक दिया है। ग्लोबल जेंडर गैप सूचकांक 2023 विश्व आर्थिक मंच के द्वारा जारी किया जाता है। इससे पहले वैश्विक ऊर्जा संक्रमण भी विश्व आर्थिक मंच के द्वारा ही जारी किया जाता है। आइसलैंड को पहला स्थान दिया है और भारत का स्थान एक सौ है ग्लोबल जेंडर गैप में। और ग्लोबल हंगर इंडेक्स में कितना था? एक सौ ग्यारहवां था। शांति सूचकांक में एक सौ छब्बीस था और जेंडर गैप में एक सौ सत्ताईसवां था। नेक्स्ट देखते हैं वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक 2023 प्रबंध विकास संस्थान द्वारा जारी, डेनमार्क पहले स्थान पर, भारत का स्थान 40। सतत विकास रिपोर्ट 2023 सतत विकास समाधान नेटवर्क द्वारा जारी, फिनलैंड के पहला स्थान मिला है और भारत का एक सौ बारहवां। और एक सौ ग्यारहवां क्या था? तो हंगर इंडेक्स में, और 112 है सतत विकास रिपोर्ट में। अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2023 global innovation policy centre US द्वारा जारी किया जाता है। अमेरिका को पहला स्थान मिला है, भारत को बयालीसवां स्थान मिला है। नेक्स्ट देखते हैं गुड गवर्नेंस इंडेक्स 2023 चांडलर इंस्टीट्यूट द्वारा जारी किया जाता है। सिंगापुर पहला स्थान आया है और भारत का संतावनवां। नेक्स्ट देखते हैं विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2023 रिपोर्ट्स विदाउट बॉर्डर्स फ्रांस के द्वारा जारी किया गया है। नॉर्वे को पहला स्थान मिला है, भारत का स्थान एक सौ इकसठवां है विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में। लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस विश्व बैंक के द्वारा जारी किया जाता है। एक सौ उनचालीस देशों में सिंगापुर के पहला स्थान मिला है, भारत का अड़तीसवां स्थान मिला है। नेक्स्ट है वैश्विक दासता सूचकांक। वैश्विक दासता सूचकांक 2023 मानवाधिकार समूह वॉक फ्री के द्वारा जारी किया जाता है। उत्तर कोरिया को पहला स्थान मिला है। आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक द हेरिटेज फाउंडेशन के द्वारा जारी किया जाता है। सिंगापुर को पहला स्थान, भारत को एक सौ इकतीसवां आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक। ग्लोबल यूनिकॉर्न इंडेक्स 2023 हुरून द्वारा जारी किया जाता है। अमेरिका को पहला स्थान, भारत को तीसरा स्थान। विश्व खुशहाली रिपोर्ट 2023 सतत विकास समाधान नेटवर्क द्वारा जारी, फिनलैंड को सबसे खुश देश घोषित किया गया है और भारत का स्थान एक सौ छब्बीसवां। World air quality report Swiss firm I Q air द्वारा जारी किया जाता है। चाड को पहला स्थान, भारत को आठवां। वैश्विक आतंकवाद सूचकांक अर्थशास्त्र और शांति संस्थान द्वारा जारी, अफगानिस्तान का पहला स्थान, तेरहवां भारत का। अंतर्राष्ट्रीय आईपी सूचकांक 2023 यूएस चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स के द्वारा जारी, अमेरिका को पहला स्थान, भारत का बयालीसवां। Global labour resilience index CEMS corporate partner White Shield के द्वारा जारी किया जाता है। डेनमार्क को पहला स्थान, भारत का पैंसठवां। ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2023 ग्लोबल फायर पावर द्वारा जारी किया जाता है। अमेरिका को पहला स्थान, भारत का चौथा स्थान। एशिया पावर इंडेक्स 2023 लोवी इंस्टीट्यूट सिडनी के द्वारा जारी किया जाता है। अमेरिका को पहला स्थान, भारत का स्थान चौथा। जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक German Watch and climate action network के द्वारा जारी किया जाता है। डेनमार्क को पहला स्थान मिला है, भारत का आठवां मिला है। नेक्स्ट देखते हैं वैश्विक खाद्य सुरक्षा सूचकांक इकोनॉमिस्ट इम्पैक्ट लंदन के द्वारा जारी किया जाता है। फिनलैंड को पहला स्थान मिला है और भारत को अड़सठवां मिला है। ग्लोबल एविएशन सेफ्टी रैंकिंग 2022 अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन संगठन के द्वारा जारी किया जाता है। सिंगापुर को पहला स्थान और भारत को मिला है अड़तालीसवां।
नेटवर्क रेडीनेस इंडेक्स 2022 पाटुलांस इंस्टीट्यूट वाशिंगटन डीसी द्वारा जारी, अमेरिका को पहला स्थान, भारत को इकसठवां मिला है। नेक्स्ट देखते हैं ग्लोबल क्रिप्टो एडॉप्शन इंडेक्स 2022 ब्लॉकचेन विश्लेषण प्लेटफॉर्म द्वारा जारी, वियतनाम को पहला स्थान, भारत का चौथा। ग्लोबल लिबिलिटी इंडेक्स 2022 इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट के द्वारा जारी, बिना ऑस्ट्रेलिया को पहला स्थान, दिल्ली को एक सौ बारहवां। पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2022 विश्व आर्थिक मंच के द्वारा जारी, डेनमार्क को पहला स्थान, 180 जो है भारत का रैंक है। The wealth report Knight Frank के द्वारा जारी किया जाता है, अमेरिका को पहला स्थान, तीसरा भारत को। मानव विकास सूचकांक 2021 संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यूएनडीपी के द्वारा जारी, स्विट्जरलैंड को नंबर वन, एक सौ बत्तीस भारत का। वैश्विक लोकतंत्र सूचकांक 2021 में नॉर्वे पहले स्थान पर, छियालीसवां भारत के। भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के द्वारा जारी किया जाता है, डेनमार्क को पहला स्थान, पचासीवां भारत के। वैश्विक स्वास्थ्य सुरक्षा सूचकांक 2021 Johns Hopkins Center for Health Security के द्वारा जारी किया जाता है, भारत को छियासठवां, यूएसए को पहला स्थान दिया गया है। नेक्स्ट Chapater है केंद्रीय योजनाएं कार्यक्रम अभियान एक नज़र में कौन सी योजना कब शुरुआत हुई। प्रधानमंत्री जनधन योजना 28 अगस्त 2014 को, मेक इन इंडिया 25 सितंबर 2014 को शुरू हुआ, स्वच्छ भारत मिशन 2 अक्टूबर 2014 को, मिशन इंद्रधनुष योजना 15 सितंबर 2014, हृदय योजना 21 जनवरी 2015, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ 22 जनवरी 2015, प्रधानमंत्री मुद्रा योजना 8 अप्रैल 2015, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना 9 मई 2015, अटल पेंशन योजना 9 मई 2015 को शुरू हुआ, प्रधानमंत्री आवास योजना 25 जून 2015 और अमृत योजना भी 25 जून 2015 को शुरू हुआ। डिजिटल इंडिया मिशन 1 जुलाई 2015 को शुरू हुआ, स्किल इंडिया मिशन 15 जुलाई 2015, दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना 25 जुलाई 2015 को शुरू हुआ, भारत माला परियोजना 31 जुलाई 2015 को, वन रैंक वन पेंशन योजना 7 नवंबर 2015 को, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना 13 जनवरी 2016 को, स्टार्टअप इंडिया 16 जनवरी 2016 को, Shyama Prasad Mukherjee national rural mission 21 फरवरी 2016 को, सेतु भारतम परियोजना 4 मार्च 2016 को, स्टैंड अप इंडिया 5 अप्रैल 2016 को, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना 1 मई 2016 को, उड़ान योजना 27 अप्रैल 2016 को, प्रधानमंत्री वय वंदना योजना 21 जुलाई 2017 को शुरू हुआ है। आजीविका ग्रामीण एक्सप्रेस योजना ए जी ई वाई इक्कीस अगस्त 2017 को शुरू हुआ है। प्रधानमंत्री सहज बिजली घर योजना सौभाग्य 25 सितंबर 2017 को, दीनदयाल स्पर्श योजना 3 नवंबर 2017 को, भारत नेट योजना 13 नवंबर 2017 को, राष्ट्रीय पोषण मिशन 30 नवंबर 2017 को शुरू हुआ। खेलो इंडिया स्कूल गेम्स 31 जनवरी 2018 को शुरू हुआ। प्रधानमंत्री राष्ट्रीय स्वास्थ्य सुरक्षा मिशन कब शुरू हुआ? तो 1 फरवरी 2018 को। वन धन योजना 14 अप्रैल 2018 को। इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक 1 सितंबर 2018 को। पीएम आशा, पीएम आशा शुरू हुआ है 12 सितंबर 2018 को।
प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना आयुष्मान भारत 23 सितंबर 2018, प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना 15 फरवरी 2019, पीएम किसान सम्मान निधि योजना 24 फरवरी 2019, प्रधानमंत्री कर्मयोगी मानधन योजना 23 जुलाई 2019 को शुरू हुआ। जल जीवन मिशन 15 अगस्त 2019, फिट इंडिया मूवमेंट 29 अगस्त 2019, प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना 12 सितंबर 2019 को शुरू हुआ। अटल भूजल योजना 25 सितंबर 2019 को शुरू हुआ। नेक्स्ट है प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना 25 मार्च 2019, स्वामित्व योजना 24 अप्रैल 2020 को शुरू हुआ। आत्मनिर्भर भारत अभियान 12 मई 2020 को। One nation one ration card योजना 1 जून 2020 को। पीएम स्वनिधि योजना 1 जून 2020 को। गरीब कल्याण रोजगार योजना 20 जून 2020 को शुरू हुआ। नई शिक्षा नीति 2020 30 जुलाई 2020 से शुरू हुआ। नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन 15 अगस्त 2020। प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना 10 सितंबर 2020। आयुष्मान सहकार योजना 19 अक्टूबर 2020। आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना 12 नवंबर 2020 को शुरू हुआ। प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना 24 नवंबर 2020। पीएम वाणी योजना 9 सितंबर दिसंबर 2020। प्रधानमंत्री कौशल विकास 3.0 15 जनवरी 2021 को शुरू हुआ। ग्राम उजाला योजना 19 मार्च 2021। जल शक्ति अभियान कैच the rain 22 मार्च 2021 को शुरू हुआ। जय सहकार कार्यक्रम 13 अप्रैल 2021 को शुरू हुआ। पीएम युवा योजना 29 मई 2021 को शुरू हुआ। पीएम केयर फॉर चिल्ड्रन योजना 29 मई 2021 को शुरू हुआ। सैगे कार्यक्रम शुरू कब हुआ? 4 जून 2021 को। सुरक्षित हम सुरक्षित तुम अभियान 8 जून 2021 को। जान है तो जहान है, जान है तो जहान है अभियान 21 जून 2021 को। N I P U N Nipun Bharat कार्यक्रम 3 जुलाई 2021। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना 2.0 10 अगस्त 2021 से शुरू हुआ है 2.0। आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन 27 सितंबर 2021 को शुरू हुआ है। स्वच्छ भारत मिशन शहरी 2.0 1 अक्टूबर 2021 को। अगला है अमृत 2.0 1 अक्टूबर 2021। पीएम मित्रा योजना 6 अक्टूबर 2021। प्रधानमंत्री गति शक्ति योजना 13 अक्टूबर 2021 को शुरू हुआ। स्माइल योजना सामाजिक न्याय मंत्रालय के द्वारा 12 फरवरी 2022 को। सीड योजना सामाजिक न्याय मंत्रालय के द्वारा 16 फरवरी 2022 को। अवसर योजना भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण 8 अप्रैल 2022 को। स्वनिधि से समृद्धि योजना शुरू हुआ है 12 अप्रैल 2022 को। श्रेष्ठ योजना सामाजिक न्याय मंत्रालय के द्वारा 3 जून 2022 को। अग्निपथ योजना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बवाल मचा था, 14 जून 2022 को शुरू हुआ। प्रधानमंत्री आदि आदर्श ग्राम योजना 14 जून 2022। रैंप योजना 30 जून 2022। पीएम श्री योजना 5 सितंबर 2022। युवा 2.0 शिक्षा मंत्रालय 2 अक्टूबर 2022। टेली मानस 10 अक्टूबर 2022। मिशन लाइफ पीएम द्वारा केवड़िया गुजरात से 20 अक्टूबर 2022 को शुरू हुआ। डिजिटल शक्ति 4.0 राष्ट्रीय महिला आयोग द्वारा 16 नवंबर 2022। अमृत भारत स्टेशन योजना रेल मंत्रालय के द्वारा 27 सितंबर 2022। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना 11 जनवरी 2023 को शुरू हुआ।
आरोग्य मैत्री जो है वो शुरू हुआ 13 जनवरी 2023 और पीएम विश्वकर्मा योजना जो शुरू हुआ वो कब हुआ है? तो 17 सितंबर 2023 को शुरू हुआ। नेक्स्ट देखते हैं राज्य सरकार की योजनाएं 2023 में कौन कौन से राज्य कौन कौन सी योजना चला रहे हैं। उत्तर प्रदेश चला रहा है नंद बाबा दुग्ध मिशन योजना, पंचामृत योजना, मातृभूमि योजना, बाल श्रमिक विद्या योजना। ये चार योजना उत्तर प्रदेश में चल रहा है। नंद बाबा दुग्ध मिशन, पंचामृत योजना, मातृभूमि योजना, बाल श्रमिक विद्या योजना। मध्य प्रदेश राज्य सरकार चला रहा है लाडली बहना योजना, लाडली लक्ष्मी योजना 2.0, मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना, सीएम आवासीय भूमि अधिकार योजना, मुख्यमंत्री बाल आशीर्वाद योजना। ये मध्य प्रदेश राज्य सरकार चला रहा है। छत्तीसगढ़ की अगर हम बात करते हैं तो मुख्यमंत्री मितान योजना, मुख्यमंत्री महतारी न्याय रथ योजना, ग्रामीण आवास न्याय योजना, कौशल्या मातृत्व योजना चला रहा है छत्तीसगढ़। पश्चिम बंगाल की बात करें तो परम शिक्षालय परियोजना, अम्मा की रसोई योजना चला रहा है। उड़ीसा की बात करें तो घर पर पोषण योजना, आशीर्वाद योजना चला रहा है। कर्नाटक चला रहा है गृह लक्ष्मी योजना और जन सेवक योजना चला रहा है। गुजरात राज्य की बात करें तो वतन प्रेम योजना और गो ग्रीन योजना चला रहा है गुजरात राज्य। अबुआ आवास योजना और सहाय योजना चला रहा है झारखंड राज्य सरकार के द्वारा। केरल चला रहा है एक पंचायत एक खेल मैदान योजना। तमिलनाडु की बात करें तब पुतुमई पेन योजना, सुवास योजना और मिंदम मंचपई योजना चला रहा है तमिलनाडु सरकार। अरुणाचल प्रदेश चला रहा है आत्मनिर्भर कृषि बागवानी योजना। तेलंगाना सरकार चला रहा है आसरा पेंशन योजना और नेथना बीमा योजना तेलंगाना सरकार द्वारा चलाया जा रहा है। अगर हम राजस्थान की बात करें तो महिला निधि योजना, इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना, चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना, बैक टू वर्क योजना, मुख्यमंत्री अनुप्रति कोचिंग योजना, ये सभी चला रहा है कौन? तो राजस्थान। महाराष्ट्र में काफ़ी इंपॉर्टेंट एक योजना चल रहा है जिभला योजना। हरियाणा में चल रहा है चिराग योजना, चारा बिजाई योजना, ई अधिगम योजना, मातृशक्ति उद्यमिता योजना, खेल नर्सरी योजना, एक ब्लॉक एक उत्पाद योजना, ये सभी हरियाणा राज्य सरकार के द्वारा चलाया जा रहा है। दिल्ली की बात करें तो श्रमिक मित्र योजना, श्रमिक मित्र योजना दिल्ली सरकार चला रहा है। आंध्र प्रदेश में family doctor project, Y S R यंत्र सेवा योजना। उत्तराखंड में उदयमान खिलाड़ी उन्नयन योजना, हिम प्रहरी योजना, दूध मूल्य प्रोत्साहन योजना, घसियारी कल्याण योजना, ये सभी योजना उत्तराखंड राज्य सरकार द्वारा चलाया जा रहा है। जम्मू कश्मीर राज्य सरकार के द्वारा प्रवास योजना चलाया जा रहा है। हिमाचल प्रदेश के द्वारा नारी को नमन योजना, लद्दाख के द्वारा कुंस्योम योजना, असम सरकार के द्वारा विद्यारथ स्कूल ऑन व्हील्स योजना चलाया जा रहा है, स्वनिर्भर नारी योजना चलाया जा रहा है, अरुणोदय 2.0 योजना चलाया जा रहा है। बिहार के द्वारा दो काफ़ी इंपॉर्टेंट, हर घर गंगा जल योजना और मुख्यमंत्री महिला उद्यमी योजना चलाया जा रहा है। पंजाब सरकार के द्वारा लोक मिलनी योजना, स्कूल ऑफ एमिनेंस प्रोजेक्ट चलाया जा रहा है पंजाब के द्वारा। त्रिपुरा राज्य सरकार के द्वारा अर्न विथ लर्न स्कीम और सीएम चा श्रमिक कल्याण प्रकल्प योजना चलाया जा रहा है त्रिपुरा राज्य सरकार के द्वारा। अब आइए देखते हैं आर्थिक परिदृश्य।
आर्थिक परिदृश्य को वन लाइनर देखते हैं कि देश का विदेशी मुद्रा भंडार जो है पाँच सौ नब्बे दशमलव सात आठ तीन अरब डॉलर पहुंच गया है, पाँच सौ नब्बे दशमलव सात आठ तीन अरब डॉलर। स्वीडन की साब भारत की रक्षा परियोजना में हंड्रेड परसेंट एफ डी I हासिल करने वाली पहली विदेशी कंपनी बन गई है। भारत की जीडीपी ने चार ट्रिलियन डॉलर का आंकड़ा पार कर लिया है। अक्टूबर में भारत का निर्यात छः दशमलव दो एक परसेंट बढ़कर पैंतीस दशमलव पाँच सात बिलियन डॉलर हुआ है। भारतीय रिजर्व बैंक को change maker of the year पुरस्कार दिया गया है भारतीय रिजर्व बैंक को। देश के वर्क फोर्स में महिलाओं की हिस्सेदारी दो हज़ार बाईस तेईस में सैंतीस परसेंट हुई। गूगल ने भारत में ऑनलाइन वित्तीय धोखाधड़ी से लड़ने के लिए डीजी कवच प्रोग्राम लॉन्च किया है। नेक्स्ट है, केंद्र सरकार ने प्रमुख उर्वरकों पर बाईस हज़ार तीन सौ तीन करोड़ रुपए की सब्सिडी को मंजूरी दी है। आईडीएफसी को आईडीएफसी फर्स्ट बैंक के साथ विलय के लिए सीसीआई ने मंजूरी दी है। सरकार ने केंद्र सरकार के कर्मचारियों और पेंशन भोगियों के लिए महंगाई भत्ता का चार परसेंट से बढ़ाकर बयालीस परसेंट से छियालीस परसेंट कर दिया गया है। सरकार ने इरकॉन इंटरनेशनल और राइट्स को नवरत्न का दर्जा दिया है। इंडियन बैंक ने इंडियन बैंक ने वित्तीय समावेशन सेवाओं को बढ़ावा देने के लिए आईबी साथी पहल शुरू की है। एप्पल भारत की सबसे बड़ी स्मार्टफोन निर्यातक कंपनी बनी। एसबीआई ने national first transit card launch किया है। आरबीआई ने बंधन बैंक को नागरिक पेंशन वितरण के लिए अधिकृत किया है। राष्ट्रीय केमिकल्स एंड फर्टिलाइजर्स को मिला नवरत्न कंपनी का दर्जा, राष्ट्रीय केमिकल्स एंड फर्टिलाइजर्स को। अगस्त में खुदरा महंगाई एक दशमलव चार चार परसेंट से घटकर छः दशमलव आठ तीन परसेंट हो गई। आरबीआई ने ऑफलाइन भुगतान लेन देन की ऊपरी सीमा दो सौ से पाँच सौ रुपया कर दी है। जनधन खातों की संख्या पचास करोड़ की आंकड़ा पार कर गई है। आरबीआई द्वारा दावा न की गई राशि को ट्रैक करने के लिए उद्गम पोर्टल लॉन्च किया गया है। भारत ने यूएई को स्थानीय मुद्रा से कच्चे तेल का पहला भुगतान किया है। एयरटेल पेमेंट्स बैंक ने भारत का पहला eco friendly debit card launch किया है। AU small finance bank twenty four into seven video banking सेवा प्रदान करने वाला भारत का पहला बैंक बना। एचडीएफसी बैंक विश्व का चौथा सबसे मूल्यवान बैंक बना। सरकार ने वित्त वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस के लिए ईपीएफ खाते के लिए आठ दशमलव एक पाँच परसेंट ब्याज दर की घोषणा की है। भारत में पिछले पाँच सालों में तेरह दशमलव पाँच करोड़ लोग गरीबी से बाहर हुए हैं। रेजर पे ने मलेशिया में पहला अंतर्राष्ट्रीय भुगतान गेटवे लॉन्च किया है। ओएनजीसी अपना रिश्वत विरोधी प्रबंधन प्रणाली सर्टिफिकेट प्राप्त करने वाला भारत का पहला पीएसयू है। गेल ने प्राधिकृत आर्थिक संचालक टी थ्री का दर्जा हासिल किया है। गेल ने प्राधिकृत आर्थिक संचालक टी थ्री का दर्जा हासिल किया है। नेक्स्ट बात करते हैं, फेडरल बैंक ने I am Adyar Adyar is me अभियान शुरू किया है। आरबीआई ने बैंकों के लिए 100 दिन में 100 भुगतान अभियान की घोषणा की है। अगला है, मराठा सहकारी बैंक का कॉस्मोस सहकारी बैंक में विलय हुआ है। 2014 के बाद भारत की रक्षा निर्यात 23 गुना बढ़ा है। मई 2023 में भारत की कुल निर्यात साठ दशमलव दो नौ बिलियन अमेरिकी डॉलर रहा, साठ दशमलव दो नौ बिलियन अमेरिकी डॉलर। भारत का एफ वाई ट्वेंटी थ्री के लिए राजकोषीय घाटा जीडीपी का छः दशमलव चार परसेंट रहा। पटना सीबीडीसी का उपयोग करने वाला पहला नगर निगम है सीबीडीटी। ग्रीन शिपिंग को बढ़ावा देने के लिए केंद्र को तीस परसेंट वित्तीय सहायता चाहिए। क्लीन नोट पॉलिसी के तहत दो हज़ार रुपये के नोट को वापसी हो रही है। वित्त मंत्रालय ने विवाद से विश्वास योजना की शुरुआत की है। रेल विकास निगम लिमिटेड आरबीएनएल को नवरत्न श्रेणी की दर्जा, भारतीय सौर ऊर्जा निगम को मिनी रत्न श्रेणी वन का दर्जा मिला है। रूस भारत का सबसे बड़ा तेल आपूर्तिकर्ता बना हुआ है। अमेरिका भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार बना, दूसरा चीन। मिस्र ब्रिक्स समूह के नए डेवलपमेंट बैंक का सदस्य बना। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ने कर्मचारियों को भविष्य निधि पर ब्याज दर बढ़ाकर आठ दशमलव एक पाँच परसेंट कर दिया है। आईसीआईसीआई लोम्बार्ड ने देश की पहली कैशलेस एनीवेयर सुविधा पेश की है। केंद्र सरकार ने कर्मचारियों को महंगाई भत्ते में चार परसेंट की वृद्धि की है। इरडा को आरबीआई में से इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंस कंपनी का दर्जा मिला है। मई में भारत की बेरोजगारी दर गिरकर सात दशमलव सात परसेंट हो गई है। मोबी कीवी यूपीआई पर क्रेडिट कार्ड के सपोर्ट करने वाला पहला ऐप बना। वैश्विक दूध उत्पादन में चौबीस परसेंट योगदान के साथ भारत पहले स्थान पर है। यूरो को मुद्रा के रूप में अपनाने वाला बीसवां देश कौन है? तो वो है क्रोएशिया। एप्पल को पीछे छोड़ अमेजॉन दुनिया का सबसे मूल्यवान ब्रांड बना। अमेरिका ने छापा दो महिलाओं जेनेट येलेन और अमेरिकी वित्त मंत्री तथा मैरिलिन मिलरेवा कोषाध्यक्ष के हस्ताक्षर वाला पहला नोट। जेनेट येलेन कौन है? अमेरिकी वित्त मंत्री तथा मैरिलिन मिलरेवा है कोषाध्यक्ष। हुरुन ग्लोबल 500 कंपनियों की सूची में भारत पांचवें स्थान पर है। सोने की एक समान कीमत शुरू करने वाला केरल पहला राज्य बना। आइए कुछ जीडीपी के वृद्धि दर देख लेते हैं। मूडीज रेटिंग एजेंसी दो हज़ार बाईस तेईस में आठ दशमलव आठ परसेंट, तेईस चौबीस में छः दशमलव सात परसेंट दिया है। क्रिसिल एजेंसी सेवन पॉइंट जीरो परसेंट और छः परसेंट। इन फिंच रेटिंग एजेंसी दो हज़ार बाईस तेईस में आठ दशमलव पाँच परसेंट, दो हज़ार तेईस चौबीस में छः दशमलव दो percent. India rating and research R A सात से सात दशमलव दो परसेंट, छः दशमलव दो परसेंट दिया। इक्रा रेटिंग एजेंसी सात दशमलव दो परसेंट, आठ दशमलव पाँच परसेंट। I am F अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष दो हज़ार बाईस तेईस का दिया है जीडीपी वृद्धि दर छः दशमलव एक परसेंट और दो हज़ार तेईस चौबीस में छः दशमलव तीन परसेंट। विश्व बैंक दिया है छः दशमलव नौ परसेंट दो हज़ार बाईस तेईस के लिए, छः दशमलव तीन परसेंट दिया है दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए। राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय N S O seven दशमलव जीरो परसेंट दिया है और आठ दशमलव सात परसेंट। संयुक्त राष्ट्र दिया है पाँच दशमलव आठ परसेंट और छः दशमलव सात परसेंट।
अगला जो चैप्टर है वो है विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी का। पहला वन लाइनर है विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी का। आईआईटी रोपड़ के शोधकर्ताओं ने सतलज में एक दुर्लभ धातु की खोज की है। भारत सरकार ने 2024 तक सेमीकंडक्टर रिसर्च सेंटर की स्थापना का लक्ष्य रखा है। हैंसन रोबोटिक्स कंपनी डिक्टाडोर ने मीका नामक दुनिया के पहले एआई ह्यूमन लाइक रोबोट के सीईओ नियुक्त किया है मीका। भारत ने ग्रेन रोबोटिक्स द्वारा ग्रेन रोबोटिक्स द्वारा विश्व के पहले एआई संचालित एंटी ड्रोन सिस्टम इंद्रजाल का अनावरण किया। आईआईटी कानपुर ने कृत्रिम वर्षा के लिए एक परीक्षण उड़ान का आयोजन किया। मध्य प्रदेश सरकार ने संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष के सहयोग से जस्ट आस्क नामक एआई संचालित चैटबॉट पेश किया। भारत की पहली triple P model Atal tinkering lab का ओप्पो इंडिया द्वारा केरल के त्रिशूर में स्थापित किया गया। गूगल की कंपनी अल्फाबेट ने एआई संचालित चैटबॉट बॉट चैटबॉट पेश किया। जीएसआई ने उड़ीसा में भारत के सबसे बड़ा प्राकृतिक आर्क खोजा। ट्विटर ने नए लोगो एक्स का अनावरण किया। चीन ने विश्व का पहला मीथेन ईंधन वाला अंतरिक्ष रॉकेट लॉन्च किया। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कोच्चि में इंटीग्रेटेड सिमुलेटर कॉम्प्लेक्स ध्रुव का उद्घाटन किया। आईआईटी मद्रास के शोधकर्ताओं ने कैंसर पैदा करने वाले ट्यूमर का पता लगाने के लिए कम्युनिकेशन टूल जीबीएम ड्राइवर विकसित किया है। आईसीएमआर ने आई ड्रोन पहल के तहत ब्लड बैंक डिलीवरी का परीक्षण किया। सी डैक पुणे में स्थापित भारत का एआई सुपर कंप्यूटर ऐरावत को शीर्ष 500 वैश्विक सुपर कंप्यूटर की सूची में पचहत्तरवें स्थान पर रखा गया है। नाटो द्वारा साइबर सुरक्षा अभ्यास लॉक्ड सील 2023 तेलिन एस्टोनिया में आयोजित। नागपुर में निजी अंतरिक्ष वाहन कंपनी स्काईरूट एरोस्पेस ने उन्नत पूर्ण three D printed Dhawan second cryogenic engine का परीक्षण किया। देश में पहली बार पंजाब एवं हरियाणा कोर्ट ने हत्या के केस में चैट जीपीटी की मदद से जमानत पर फैसला सुनाया। आईआईटी मद्रास के शोधकर्ताओं ने दूध में मिलावट का पता लगाने के लिए पॉकेट फ्रेंडली डिवाइस विकसित किया। एशिया के सबसे बड़े चार metre international liquid mirror telescope को उत्तराखंड के देवस्थल में लॉन्च किया गया। भारतीय वायुसेना ने स्वदेशी डेटा लिंक संचार वायुलिंक विकसित किया। हाल ही में गूगल ने एआई चैटबॉट बॉर्ड पेश किया। दुनिया के पहले इंट्रानेजल कोविड 19 वैक्सीन इनकोवैक को भारत बायोटेक इंटरनेशनल लिमिटेड ने विकसित किया है। आईजी ड्रोन्स ने भारत का पहला 5G सक्षम ड्रोन स्काईबॉक विकसित किया है। भारतीय ईजीजेट और विमान इंजन निर्माता रोल्स रॉय ने हाइड्रोजन संचालित विश्व के पहले विमान इंजन का सफल परीक्षण किया है। नेक्स्ट है आईआईटी मद्रास मद्रास ने समुद्र की लहरों से बिजली बनाने के लिए सिंधुजा नामक ओशियन वेव एनर्जी कन्वर्टर विकसित किया है, सिंधुजा।
थ्री डी प्रिंटेड इंजन बनाने हेतु भारत की पहली रॉकेट सुविधा चेन्नई में लॉन्च। अरुणाचल प्रदेश में स्थित 600 मेगावाट का कामेंग हाइड्रो पावर स्टेशन को पीएम मोदी ने राष्ट्र को समर्पित किया। ग्रीन पोर्ट एंड शिपिंग के लिए भारत का पहला नेशनल एक्सीलेंस सेंटर राष्ट्रीय उत्कृष्टता केंद्र को मुंबई में लॉन्च किया गया। नेटवर्क रेडीनेस इंडेक्स 2022 में भारत को इकसठवां स्थान मिला। कोचिन शिपयार्ड वाराणसी में पहले हाइड्रोजन सेल कैटामारन पोत को निर्माण करेगा। मध्य प्रदेश के उज्जैन में पहली वैदिक घड़ी का निर्माण कार्य शुरू हुआ। अडानी ग्रीन द्वारा विश्व के सबसे बड़े 600 मेगावाट का पवन सौर हाइब्रिड पावर प्लांट का निर्माण राजस्थान में किया जा रहा है। भारत की पहली लिथियम आयन सेल फैक्ट्री का उद्घाटन आंध्र प्रदेश के तिरुपति में किया गया। नीति आयोग और विश्व स्वास्थ्य विश्व संसाधन संस्थान ने भारत का पहला राष्ट्रीय electric freight platform e fast India launch किया। हाल ही में ब्लू एनर्जी मोटर्स द्वारा भारत का पहला तरल प्राकृतिक गैस एलएनजी ईंधन वाला ग्रीन ट्रक पुणे के चाकन में लॉन्च किया। दुनिया की पहली हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन जर्मनी में शुरू हुई। शोधकर्ताओं ने हैदराबाद में थ्री प्रिंटेड कृत्रिम कॉर्निया को विकसित किया है, जिसे भारत में पहली बार खरगोश की आंख में रखा गया। केरल अपनी इंटरनेट सेवा वाला देश का पहला राज्य बन गया। भारत का पहला यात्री ड्रोन वरुणा, पहला यात्री ड्रोन वरुणा का अनावरण पीएम मोदी ने किया। ओला इलेक्ट्रिक ने भारत का पहला स्वदेश निर्मित लिथियम आयन सेल एनएमसी इक्कीस सौ सत्तर का अनावरण किया। आईआईटी कानपुर के वैज्ञानिकों ने कृत्रिम हृदय तैयार किया है। आईआईटी कानपुर के वैज्ञानिकों ने। इंडिगो स्वदेशी नेविगेशन सिस्टम गगन का उपयोग करने वाला पहली एयरलाइन बना। इंडिगो स्वदेशी नेविगेशन सिस्टम गगन का उपयोग करने वाला पहली एयरलाइन बनी। पश्चिम मध्य रेलवे डब्ल्यूसीआर द्वारा बैटरी संचालित ड्यूअल मोड लोकोमोटिव नवदूत विकसित किया गया। जैविक अपशिष्ट संचालित भारत के पहले ईवी चार्जिंग स्टेशन का उद्घाटन महाराष्ट्र के मुंबई में किया गया। भारत के पहले पोर्टेबल सौर रूफटॉप सिस्टम का उद्घाटन गांधीनगर गुजरात में स्वामी नारायण अक्षरधाम मंदिर परिसर में किया गया। भारत की सबसे बड़ी फ्लोटिंग सौर ऊर्जा परियोजना का उद्घाटन तमिलनाडु के थूथुकुडी में किया गया। भारत का पहला ग्राफीन इनोवेशन सेंटर कहाँ? केरल में स्थापित किया गया। परम पोरुल सुपर कंप्यूटर को आईआईटी तिरुचिरापल्ली में स्थापित किया गया। अगला चैप्टर है रक्षा एवं प्रतिरक्षा परिदृश्य। आइए देखते हैं उसके पहले वन लाइनर। भारतीय वायुसेना को सूर्य किरण एरोबेटिक्स टीम ने 19 नवंबर को क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 फाइनल से पहले एयर शो से दर्शकों को मंत्रमुग्ध किया। भारत ने प्रलय सामरिक बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण। भारतीय नौसेना की चौथी पनडुब्बी रोधी युद्धक विमान अमीनी को कट्टुपल्ली में सफलतापूर्वक लॉन्च किया। भारतीय नौसेना की चौथी पनडुब्बी रोधी युद्धक विमान अमीनी को। अमेरिकी सेना के बी ट्वेंटी वन रेडार ने अपनी पहली उड़ान भरी। प्रोजेक्ट पंद्रह बी के तहत विध्वंसक जहाज इम्फाल को Mazagon dock ship builders limited Mumbai द्वारा भारतीय नौसेना को सौंप दिया गया। उधमपुर सैन्य स्टेशन को बेस्ट ग्रीन मिलिट्री स्टेशन पुरस्कार दिया गया उदयपुर सैन्य उधमपुर सैन्य स्टेशन को।
आठ अक्टूबर को वायुसेना ने अपना इक्यावनवां स्थापना दिवस मनाया। नेक्स्ट है, सोलह अक्टूबर को राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड ने अपना एक सौ उनचालीसवां स्थापना दिवस मनाया। ईरान ने नूर थ्री सैन्य इमेजिंग उपग्रह आईआरजीसी को ऑर्बिट में लॉन्च किया। भारतीय तटरक्षक बल ने तटीय सुरक्षा डील ऑपरेशन सजग का आयोजन किया। ऑपरेशन सजग का भारतीय तटरक्षक बल ने आयोजन किया। भारत ने लद्दाख के न्योमा में दुनिया के सबसे ऊंचे लड़ाकू हवाई क्षेत्र का निर्माण किया, लद्दाख के न्योमा में। C two hundred ninety five transport aircraft पहली बार भारतीय वायुसेना में शामिल हुआ। वायुसेना ने पहली बार मिस्र के अभ्यास ब्राइट स्टार 23 में भाग लिया, ब्राइट स्टार 23 में। सी यू एस ए टी के शोधकर्ताओं ने ए पी जे अब्दुल कलाम के नाम पर नई समुद्री टार्डिग्रेड प्रजाति का नाम रखा, नई समुद्री टार्डिग्रेड प्रजाति का नाम रखा। उत्तर कोरिया के वानसोंग 18 बैलिस्टिक मिसाइल का परीक्षण किया। उत्तर कोरिया ने वानसोंग 18 बैलिस्टिक मिसाइल का परीक्षण किया। नेक्स्ट है, सशस्त्र बलों की परिचालन क्षमताओं को बढ़ाने के लिए रक्षा अधिग्रहण परिषद डीएसी ने अठारह सौ अठहत्तर सौ करोड़ रुपए के प्रस्तावों को मंजूरी दी। भारतीय वायुसेना में चार हेरॉन मार्क टू ड्रोन शामिल किए गए। भारतीय वायुसेना में चार हेरॉन मार्क टू ड्रोन शामिल किए गए। भारतीय वायुसेना ने इजराइल से स्पाइक मिसाइलें प्राप्त की। कहाँ से? इजराइल से स्पाइक मिसाइलें। आईआईटी कानपुर ने कॉमिकेज ड्रोन का स्वदेशी संस्करण विकसित किया है। सेशल्स में संयुक्त समुद्री बल द्वारा आयोजित ऑपरेशन सदर्न रेडीनेस 2023 में आईएनएस सुनयना ने भाग लिया। भारत ने वियतनाम को मिसाइल कॉर्वेट आईएनएस किरपान उपहार में दिया। भारतीय नौसेना का चौथा युद्धपोत संशोधक चेन्नई के कट्टापुल्ली में लॉन्च। डीआरडीओ द्वारा अग्नि प्राइम बैलिस्टिक मिसाइल का परीक्षण किया गया। भारत के लिए पहले एयरबस सी टू हंड्रेड नाइन्टी फाइव ने अपनी पहली उड़ान भरी। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने आठ कीर्ति चक्र एवं उन्नीस शौर्य चक्र सहित सैंतीस वीरता पुरस्कार प्रदान किया। आठ कीर्ति चक्र और उन्नीस शौर्य चक्र। वायुसेना का मिग 21 राजस्थान के हनुमानगढ़ के पास दुर्घटनाग्रस्त हुआ। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने चंडीगढ़ में भारतीय वायुसेना विरासत केंद्र का उद्घाटन किया। भारतीय सेना ने पांच महिला अधिकारियों को अपनी आर्टिलरी रेजिमेंट में शामिल किया। भारतीय वायुसेना की पहली महिला पायलट शिवांगी सिंह फ्रांस में होने वाले बहुराष्ट्रीय अभ्यास ओरियन में हिस्सा लेगी। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने 8 अप्रैल को असम के तेजपुर वायु स्टेशन पर सुखोई 30 एमकेआई लड़ाकू विमान में ऐतिहासिक उड़ान भरी। भारत डायनेमिक्स बीडीएल ने अपनी नवीनतम तीसरी पीढ़ी के man portable anti tank guided missile Amogha third का सफल परीक्षण किया। बांग्लादेश ने अपना पहला पनडुब्बी base BNS Sheikh Hasina BNS Sheikh Hasina शुरू किया। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने आईएनएस द्रोणाचार्य को प्रेसिडेंट्स कलर से सम्मानित किया। एयर इंडिया ने एयरबस बोइंग के साथ 470 विमानों का सौदा किया है। भारत का पहला हाइब्रिड रॉकेट चेंगलपट्टू तमिलनाडु में लॉन्च हुआ। इसरो ने अपने सबसे छोटा rocket S S L V D two को अंतरिक्ष में लॉन्च किया।
अगला है, केंद्र सरकार के घोषणा अनुसार Indo Russian Rifles Limited Uttar Pradesh में A K two hundred three assault rifle बनाएगी। केंद्र सरकार के घोषणा अनुसार Indo Russian Rifles Limited A K दो सौ तीन असॉल्ट राइफल बनाएगी। रक्षा संपदा महानिदेशक डी जी डी ने ए आई आधारित चेंज डिटेक्शन सॉफ्टवेयर विकसित किया है। इजरायल की नौसेना ने क्रूज मिसाइल के खिलाफ लंबी दूरी के इंटरसेप्टर मिसाइल का सफल परीक्षण किया है। पांचवी स्कॉर्पियन श्रेणी की पनडुब्बी I N S Vagir नौसेना में शामिल हुआ। उत्तर कोरिया ने वॉनसोंग 17 का सफल परीक्षण किया। ईरान ने ठोस ईंधन वाले रॉकेट घैम हंड्रेड का सफल परीक्षण किया। भारत, तंजानिया और मोजाम्बिक देश के नौसेनाओं ने प्रथम त्रिपक्षीय अभ्यास में भाग लिया। इसमें भारतीय जहाज I N S Tarkash ने भाग लिया। अगला है, डीआरडीओ ने उड़ीसा तट के अब्दुल कलाम द्वीप से परमाणु सक्षम बैलिस्टिक मिसाइल अग्नि प्राइम का तीसरा सफल परीक्षण किया। I N S Tarkash ने दक्षिण अफ्रीका में इब्समार अभ्यास में भाग लिया। भारतीय नौसेना के जहाज सुनैना ने सेशल्स में संयुक्त समुद्री बल के पहले अभ्यास में भाग लिया। उत्तर कोरिया ने खुद को परमाणु संपन्न देश घोषित किया। बांग्लादेश ने चीन से छत्तीस F seven B G I विमान आयात किए। बांग्लादेश ने किससे? चीन से। भारत रूस से सिक्स टी यू एक सौ साठ लंबी दूरी के बमवर्षक खरीदेगा। डीआरडीओ और सेना ने स्वदेशी V L S R S A missile का टेस्ट किया। कोचिन शिपयार्ड द्वारा निर्मित भारत का पहला स्वदेशी विमान वाहक युद्धपोत I N S Vikrant को नौसेना में शामिल किया गया। अगला है, टाटा कंपनी ने भारतीय सेना के लिए स्वदेशी बख्तरबंद वाहन बनाई जिसका नाम quick reaction fighting vehicles medium Q R F V Q R F V है। Advance light helicopter M K third तटरक्षक बेड़े में शामिल हुआ। भारत ने पृथ्वी टू बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया। मझगांव डॉक द्वारा निर्मित युद्धपोत तारागिरी को जलावतरण किया गया। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड द्वारा निर्मित हल्का लड़ाकू हेलीकॉप्टर प्रचंड को वायु में सेना में शामिल किया गया। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी। अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी के पहला वन लाइनर है कि इक्कीस अक्टूबर को इसरो ने श्रीहरिकोटा स्थित सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से गगनयान के crew model T V D one को Baahubali rocket G S L V mark third द्वारा सफलतापूर्वक लॉन्च के बाद बंगाल की खाड़ी में लैंड कराया गया टी वी डी वन को। नासा पार्कर सोलर प्रोब सबसे तेज मानव निर्मित वस्तु बन गया। भारत ने 2040 तक चंद्रमा पर अंतरिक्ष यात्री भेजने का लक्ष्य रखा है। नासा ने ओसिरिस रेक्स मिशन के जरिए क्षुद्र ग्रह बेन्नू का नमूना पृथ्वी पर भेजा है। क्षुद्र ग्रह बेन्नू। इसरो ने सूर्य अध्ययन के लिए अपने पहले सूर्य मिशन आदित्य एल वन को श्रीहरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से P S L V C fifty seven द्वारा लॉन्च किया गया है। चंद्रयान थ्री के प्रज्ञान रोवर ने चांद पर सल्फर की मौजूदगी की पुष्टि की है। किसकी? सल्फर की मौजूदगी की। जापान ने मून स्नाइपर को एच सेकेंड ए रॉकेट पर लॉन्च किया। तेईस अगस्त 2023 को शाम को छः बज के चार बजे चंद्रयान थ्री के सफल लैंडिंग के साथ भारत चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर उतरने वाला पहला देश बन गया है।
10 अगस्त 2023 को वोस्तोचनी कॉस्मोड्रोम से सोयूज 2.1 बी रॉकेट से भेजा गया रूस के लूना 25 अंतरिक्ष यान चंद्रमा से टकराकर क्रैश हो गया। चंद्रयान थ्री के लैंडिंग के जगह को अब शिव शक्ति के नाम से तथा जहां इम्पैक्ट पदचिन्ह हुआ उसे तिरंगा पॉइंट कहा जाएगा। इसरो द्वारा श्रीहरिकोटा से P S L V three C fifty six rocket पर सात सिंगापुर उपग्रहों को लॉन्च किया गया। स्पेस एक्स ने सबसे बड़ा निजी संचार उपग्रह जुपिटर थ्री लॉन्च किया है। निजी संचार उपग्रह जुपिटर थ्री लॉन्च किया है। अगला है सूर्य के अध्ययन के लिए इसरो द्वारा आदित्य एल वन मिशन को सितंबर में लॉन्च किया जाएगा, यानी किया जा चुका है। दुनिया का पहला थ्री डी रॉकेट आंध्र प्रदेश के हरिकोटा से लॉन्च होगा। वर्जिन गैलेक्टिक ने अंतरिक्ष में पहला मानव युक्त मिशन पूरा किया। 14 जुलाई 2023 को भारत का तीसरा मून मिशन चंद्रयान थ्री को L V M three M four rocket से श्रीहरिकोटा से इसरो द्वारा सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया था। चीन ने कोयले से संचालित दुनिया का पहला रॉकेट लॉन्च किया। एक्सपोसैट भारत का पहला ध्रुवीय मिशन है। एक्सपोसैट चंद्र अन्वेषण के लिए नासा के आर्टेमिस समझौते में शामिल हुआ। चीन ने पहला नागरिक अंतरिक्ष यात्री गुई हाई चो को गुई हाई चाजो चाओ को अंतरिक्ष में भेजा। गुई हाई चाओ को। स्पेस एक्स ने सऊदी अंतरिक्ष यात्रियों को निजी फ्लाइट से स्पेस स्टेशन भेजा। इसरो ने अपने P S L V C fifty five TeLEOS two mission को सफलतापूर्वक लॉन्च किया, जिसमें सिंगापुर निर्मित दो उपग्रह अंतरिक्ष में भेजे गए। स्पेस एक्स का स्टारशिप दुनिया का सबसे बड़ा रॉकेट टेक्सास के ब्राउन्सविले के पास अंतरिक्ष में पहली परीक्षण के दौरान फटा। चीन ने फेंगयुन थ्री उपग्रह लॉन्च किया है। फेंगयुन थ्री। केन्या ने operational earth observation satellite Taifa one launch किया है। ताइफा वन किसने? केन्या ने। नासा ने चंद्रमा पर अपने मानव अंतरिक्ष यान मिशन आर्टेमिस टू के लिए चार अंतरिक्ष यात्रियों की एक टीम की घोषणा की है। इसरो ने पुनः प्रयोज्य लॉन्च वाहन स्वायत्तता landing mission R L V L E X का सफलतापूर्वक संचालन किया। अगला है शनि सौरमंडल का सर्वाधिक उपग्रह 145 वाला ग्रह बन गया है। इसरो ने आंध्र प्रदेश से सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से 36 उपग्रहों के साथ भारत के सबसे बड़े launch vehicle mark third L V M three rocket one web India two mission को सफलतापूर्वक लॉन्च किया। इसरो ने 12 साल पुराने उपग्रह मेगा ट्रॉपिक्स को प्रशांत महासागर में गिराया। चीन ने झोंगसिंग 26 उपग्रह लॉन्च किया। सऊदी अरब इस साल अपनी पहली महिला अंतरिक्ष यात्री रेना बर्नावी को अंतरिक्ष में भेजेगा। नासा और इसरो द्वारा संयुक्त रूप से विकसित पृथ्वी अवलोकन उपग्रह निसार सितंबर में भारत से लॉन्च होगा। अगला है रूस सोयूज एम एस ट्वेंटी थ्री अंतरिक्ष यान अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन भेजेगा। जापान ने विश्व का पहला वाणिज्यिक चंद्रमा लैंडर को लॉन्च किया। जापान ने चंद्रमा के अंतरिक्ष यान को चलाने के लिए भाप का उपयोग किया। इसरो आगामी मिशन चंद्रयान थ्री मिशन में अमेरिका के उपकरण ले जाएगा। अरब जगत का पहला चंद्र रोवर राशिद रोवर को संयुक्त अरब अमीरात द्वारा स्पेस एक्स फॉल्कन नाइन रॉकेट से लॉन्च किया गया।
चेन्नई स्थित space tech startup company Agnikul Cosmos ने श्रीहरिकोटा में भारत का पहला निजी लॉन्च पैड एवं मिशन नियंत्रण केंद्र लॉन्च किया। एलन मस्क की कंपनी स्पेस एक्स ने फ्लोरिडा के कैनेडी स्पेस सेंटर से दुनिया का सबसे शक्तिशाली रॉकेट फॉल्कन हैवी लॉन्च किया। भारत की पहली वाणिज्यिक स्पेस सिचुएशनल अवेयरनेस उत्तराखंड के गढ़वाल क्षेत्र में स्थापित की जाएगी। जापान की आई स्पेस ने दुनिया का पहला कॉमर्शियल मून लैंडर लॉन्च किया। इसरो ने भारत का पहला निजी रॉकेट विक्रम एस को लॉन्च किया। भारत ने एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप से अग्नि थ्री का परीक्षण किया। इसरो और R S two hundred sounding rocket का सफल परीक्षण किया। नासा ने कैनेडी स्पेस सेंटर से चंद्र मिशन आर्टेमिस वन को लॉन्च किया। नासा गोल्डन क्षुद्रग्रह का पता लगाने के लिए साइकी मिशन लॉन्च करेगा, साइकी मिशन। इसरो ने सबसे भारी rocket L V M three M two को सफलतापूर्वक प्रक्षेपित किया। रूस ने सफलतापूर्वक नेविगेशन सैटेलाइट ग्लोनासा के लॉन्च किया। इतालवी अंतरिक्ष यात्री सामंथा क्रिस्टोफोरेटी अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन की कमान संभालने वाली पहली यूरोपीय महिला बनी। चीन के दो प्रायोगिक उपग्रह सियान 14 और सियान 15 लॉन्च किए गए। नासा आर्टेमिस प्रोग्राम के तहत चंद्रमा पर अंतरिक्ष यात्रियों को भेजेगा। इसरो ने P S L V C fifty three द्वारा सिंगापुर के तीन उपग्रहों को प्रक्षेपण किया। रूस ने ईरानी उपग्रह खय्याम को सफलतापूर्वक लॉन्च किया है। ईरानी उपग्रह खय्याम। ईरान ने स्वदेशी रूप से निर्मित रॉकेट जुलजाना को अंतरिक्ष में लॉन्च किया। इसरो ने गगनयान कार्यक्रम के लिए एस टू टू थाउजेंड मानव रेटेड ठोस रॉकेट बूस्टर एच एस दो सौ का स्थैतिक परीक्षण सफलतापूर्वक किया। अब आइए देखते हैं पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी के वन लाइनर। सबसे पहला है, गुजरात ने घोल मछली को राज्य मछली घोषित किया है। किसने? गुजरात ने। गुजरात ने घोल मछली को राज्य मछली घोषित किया है। अरुणाचल प्रदेश में म्यूजियम फ्रॉग की नई प्रजाति मिली है। म्यूजिक फ्रॉग, अरुणाचल प्रदेश में म्यूजिक फ्रॉग की नई प्रजाति मिली है। समुद्र के अंदर ज्वालामुखी विस्फोट के बाद जापान को एक नया द्वीप मिला। पंजाब के नवापिंड सरदारा गांव को भारत के सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव का 2023 का पुरस्कार मिला है। उदयपुर भारत का पहला वेटलैंड शहर बनेगा। तमिलनाडु का तट मंदिर भारत का पहला हरित ऊर्जा पुरातत्व स्थल बना। 18 अक्टूबर को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने पटना में चौथा बिहार कृषि रोड मैप 2023-28 लॉन्च किया। बिहार सरकार ने इसे कृषि रोड मैप के लिए एक लाख चौंसठ हजार करोड़ रुपए का बजट बनाया है। अगला है वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व मध्य प्रदेश का सातवां और भारत का चौदहवां टाइगर रिजर्व बन गया है। वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व। 29 जुलाई 2023 को बाघ दिवस पर जारी रिपोर्ट के अनुसार बाघों की आबादी 6.1% वार्षिक वृद्धि के अनुसार उनचालीस सौ पच्चीस हो गई, उनचालीस सौ पच्चीस। Bengaluru world cities culture forum W C C F में शामिल होने वाला पहला भारतीय शहर बन गया। भारत का पहला मत्स्य पालन अटल इंक्यूबेशन सेंटर केरल में स्थापित किया जाएगा। भारत का पहला वैदिक थीम वाला पार्क वेद वन पार्क की शुरुआत उत्तर प्रदेश के नोएडा सेक्टर 78 में किया गया।
केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह ने कमल की नई किस्म नमो 108 का अनावरण किया। असम ने मानव हाथी संघर्ष की बढ़ती असम में मानव हाथी संघर्ष को बढ़ती समस्या के समाधान के लिए गजह कोथा अभियान शुरू किया है। तेलंगाना में हैदराबाद के रंगारेड्डी जिले के एनकेपल्ली गांव में जैन तीर्थंकर की मूर्तियों तथा शिलालेख वाले दो वर्गाकार स्तंभ मिले हैं। उत्तर प्रदेश के दुधवा टाइगर रिजर्व में दुर्लभ पक्षी जेर्डन बैबलर देखा गया। संयुक्त अरब अमीरात विश्व के सबसे बड़ी आईयूसीएन विश्व संरक्षण कांग्रेस 2025 की मेजबानी करेगा। मिजोरम में उड़ने वाली छिपकली की नई प्रजाति गेको मेजोरमेसिस मिली। मेघालय के गुफा में मेढक की नई प्रजाति अमोलॉप्स सीजू खोजा गया। शोधकर्ताओं के एक समूह ने केरल में अक्कुलम और वेम्बनाड झीलों के किनारों से तितली की नई प्रजातियों की खोज की गई। आईसीएआर ने तमिलनाडु के नाम पर कुड्डालोर तट पर मछली की एक नई प्रजाति मोरे इल की खोज की। पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव ने गुरुग्राम हरियाणा में अमरावली पर्यावरणीय पर्दा परियोजना का अनावरण किया। मिथेनॉल से चलने वाली पहली बसों का अनावरण बेंगलुरु में किया गया। हिमाचल प्रदेश सरकार ने 2025 तक भारत का पहला हरित राज्य बनाने का लक्ष्य रखा है। भारत कृषि अनुसंधान परिषद ने एच डी तैंतीस सौ पचासी नामक गेहूं विकसित की। एच डी तैंतीस सौ पचासी। मुंबई ने दूसरी बार tree city of the world 2022 का खिताब जीता। देश में पहली बार लिथियम का भंडार रियासी जम्मू कश्मीर में मिला। अरुणाचल प्रदेश में ब्रेन बैबलर लीसू की नई प्रजाति खोजी गई। भारत का पहला डार्क नाइट स्काई रिजर्व कहाँ खोला गया बनेगा? तो लद्दाख में। भारत के नौ राज्य दुनिया के अधिक जोखिम वाले राज्यों में शामिल। तमिलनाडु जलवायु परिवर्तन मिशन शुरू करने वाला पहला राज्य बना। भारत का पहला परिवर्तित जैव गांव त्रिपुरा का दासपरा गांव बना। तमिलनाडु सरकार ने मदुरई जिले के अरिटापट्टी और मीनाक्षीपुरम गांवों को राज्य का पहला जैव विविधता विरासत घोषित किया। पर्यावरण की रक्षा के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 20 अक्टूबर 2022 को केवड़िया में मिशन लाइफ की शुरुआत की। अन्नामलाई रिजर्व ने तमिलनाडु के कोयम्बटूर में जंबो ट्रेल्स लॉन्च किया। राजस्थान के बांसवाड़ा के मानगढ़ धाम राष्ट्रीय स्मारक घोषित हुआ। उत्तर प्रदेश के बुंदेलखंड क्षेत्र में स्थित रानीपुर टाइगर रिजर्व भारत का तिरपनवा तथा उत्तर प्रदेश का चौथा टाइगर रिजर्व बना। रानीपुर टाइगर रिजर्व तिरपनवा बना था। भारत का पहला elephant death audit framework Tamil Nadu में जारी। 600 मेगावाट क्षमता का विश्व का सबसे बड़ा पवन सौर ऊर्जा संयंत्र जैसलमेर राजस्थान में चालू किया गया। उत्तर प्रदेश की तराई हाथी रिजर्व भारत का तैंतीसवां हाथी अभ्यारण्य होगा। हरियाणा के अरावली में दुनिया का सबसे बड़ा जंगल सफारी पार्क बनेगा। मेघालय स्थित मावलुह गुफा भारत का पहला भू विरासत स्थल बना। लक्षद्वीप में थुंडी और कदमत समुद्र तटों को प्रतिष्ठित ब्लू फ्लैग प्रमाणन प्राप्त हुआ। अब भारत में 12 ब्लू फ्लैग प्रमाणन बीच है। कितने? 12। बीटल की एक प्रजाति का नाम टेनिस खिलाड़ी नोवाक जोकोविच के नाम पर रखा है, जो एक सर्बियाई है। तमिलनाडु सरकार ने करूर और डिंडीगुल जिलों में देश का पहला कदाबुर स्लेंडर लोरिस अभ्यारण्य को अधिसूचित किया है।
गैंडों के सींगों से एकत्रित राख से बने स्मारक अबोड ऑफ the unicorns का अनावरण असम के काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान में किया गया। नामीबिया से कूनो नेशनल पार्क मध्य प्रदेश लाए गए आठ चीतों में से एक मादा चीता की मौत हो गई, जिसका नाम साहसा है। भारत का पहला चीता अभ्यारण्य कूनो पालमपुर राष्ट्रीय उद्यान में बना। भारत का पहला डुंगोंग संरक्षण रिजर्व कहाँ बना? तमिलनाडु में बनेगा। एनजीटी ने उड़ीसा सरकार को महानदी की सहायक नदी सुका पाइका को पुनर्जीवित करने का निर्देश दिया है। केरल को अपना पहला वैज्ञानिक पक्षी एटलस मिला है। कछुआ जोनाथन विश्व का सबसे उम्रदराज स्थलीय जीव घोषित। वाराणसी एससीओ की पहली पर्यटन और सांस्कृतिक राजधानी घोषित। अंडमान निकोबार भारत का पहला स्वच्छ सुजल प्रदेश घोषित हुआ। अगला चैप्टर है राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2022। सबसे पहले देखते हैं मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2022 कुल एक लोगों को मिला, श्री शरद कमल अंचत के, और वो टेबल टेनिस खेलते हैं। अर्जुन पुरस्कार जो मिला 25 लोगों को मिला। कितने लोगों को मिला? 25 लोगों को मिला। आइए सबका नाम देख लेते हैं और कौन सा वो खेल खेलते हैं, ये भी प्रश्न पूछा जाता है एग्जाम में। तो Seema Punia athletics, Eldhose Paul athletics, Avinash Mukund Sewat athletics, Lakshya Sen badminton खेलते हैं, Pranav H S badminton, Amit boxing, Nikhat Zareen boxing, Bhakti Pradeep Kulkarni शतरंज, आर प्रज्ञानंद शतरंज, दीप ग्रेसिका हॉकी, सुशीला देवी जूडो, साक्षी कुमारी कबड्डी, नयन मोनी सैकिया जो है वो lawn ball, Sagar Kailash Oblakar mallakhamb, Elavenil Valarivan shooting, Om Prakash Mitharwal shooting, Sija Akula table tennis है, विकास ठाकुर भारोत्तोलन, अंशु कुश्ती, सरिता कुश्ती, Parveen wushu, Mansi Girish Chandra Joshi para badminton, Tarun Dhillon para badminton, Swapnil Sanjay Patil para तैराकी, जर्लिन अनिक जे बधिर बैडमिंटन खेलते हैं। द्रोणाचार्य पुरस्कार 2022 नियमित श्रेणी में चार लोगों को मिला है। जीवन जोत सिंह तेजा तीरंदाजी के लिए, मोहम्मद अली कमर बॉक्सिंग, सुमा सिद्धार्थ सिरूर पारा शूटिंग, सुजीत मान कुश्ती के लिए मिला है। अब आइए देखते हैं कि द्रोणाचार्य पुरस्कार 2022 लाइफ टाइम श्रेणी में कुल तीन लोगों को मिला है। दिनेश जवाहरलाल क्रिकेट में, बिमल प्रफुल्ल घोष फुटबॉल, राज सिंह कुश्ती में। ध्यानचंद पुरस्कार 2022 कितने लोगों को? चार लोगों को मिला। अश्विनी अंकुंजी सिंह एथलेटिक्स में, धर्मवीर सिंह को हॉकी में, बीसी सुरेश को कबड्डी में और नीर बहादुर गुरुंग के पैरा एथलेटिक्स में। राष्ट्रीय प्रोत्साहन खेल प्रोत्साहन पुरस्कार तीन संस्थानों को, Transstadia enterprises private limited, Kalinga औद्योगिक प्रौद्योगिकी संस्थान और Ladakh ski and snowboard association को मिला है राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार। अब आइए देखते हैं भारतीय ग्रैंड मास्टर पुरुष एवं महिला का। हाल फिलहाल चौरासवें ग्रैंड मास्टर भी बन गए हैं तो वैशाली रमेश बाबू, चौरासवें ग्रैंड मास्टर वैशाली रमेश बाबू काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तिरासवें ग्रैंड मास्टर थे आदित्य सामंत, बिरासवें ग्रैंड मास्टर बुपल्ला प्रणीत, इक्यासवें ग्रैंड मास्टर स्यातन दास और अस्सीवें ग्रैंड मास्टर विघ्नेश एनआर। पांच ग्रैंड मास्टर को याद रखिए, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट है अभी जो चौरासवें बने हैं वैशाली रमेश बाबू।
राष्ट्रीय खेल पुरस्कार एवं पुरस्कार राशि की बात करें तो मेजर ध्यानचंद खेल रत्न में 25 लाख दिया जाता है, अर्जुन पुरस्कार में 15 लाख, द्रोणाचार्य पुरस्कार लाइफ टाइम श्रेणी में 15 लाख रुपया, द्रोणाचार्य पुरस्कार नियमित श्रेणी में 10 लाख और ध्यानचंद पुरस्कार दिया जाता है 10 लाख रुपया। नेक्स्ट देखते हैं करंट अफेयर्स के पुरस्कार, पदक एवं सम्मान। सबसे पहले देखते हैं नोबेल पुरस्कार 2023 की। चिकित्सा में मिला है कैटालिन कारिको जो हंगरी के हैं और ड्रू वीसमैन अमेरिका के। क्यों मिला है? क्योंकि न्यूक्लियोसाइड बेस संशोधनों से संबंधित खोज जिन्होंने की कोविड नाइन्टीन के खिलाफ प्रभावी एमआरएनए टीकों के विकास को सक्षम बनाया। अगला है भौतिकी के मिला है पीरे अगस्टिन ट्यूनीशिया के हैं, फ्रैंक क्राउज हंगरी के हैं, एना एल हुलियर फ्रांस के हैं। प्रायोगिक विधियों जो पदार्थ में इलेक्ट्रॉन की गतिशीलता के अध्ययन के लिए प्रकाश की एटोसेकेंड पल्स उत्पन्न करती है। रसायन के लिए है मिला है मोंगी जी बाबेडी फ्रांस के, लुइस ई ब्रश अमेरिका के, अलेक्सी एकिमोव रूस के। क्वांटम डॉट्स की खोज और संश्लेषण के लिए मिला है रसायन के लिए नोबेल पुरस्कार। शांति के लिए नरगिस मोहम्मदी ईरान को मिला है। ईरान में महिलाओं के उत्पीड़न के खिलाफ लड़ाई और सभी के लिए मानवाधिकारों व स्वतंत्रता को बढ़ावा देने के लिए लड़ाई के लिए मिला है। अर्थशास्त्र के लिए मिला है क्लाउडिया गोल्डिन अमेरिका के, महिलाओं के श्रम बाजार के परिणामों के बारे में हमारी समझ बढ़ाने के लिए मिला है। साहित्य के मिला है जॉन ओलाफ फॉस जो नॉर्वे के हैं। कहाँ के हैं? नॉर्वे के हैं। नवोन्मेषी नाटक और गद्य जो अकथनीय बातों को वाणी प्रदान करते हैं, साहित्य के लिए नोबेल पुरस्कार मिला है। अगला है वर्ष 2021 से 23 की सौंदर्य प्रतियोगिता के बारे में। मिस यूनिवर्स 2023 अभी हाल फिलहाल बने हैं सेनिस प्लासियोस और कहाँ के हैं? निकारागुआ के हैं Sheynnis Palacios. Miss International India 2023 Praveen Anjana Rajasthan के। मिस अर्थ इंडिया 2023 प्रियांश सेन राजस्थान के। फेमिना मिस इंडिया 2023 नंदिनी गुप्ता राजस्थान के। मिसेज वर्ल्ड 2022 सरगम कौशल जम्मू कश्मीर के। मिस दीवा यूनिवर्स 2022 दीपिका राय कर्नाटक के। मिसेज यूनिवर्स डिवाइन 2022 पल्लवी सिंह कानपुर की बनी थी। मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड 2022 खुशी पटेल यूके भारतीय मूल की। मिस वर्ल्ड 2021 कैरोलिना बिलावस्का पोलैंड की। अब आइए देखते हैं साहित्य अकादमी पुरस्कार 2022 के बारे में। अंग्रेजी में मिला है अनुराधा राय के उपन्यास all the lives we never lived. Hindi में मिला है बद्री नारायण को कविता संग्रह तुमड़ी के शब्द के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार 2022। मैथिली में मिला है अजीत आज़ाद को कविता पेन ड्राइव में पृथ्वी और उर्दू में मिला है अनीस अशफाक उपन्यास ख्वाब खर्राम के लिए। शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार 2022 की बात करते जीव विज्ञान में अश्विनी कुमार मदिका सुब्बा रेड्डी को रसायन विज्ञान में शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार मिला है अक्कत्तू बीजू देवव्रत मैती को।
पृथ्वी वायुमंडल और ग्रह विज्ञान में मिला है बिमल मिश्रा को। इंजीनियरिंग विज्ञान में मिला है दीप्ति रंजन साहू, रजनीश कुमार को। गणित विज्ञान में पूर्वा खरे और नीरज क्याल को। औषधि विज्ञान में दिव्यांग गांगुली को। भौतिकी विज्ञान में मिला है वासुदेव दास गुप्ता, अनिध दास को। यह है नोबेल पुरस्कार 2022 के। उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन एक दो देख लीजिए। चिकित्सा मिला था स्वंते पावो को, एक एक नाम वाला। और साहित्य का काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एनी एर्नॉक्स को मिला था फ्रांस के। आइए अब देखते हैं पैंसठवें रमन मैग्सेसे पुरस्कार 2023 किन किन लोगों को मिला। कोरवी रछंद बांग्लादेश के, सबके लिए शिक्षा चैंपियन के लिए इनको मिला है। यूजेनियो लेमोस को मिला है, तिमोर लेस्ते के हैं, खाद्य संप्रभुता दूरदर्शी थे। मैरियम कोरोनेल फेरर को मिला है, फिलीपींस के हैं, शांति निर्माण में अग्रणी महिलाओं के लिए। और एक मिला है भारतीय को डॉक्टर रवि कन्नन आर को, समग्र स्वास्थ्य देखभाल के लिए हीरो थे, इनको मिला है पैंसठवें रमन मैग्सेसे पुरस्कार। अब आइए बात करते हैं उनहत्तरवां राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2023 सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म रॉकेटरी निर्देशक थे आर माधवन। सर्वश्रेष्ठ हिंदी फिल्म सरदार उधम निर्देशक सुजीत सरकार। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता अल्लू अर्जुन पुष्पा के लिए। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री आलिया भट्ट गंगूबाई के लिए व कीर्ति सेनन मिम्मी के लिए। सर्वश्रेष्ठ निर्देशक निखिल महाजन गोदावरी के लिए मिला है। आइए छिहत्तरवां कान फिल्म पुरस्कार 2023 के बारे में जानते हैं कि पामे डियोर पुरस्कार जो सर्वश्रेष्ठ फिल्म होता है एनाटॉमी ऑफ ए फॉल को मिला है। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता कोई कोजी याकुसो को मिला है। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री मरवे दिजदार को। सर्वश्रेष्ठ निर्देशक ट्रॉन अनहंग को मिला है द पॉट ए यू फेयू के। सर्वश्रेष्ठ पटकथा मोनास्टर यूजी सकामोतो द्वारा लिखित है। समांथा रुथ प्रभु की शकुंतलम ने कांस फिल्म फेस्टिवल में बेस्ट भारतीय फिल्म का अवार्ड जीता। नेक्स्ट है पंचावनवा ऑस्कर पुरस्कार 2023 सर्वश्रेष्ठ film everything everywhere all at once, everything everywhere all at once. सर्वश्रेष्ठ निर्देशक डैनियल क्वान और डैनियल सेइनर्ट को मिला है। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता ब्रेंडन फ्रेजर को मिला है द वेल के लिए। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री मिशेल योह को मिला है everything everywhere all at once को। बेस्ट डॉक्यूमेंट्री शॉर्ट फिल्म मिला है भारत की द एलिफेंट विस्पर को, भारत की द एलिफेंट विस्पर को काफ़ी महत्वपूर्ण है। अब बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, नाटू नाटू को मिला है फिल्म आर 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 के लिए, फिल्म आर आर के लिए। पैंसठवां ग्रेमी पुरस्कार 2023 एल्बम ऑफ द ईयर मिला है हैरी हाउस हैरी स्टाइल के। भारत के म्यूजिक कंपोजर रिक्की केज ने एल्बम डिवाइन टाइड्स के लिए ग्रेमी अवार्ड जीता है। Song of the year just like that, just like that Bonnie Raitt के। Record of the year about damn time Jean Lijo के। नेक्स्ट है छिहत्तरवां बाफ्टा पुरस्कार 2023 सर्वश्रेष्ठ film all quiet on the western front को मिला है। सर्वश्रेष्ठ निर्देशक एडवर्ड बर्जर को all quiet on the western front को मिला है। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता ऑस्टिन बटलर एल्विस के लिए, सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री केट ब्लैंचेट टार के लिए मिला है।
पद्म पुरस्कार 2023 की बात करते हैं तो राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कितने लोगों को 106 व्यक्तियों को पद्म पुरस्कार दिए जाने की घोषणा की है, जिनमें 6 लोगों को पद्म विभूषण, 9 पद्म भूषण और इक्यानवे पद्मश्री शामिल है। पद्म भूषण 6 व्यक्ति कौन कौन है? बालकृष्ण दोषी, जाकिर हुसैन, एस एम कृष्णा, दिलीप महालनोबिस, श्रीनिवास वर्धन, मुलायम सिंह यादव। बालकृष्ण दोषी, जाकिर हुसैन, एस एम कृष्णा, दिलीप महालनोबिस, श्रीनिवास वर्धन, मुलायम सिंह यादव। पद्म भूषण 9 व्यक्तियों को कौन कौन लोगों को मिला है, आइए देख लेते हैं। एस एल भैरप्पा, कुमार मंगलम बिरला, दीपक धर, बानी जयराम, चिन्ना जियर, सुमन कल्याणपुर, कपिल कपूर, सुधा मूर्ति और कमलेश डी पटेल, इतने लोगों को पद्म भूषण मिला है। पद्मश्री कितने लोगों को मिला है? तो इक्यानवे व्यक्ति को मिला है। कितने लोगों को? इक्यानवे व्यक्तियों के। ये सब सारे नाम हैं, प्रमुख नाम हैं। आइए अब देखते हैं पुलित्जर पुरस्कार 2023। राष्ट्रीय रिपोर्टिंग के लिए मिला है द वाशिंग पोस्ट के कैरोलिन किचनर को। व्याख्यात्मक रिपोर्टिंग के लिए मिला है अटलांटिक के कैटलिन डिकर्सन को। यह सब पुलित्जर पुरस्कार मिला है। स्थानीय रिपोर्टिंग के लिए मिसिसिपी टुडे की अन्ना वोल्फ रिजलैंड को। अंतर्राष्ट्रीय रिपोर्टिंग के लिए मिला है द न्यूयॉर्क टाइम्स के कर्मचारी को। ऑडियो रिपोर्टिंग मिला है गिमलेट मीडिया के कर्मचारी को। ब्रेकिंग न्यूज रिपोर्टिंग मिला है एसोसिएट प्रेस के फोटोग्राफी स्टाफ को। फीचर फोटोग्राफी मिला है लॉस एंजलिस टाइम की क्रिस्टीना हॉस को। आलोचना के लिए मिला है न्यूयॉर्क पत्रिका के एंड्रिया लॉन्ग चू को। अब आइए देखते हैं अड़सठवां फिल्म फेयर पुरस्कार 2023। सर्वश्रेष्ठ फिल्म मिला है गंगूबाई काठियावाड़ी को। सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का मिला है संजय लीला भंसाली गंगूबाई काठियावाड़ी को। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता राजकुमार राव को फिल्म बधाई दो। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री आलिया भट्ट गंगूबाई काठियावाड़ी के। अंतर्राष्ट्रीय एमी अवार्ड 2023 की अगर हम बात करते हैं तो best drama series the Empress को, best actor Martin Freeman the Responder को, best actress Karla Souza La Queda Dive को, best comedy Vir Das, Vir Das landing में डेरी गर्ल्स थर्ड के। प्रतिष्ठित डायरेक्टोरेट पुरस्कार एकता कपूर को मिला है, एकमात्र इंडियन है प्रतिष्ठित डायरेक्टोरेट पुरस्कार एकता कपूर। अस्सीवां गोल्डन ग्लोब पुरस्कार 2023 सर्वश्रेष्ठ फिल्म द फेबलमैन्स, सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री केट ब्लैंचेट टार के लिए, बेस्ट अभिनेता Austin Butler, best director Steven Spielberg the Fabelmans के और best song Naatu Naatu film R R के लिए मिला है। वर्ल्ड एथलेटिक्स अवार्ड 2022 की बात करते हैं तो world athletics of the year पुरुष में मोंडो डुप्लांटिस अमेरिका के, world athletic of the year महिला में सिडनी मैकलॉघलिन अमेरिका के, rising star of the year पुरुषों में एरियन नाइट को और rising star of the year महिला में एड्रियाना विलागोस को मिला है। अब आईसीसी अवार्ड देख लेते हैं जो 2022 में दिया गया है। Men's cricket of the year Babar Azam, महिला cricket of the year Natalie Sciver, men's one day cricketer of the year Babar Azam, men's T twenty cricketer of the year Surya Kumar Yadav, women's T twenty cricketer of the year Tahlia McGrath और men's emerging cricketer of the year Marco Jansen. अब आइए देखते हैं तिरपनवां भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव 2023 जिसका गोवा में आयोजन हुआ। Best film golden peacock award I have electric dreams, best actor Vahid Mobasheri no end, Best actress Daniela Marin I have electric dreams. UNESCO Gandhi पुरस्कार पायम इस्कंदरी ईरानी फिल्म नरगिस के निर्देशक के लिए। फोकस देश था France. Indian film personality of the year award Chiranjeevi को। तेईसवां आईफा अवार्ड 2023 का आयोजन हुआ। सर्वश्रेष्ठ फिल्म दृश्यम टू, सर्वश्रेष्ठ अभिनेता ऋतिक रोशन, फिल्म विक्रम वेधा, सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री आलिया भट्ट, फिल्म गंगूबाई काठियावाड़ी। निर्देशक है आर माधवन, रॉकेटरी के the Nobby effect. Wisden cricket of award 2023 Wisden cricket, Wisden cricketer of the year Harmanpreet Kaur Bharat के। Wisden T twenty cricketer of the year Surya Kumar Yadav Bharat के। तेईसवां लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट्स पुरस्कार 2023 sportsman of the year Lionel Messi को मिला है अर्जेंटीना के। Sports women of the year मिला है Shelly Ann Fraser Pryce Jamaica के। अब आइए देखते हैं फीफा अवार्ड्स 2022 का। सर्वश्रेष्ठ फीफा पुरुष खिलाड़ी लियोनेल मेसी को मिला है अर्जेंटीना के। सर्वश्रेष्ठ फीफा महिला खिलाड़ी एलेक्सिया पुटेल्स स्पेन के। सर्वश्रेष्ठ फीफा पुरुष गोलकीपर एमिलियानो मार्टिन अर्जेंटीना के। सर्वश्रेष्ठ फीफा महिला गोलकीपर मैरी एयर्स इंग्लैंड के। एफआईएच हॉकी पुरस्कार 2021-22 प्लेयर ऑफ the year पुरुष Harmanpreet Singh, player of the year महिला में फेलिस एल्बर्स, सर्वश्रेष्ठ गोलकीपर पुरुष पीआर श्रीजेश, सर्वश्रेष्ठ गोलकीपर महिला में सविता पुनिया को दिया गया है। बैलन डियोर पुरस्कार 2023 की बात करें तो बैलन डियोर सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी पुरुष लियोन मेसी को अर्जेंटीना को, और ये आठवीं बार मिला है इनको। बैलन डियोर सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी महिला में एटाना बोनामाटी स्पेन को मिला है। अगला है ए I F F पुरुष footballer of the year Lalianzu Changte को मिला है मिजोरम के, लालियांजू चांगटे मिजोरम के। महिला footballer of the year Manisha Kalyan और सर्वश्रेष्ठ पुरुष कोच क्लिमफोर्ड मिरांडा को। अब आइए देखते हैं प्रमुख पुरस्कार की बात। ज्ञानपीठ पुरस्कार क्षेत्र है साहित्य में दिया जाता है। 2021 में संतावनवा दिया गया कोंकणी उपन्यासकार दामोदर मौजे को। 2021 का संतावनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार कोंकणी उपन्यासकार दामोदर मौजे को। और 2020 में छप्पनवा असमिया का असमिया कवि नीलमणि फूकन जूनियर को दिया गया था। व्यास सम्मान भी साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है। 2022 में बत्तीसवां ज्ञान चतुर्वेदी को दिया गया था हिंदी कृति पागलखाना के लिए। और 2021 का इकतीसवां असगर वजाहत को दिया गया था नाटक महाबली के लिए। सरस्वती सम्मान क्षेत्र भी साहित्य के लिए है। 2022 का बत्तीसवां शिवशंकरी तमिल पुस्तक सूर्यवंशम के लिए मिला था और 2021 का इकतीसवां रामदरस मिश्रा को मिला था मराठी कृति मैं तो यहाँ हूँ के लिए सरस्वती सम्मान। दादा साहेब फाल्के पुरस्कार फिल्म के क्षेत्र में दिया जाता है। 2020 में बावनवा आशा पारेख को दिया गया था। 2019 में इक्कीसवां रजनीकांत को दिया गया था और 2021 में जो दिया गया है तिरपनवा वो वहीदा रहमान को दिया गया। किसे? वहीदा रहमान को। ये लेटेस्ट है, ये भी याद रखिएगा। Dada Saheb Phalke international Filmfare award 2023 सर्वश्रेष्ठ film the Kashmir files film of the year आर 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 को। सर्वश्रेष्ठ film the Kashmir Files, film of the year R R R. सर्वश्रेष्ठ अभिनेता रणबीर कपूर, फिल्म ब्रह्मास्त्र। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री आलिया भट्ट, फिल्म गंगूबाई काठियावाड़ी। सर्वश्रेष्ठ निर्देशक आर बाल्की, फिल्म चुप के लिए। बिहारी पुरस्कार भी साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है। 2022 में बत्तीसवां मिला था डॉक्टर माधव हाडा के, पुस्तक था पचरंग चोल पहाड़ सखी रे। दो हज़ार इक्कीस में इकतीसवां मिला था मधु काकरिया, पुस्तक हम यहाँ थे के। मूर्ति देवी पुरस्कार क्षेत्र साहित्य का है, 2019 में तैंतीसवां दिया गया था विश्वनाथ प्रसाद तिवारी का आत्मकथा अस्थि और भवती। दो हज़ार सतारह सत्रह में इकतीसवां दिया गया था जय गोस्वामी, रचना दुटोंडो फोवारा मात्रो। एबेल पुरस्कार क्षेत्र है गणित का, 2023 में लुइस कैफरेली को दिया गया था, अर्जेंटीना अमेरिकी गणितज्ञ है एबेल पुरस्कार। और 2022 में डेनिस पर्नन सुलिवन को अमेरिका के हैं। इंदिरा गांधी शांति निरस्त्रीकरण और विकास पुरस्कार 2022 में इंडियन मेडिकल एसोसिएशन और प्रशिक्षित नर्स एसोसिएशन को दिया गया था। इससे पहले 2021 में प्रथम एनजीओ को भारत में शिक्षा के दायरे के विस्तार हेतु। यूनेस्को शांति पुरस्कार 2022 में जर्मनी के पूर्व चांसलर एंजेला मर्केल को सीरिया, इराक, अफगानिस्तान आदि से आए शरणार्थियों के स्वागत के लिए। गांधी शांति पुरस्कार 2021 में गीता प्रेस गोरखपुर उत्तर प्रदेश को दिया गया था और 2020 में शेख मुजीबुर रहमान बांग्लादेश के पूर्व राष्ट्रपति को दिया गया था। राजीव गांधी सद्भावना पुरस्कार 2018 में गोपाल कृष्ण गांधी को दिया गया था। 2017 में मोहम्मद अजहरुद्दीन एवं एम गोपाला को। बुकर पुरस्कार 2023 जो है, बुकर पुरस्कार क्षेत्र साहित्य में दिया जाता है। 2023 पॉल लीच को दिया गया है आयरिश उपन्यास पैगंबर सॉन्ग के लिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बुकर पुरस्कार दिया गया है 2023 में पॉल लीच को। और सेहान करुणा तिलका को 2022 में दिया गया था Sri Lanka the seven moons of Maali Almeida के लिए। अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार क्षेत्र साहित्य है 2023 में जॉर्ज गोस्पोडिनोव को दिया गया था, बुल्गारिया के उपन्यास था, बुल्गारिया के उपन्यास टाइम शेल्टर। इससे पहले 2022 में गीतांजलि श्री को दिया गया था, भारत के है टॉम ऑफ सैंड के लिए। सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2023 संस्थागत श्रेणी में उड़ीसा राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण को और लुंगलेई फायर स्टेशन मिजोरम के। व्यक्तिगत श्रेणी में किसी व्यक्ति को नहीं दिया गया है। सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2022 दिया गया था संस्थागत श्रेणी में गुजरात आपदा प्रबंधन को और व्यक्तिगत श्रेणी में प्रोफेसर विनोद वर्मा को दिया गया है। नेक्स्ट है चौथा राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2022 सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाला राज्य है मध्य प्रदेश, सर्वश्रेष्ठ जिला गंजम उड़ीसा और सर्वश्रेष्ठ ग्राम पंचायत जगन्नाथपुरम तेलंगाना के हैं। अगर हम अन्य पुरस्कार की बात करें तो जेसीबी साहित्य पुरस्कार 2023 पेरुमल मुरुगन को फायर बर्ड हेतु दिया गया है। पाकिस्तान के सर्वोच्च सम्मान निशान पाकिस्तान दिया गया डॉक्टर सैयदना मुफदल सैफुद्दीन को, डॉक्टर सैयदना मुफदल सैफुद्दीन के, और ये चौथे भारतीय हैं। लता मंगेशकर पुरस्कार 2023 महाराष्ट्र सरकार द्वारा सुरेश वाडेकर को दिया गया। Champion of the change award doctor Somdatt Singh को दिया गया है। ग्लोबल रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म अवार्ड 2023 दिया गया है किसे? तो वो केरल को दिया गया है। Business change maker of the year 2023 दिया गया है भारतीय रिजर्व बैंक को।
Wild life photographer of the year under ten वर्ग में दिया गया है बिहान तल्या विकास को। ब्रिटिश अकादमी पुस्तक पुरस्कार 2023 नंदिनी दास को दिया गया है कॉटिंग इंडिया के लिए। एजुथोचन पुरस्कार 2023 साहित्य के लिए एस के बंसथन को दिया गया है। OTT performer of the year दिया गया है राजकुमार राव को। ग्लोबल लीडरशिप अवार्ड दिया गया है नीता अंबानी को। OTT performer of the year Rajkummar Rao, global leadership award Nita Ambani. Kerala Jyoti पुरस्कार केरल सरकार के लिए दिया गया है टी पद्मनाभम के। दूसरा रोहिणी नैयर पुरस्कार दीनानाथ राजपूत को। वैश्विक शिक्षक पुरस्कार 2023 दीपा नारायण नायक को। दुर्गा भारत सम्मान मिला है पंडित अजॉय चक्रवर्ती को। यूरोपीय संघ का सखारोव पुरस्कार 2023 दिया गया है जीना महसा अमीनी को। Satyajit Ray excellence in film life time award Michael Douglas को दिया गया है। Satyajit Ray excellence in film life time award. Netherland के सर्वोच्च सम्मान स्पिनोजा पुरस्कार डॉक्टर जोयिता गुप्ता को दिया गया है। युवा एवं बाल साहित्य पुरस्कार दिया गया है मणिपुरी भाषा के लिए दिलीप नोंगमैंथेम को। Tata literature life life time achievement award लेखिका अंबाई को। गोल्डन पीकॉक पुरस्कार जोखिम प्रबंधन में दिया गया है आरईसी लिमिटेड को। Global Indian award Canada Indian foundation Sudha Murty को दिया गया है। शस्त्र रामानुजम पुरस्कार 2023 रुई सियांग झिंग गणित के। Dada Saheb life time achievement award Waheeda Rehman को दिया गया है। नेक्स्ट देखते हैं नॉर्मन बोरलॉग फील्ड पुरस्कार स्वाति नायक को दिया गया है। फ्रांस की Chevalier de l'Ordre des Arts Lettres Rahul Mishra को दिया गया है। मिस यूनिवर्स पाकिस्तान 2023 कौन बनी है? एरिका रॉबिन कराची की। Safety innovation award RITES limited को। डॉक्टर ए एम गोखले पुरस्कार ब्रिगेडियर संजय कुमार मिश्रा को मिला है। शिक्षा के क्षेत्र में life time achievement award professor Najma Akhtar को दिया गया है। वैली गिफोर्ड पुरस्कार नॉन फिक्शन के लिए डॉक्टर सिद्धार्थ मुखर्जी को। Doctor BG Patel memorial award 2023 Satyajit Majumdar को दिया गया है। ग्रीस के grand cross of the order of honour PM Narendra Modi को दिया गया है। प्रथम उद्योग रत्न अवार्ड महाराष्ट्र सरकार द्वारा रतन टाटा को। हार्वर्ड विश्वविद्यालय का जॉर्ज लेडली पुरस्कार राज चेट्टी को। इकतालीसवां लोकमान्य तिलक पुरस्कार दिया गया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को। आठवें और नौवें सामुदायिक रेडियो पुरस्कार अनुराग ठाकुर को। माइकल फ्रैंकलिन साहित्य पुरस्कार 2023 शंकरी चंद्रन को दिया गया है। पॉइंट्स ऑफ लाइट पुरस्कार ब्रिटेन में मोछ राय को दिया गया, मोछा राय को जो भारतीय हैं। एनी पुरस्कार 2023 प्रोफेसर थलपियल प्रदीप को दिया गया है एनी पुरस्कार। गोल्डन पीकॉक पर्यावरण प्रबंधन पुरस्कार 2023 अडानी ट्रांसमिशन लिमिटेड को। फ्रांस का सर्वोच्च पुरस्कार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को। ब्रिटिश नेशनल अवार्ड निर्देशक शेखर कपूर को। पेन पिंटर पुरस्कार 2023 ब्रिटिश लेखक माइकल रोसेन को। साहित्य अकादमी बाल साहित्य पुरस्कार 2023 प्रिया ए दास को।
पॉइंट ऑफ लाइट पुरस्कार राजेंद्र सिंह धट को। ए I F F पुरुष footballer of the year Lallianzuala Chhangte को। ए I F F महिला footballer of the year Manisha Kalyan. Olympic order I O C द्वारा डॉक्टर टेड्रोस घेब्रेयेसस को। जर्मन बुक ट्रेड का शांति पुरस्कार 2023 सलमान रुश्दी को दिया गया है। प्रथम प्रोफेसर कोथपल्ली जयशंकर पुरस्कार 2023 आचार्य एन गोपी को। पैंतालीसवां यूरोपीय निबंधन पुरस्कार अरुंधति राय निबंध आज़ादी हेतु। चौथा राष्ट्रीय जल पुरस्कार सर्वश्रेष्ठ राज्य में अव्वल मध्य प्रदेश को दिया गया है। Governor of the year banking award RBI प्रमुख शक्तिकांत दास को दिया गया है। अंतर्राष्ट्रीय ग्रीन एप्पल पुरस्कार तेलंगाना को सुंदर इमारतों के लिए दिया गया है। अमेरिका का इकबाल सिंह पुरस्कार अधिवक्ता ललिता नटराजन को दिया गया है। R S L Christopher blood bank Blunt पुरस्कार पैटरसन जोसेफ को दिया गया है। सूरीनाम के सर्वोच्च नागरिक सम्मान किसे दिया गया है? तो राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के। पर्यावरण एयरलाइन ऑफ द ईयर 2023 एतिहाद एयरवेज को दिया गया है। नेक्स्ट है एलिजाबेथ लॉन्गफोर्ड पुरस्कार 2023 पुस्तक रिबेल्स अगेंस्ट द राज के लिए दिया गया है। डब्ल्यू एच ओ पुरस्कार भारतीय film when climate change turns violent ने हेल्थ फॉर ऑल श्रेणी में दिया गया है। स्कॉच सिल्वर अवार्ड 2023 पशुपालन व मत्स्य पालन विभाग चंडीगढ़ को दिया गया है। डैक हैमर स्कॉल्ड मेडल शिशुपाल सिंह एवं सनवाला राम बिश्नोई को मरणोपरांत दिया गया है। फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक सम्मान एन चंद्रशेखरन टाटा सन्स को दिया गया है। Govind Swarup life time achievement award 2022 Jayant Narlikar को दिया गया है। अगला है सागर श्रेष्ठ पुरस्कार। सागर श्रेष्ठ पुरस्कार 2023 कोचिन पोर्ट को, भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर अवार्ड योगी आदित्यनाथ को, शताब्दी पुरुष man of the century Pandit Ramkishan को दिया गया है। संयुक्त राष्ट्र प्रेस स्वतंत्रता पुरस्कार 2023 दिया गया है नीलोफर हमीदी, एलोहेल मोहम्मदी और नरगिस मोहम्मदी को। लिपजिंग बुक प्राइज 2023 जो है वो मारिया स्टेपानोव रूसी कवित्री को दिया गया है। गोल्डमैन पर्यावरण पुरस्कार ब्राजीली अमेजन के एलेसेंड्रा कॉरेब को दिया गया है। ऑस्ट्रेलिया के सर्वोच्च नागरिक सम्मान श्री रतन टाटा को दिया गया है। रमन मैग्सेसे पुरस्कार उन्नीस सौ उनसठ दलाई लामा को दिया गया है। रमन मैग्सेसे पुरस्कार उन्नीस सौ उनसठ। फसल बीमा योजना के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार कर्नाटक को दिया गया है। संतोकबा मानवतावादी पुरस्कार सोनम वांगचुक को, लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार 2023 आशा भोसले को, प्रवासी भारतीय सम्मान राज सुब्रमण्यम को, मैलकम आदित्य पुरस्कार 2023 उत्साह पटनायक को, उत्साह पटनायक को, महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार 2022 doctor Appa Saheb Dharmadhikari, business leader of the decade award Kumar Mangalam Birla को, सांख्यिकी में 2023 का अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार कैल्यामुडी राधा कृष्ण राव को, पोलैंड के सर्वोच्च सम्मान व्लादिमीर जेलेंस्की को मिला है, यूक्रेन के राष्ट्रपति हैं। नेक्स्ट है young urologist of the year award doctor Nitya Abraham को दिया गया है। सार्क साहित्य पुरस्कार 2023 बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान को दिया गया है। चिल्ड्रेन चैंपियन अवार्ड 2023 असम के तपोवन एनजीओ को दिया गया है। वन्य जीव संरक्षण पुरस्कार दिया गया है 2023 आलिया मीर कश्मीर के। केरल के सर्वोच्च नागरिक सम्मान केरल ज्योति दिया गया है एम टी वासुदेवन नायर को। संगीत कलानिधि पुरस्कार 2023 बॉम्बे जयश्री को, कर्नाटक गायक हैं। Central banking award 2023 governor of the year Shaktikanta Das को दिया गया है। पुलित्जर पुरस्कार 2023 डेविड चिपरफील्ड को दिया गया है, ब्रिटिश वास्तुकार है। विशिष्ट सेवा के लिए order of Australia Shri Ratan Tata को। BBC Indian sports women of the year 2022 Mirabai Chanu को दिया गया है। Pay Nabokov life time achievement award 2023 Vinod Shukla को। Business Standard banker of the year 2022 Sridhar Jagadeesan को। मार्कोनी पुरस्कार 2023 हरि बालकृष्णा कंप्यूटर वैज्ञानिक को दिया गया। एंटरप्रेन्योर ऑफ द ईयर 2022 सज्जन जिंदल को। ज्ञानपीठ पुरस्कार 2023 कवि बी मधुसूदनन नायर को। अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा पुरस्कार दिया गया है डॉक्टर महेंद्र मिश्रा को। सर्वश्रेष्ठ जिला पंचायत के लिए स्वराज ट्रॉफी 2021-22 कोल्लम को। अकबर कक्काटिट्टल पुरस्कार दिया गया सुभाष चंद्रन को उपन्यास समुद्र शीला हेतु। अकबर कक्काटिट्टल पुरस्कार। यूनेस्को शांति पुरस्कार एंजेला मर्केल को दिया गया है, पूर्व चांसलर थे जर्मनी के। राजा राम मोहन राय पुरस्कार 2023 दिया गया है ए बी के प्रसाद के। F I S president award 2023 B K Pandian Orissa के। नेशनल ज्योग्राफिक के picture of the year Karthik Subramaniam को दिया गया है। विश्व की सबसे प्रतिभाशाली छात्रा में दिया गया है नताशा पेरियान यागम को। A T D best award 2023 दिया गया है एन टी पी सी को। अब आइए करंट अफेयर्स के खेल परिदृश्य देखते हैं। सबसे पहले देखते हैं उन्नीसवां एशियाई खेल 2022 जो हाल फिलहाल में संपन्न हुआ कहाँ? हांगझाऊ चीन में 23 सितंबर से 8 अक्टूबर 2023 तक। शुभंकर हैं Chen Chen, Kong Kong, Lian Lian, memories of Jiangnan. आदर्श बाग था heart to heart at future. Official theme song था with you and me. Official theme song था विथ यू एंड मी. भारतीय टीम का आधिकारिक प्रायोजक था अमूल। उद्घाटन समारोह में भारतीय दल का ध्वजवाहक थे हरमनप्रीत सिंह हॉकी के एवं लवलीना बोरगोहेन मुक्केबाज। समापन समारोह में भारतीय दल के ध्वजवाहक थे पीआर श्रीजेश हॉकी टीम के गोलकीपर हैं। भारत का पहला स्वर्ण पदक विजय जीता पुरुष शूटिंग टीम ने। भारत ने सर्वाधिक पदक किस खेल में जीता? एथलेटिक्स में 29 पदक। भारत ने सर्वाधिक स्वर्ण पदक जीता निशानेबाजी में 7 स्वर्ण पदक। नेक्स्ट है भारत ने किस खेल में इकतालीस साल बाद स्वर्ण जीता? तो वो है घुड़सवारी में। अगला है किस राज्य के तीन वुशु खिलाड़ियों पर चीन ने एंट्री पर रोक लगाई थी? तो अरुणाचल प्रदेश के न्योमान बांग्यू, ओनिलू तेंगा और मुपुंग लामंगू के। एशियन गेम्स 2023 में भाला फेंक प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली महिला एथलीट कौन बनी? तो वो बनी थी अन्नू रानी। बीसवां एशियन गेम्स 2026 का आयोजन कहाँ होगा? तो आइची नागोया जापान में होगा। आइए अगर पदक तालिका की बात करें तो चीन पहले नंबर पर रहा था तीन सौ तिरासी पदक के साथ, और दूसरे पे जापान, तीसरे पे कोरिया, और भारत का स्थान चौथा रहा 28 स्वर्ण, 38 रजत, इकतालीस कांस्य, टोटल 107 पदकों के साथ। 28, 38, 41, टोटल 107 पदकों के साथ। बाईसवां राष्ट्रमंडल खेल 2022 में हुआ, आयोजन बर्मिंघम में 28 जुलाई से 8 अगस्त 2022।
शुभंकर था Perry the bull, designer Emma Lou था। उद्घाटन समारोह में भारतीय दल के ध्वजवाहक थे पीवी सिंधु और मनप्रीत सिंह। समापन समारोह में भारतीय दल के ध्वजवाहक थे अंचत शरद कमल और निखत जरीन। पदक तालिका में प्रथम स्थान ऑस्ट्रेलिया का, दूसरा स्थान इंग्लैंड का। भारत का स्थान चौथा, पदक था इकसठ स्वर्ण, ये टोटल पदक जो था इकसठ था, भारत का स्थान चौथा आया था, स्वर्ण बाईस था, रजत सोलह था, कांस्य तेईस था। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, स्वर्ण बाईस, रजत सोलह, कांस्य तेईस। इक्कीसवां राष्ट्रमंडल खेल अठारह में आयोजन हुआ था गोल्ड कोस्ट ऑस्ट्रेलिया में। तेईसवां राष्ट्रमंडल खेल 2026 का आयोजन भी विक्टोरिया ऑस्ट्रेलिया में होगा। प्रथम राष्ट्रमंडल खेल का आयोजन 1930 में हैमिल्टन कनाडा में हुआ था। भारत में कब हुआ था? तो 2010 में हुआ था। सैंतीसवां राष्ट्रीय खेल 2023 आयोजन गोवा में, खेल तैंतालीस था, पाँच शहरों में, 26 अक्टूबर से 9 नवंबर तक। शुभंकर मोगा था, थीम सॉन्ग था खेल ऐसा खेल जैसे कोई खेला न हो। प्रायोजक कंपनी पेटीएम था, आदर्श बाग था गेट सेट गोवा। सर्वश्रेष्ठ पुरुष खिलाड़ी श्री हरि हरि नटराजन तैराक के, सर्वश्रेष्ठ महिला खिलाड़ी संयुक्ता परसेन काले व प्रणति नायक। राजा भलेंद्र सिंह ट्रॉफी सर्वाधिक स्वर्ण पदक विजेता महाराष्ट्र के। अड़तीसवां खेल उत्तराखंड में होगा 2024 में। उनचालीसवां राष्ट्रीय खेल होगा मेघालय में 2025 में। पदक तालिका की बात करें तो महाराष्ट्र नंबर वन पर रहा 228 पदकों के साथ, दूसरा में सर्विसेज रहा, तीसरा हरियाणा रहा और इकतीसवें स्थान पे जो मध्य प्रदेश रहा। एशिया कप 2023 की हम बात करते हैं तो पाकिस्तान एवं श्रीलंका के में हुआ, चार मैच पाकिस्तान में, नौ श्रीलंका में। विजेता भारत रहा, श्रीलंका को 10 विकेट से हराकर आठवीं बार जीता। Player of the tournament Kuldeep Yadav, player of the match final में मोहम्मद सिराज, सर्वाधिक रन शुभमन गिल 302 रन, सर्वाधिक विकेट मथीसा पथिराना श्रीलंका के 11 विकेट। नेक्स्ट है आठवां ICC men's T twenty world cup 2022 की बात करें, आयोजन ऑस्ट्रेलिया में हुआ था 16 अक्टूबर से 13 नवंबर 2022 तक। विजेता जो था इंग्लैंड, दूसरी बार पाँच विकेट से कप्तान जॉस बटलर थे। उप विजेता पाकिस्तान, कप्तान बाबर आजम। फाइनल में man of the match Sam Curran England के, player of the series Sam Curran England के। प्रथम महिला प्रीमियर लीग डब्ल्यूपीएल 2023 आयोजन महाराष्ट्र में, संस्करण पहला, विजेता मुंबई इंडियंस, कप्तान हरमनप्रीत कौर। उप विजेता दिल्ली कैपिटल्स, कप्तान मेग लैनिंग। पर्पल कप सर्वाधिक विकेट हैली मैथ्यूज को, ऑरेंज कप सर्वाधिक रन मेग लैनिंग के, और amazing player of the year जो है वह है यास्तिका भाटिया को मिला है। ग्रैंड स्लैम टेनिस प्रतियोगिता की बात करते हैं 2023 में चारों मेजर ग्रैंड स्लैम समाप्त हो चुका है। सबसे पहले ऑस्ट्रेलिया ओपन होता है। पुरुष एकल के विजेता नोवाक जोकोविच थे और महिला एकल के एरिना सबलेंका। पुरुष एकल के उप विजेता स्टेफनोस सित्सिपास ग्रीस के और महिला एकल के उप विजेता एलेना राइबाकिना का है। ये भी याद रखिए मिश्रित युगल का उप विजेता जो रही थी सानिया मिर्जा और रोहन बोपन्ना के जोड़ी जो भारत के हैं, किसमें? ऑस्ट्रेलिया ओपन 2023 में। फ्रेंच ओपन 2023 की बात करें तो पुरुष एकल के विजेता नोवाक जोकोविच, उप विजेता कैस्पर रूड नॉर्वेजियन के। महिला एकल में ईगा स्वेटेक जो है पोलैंड के विजेता रही और कैरोलिना मुचोवा जो है चेक गणराज्य के उप विजेता रही।
नेक्स्ट है विंबलडन ओपन 2023 पुरुष एकल में कार्लोस अल्कराज के और उप विजेता नोवाक जोकोविच रहे। महिला एकल में मार्केटा बोंद्रोसोवा चेक गणराज्य की रही और उप विजेता ओन्स जबियोर ट्यूनिसिया की है। तीनों ग्रैंड स्लैम में तीन, चारों ग्रैंड स्लैम में तीन जो जीते हैं नोवाक जोकोविच और एकमात्र जो विंबलडन ओपन 2023 होता है उसके पुरुष एकल विजेता थे कार्लोस अल्कराज। अगला है अमेरिकी यूएस ओपन 2023 नोवाक जोकोविच पुरुष एकल विजेता, उप विजेता डेनियल मेदवेदेव। कोको ग्राफ अमेरिका की महिला एकल विजेता हैं अमेरिकी यूएसए के और एरिना सबलेंका जो है बेलारूस के उप विजेता रहे हैं। चार grand slam tournament Australia Open, French Open, Wimbledon तथा यूएस ओपन जो इसी क्रम में खेली जाती है, जिन्हें मेजर कहा जाता है, ये महत्वपूर्ण टेनिस प्रतियोगिता है। ऑस्ट्रेलिया ओपन तथा यूएस ओपन दोनों हार्ड कोर्ट पर खेले जाते हैं, जबकि फ्रेंच ओपन मिट्टी पर खेला जाता है और विंबलडन जो है वो घास पर खेला जाता है। नेक्स्ट है बत्तीसवां टोक्यो ओलंपिक 2021 आयोजन टोक्यो जापान में। शुभंकर मिराय तोबा था। उद्घाटन समारोह में भारत के ध्वजवाहक मैरी कॉम एवं मनप्रीत सिंह थे। समापन समारोह में भारत के ध्वजवाहक बजरंग पुनिया पहलवान। भारत के लिए पहला पदक मीराबाई चानू, प्रथम स्थान अमेरिका कुल 113 पदक के साथ, दूसरा स्थान चीन 88 पदक के साथ, तीसरा स्थान जापान का था अंठावन पदक के साथ। अब भारत का स्थान इस बार अड़तालीसवां आया था कुल सात पदक के साथ। तैंतीसवां ओलंपिक खेल 2024 कहाँ होगा? पेरिस फ्रांस में होगा। अगर फीफा महिला विश्व कप 2023 की बात करें तो आयोजन 20 जुलाई से 20 अगस्त 2023 को। मेजबान देश ऑस्ट्रेलिया एवं न्यूजीलैंड। नौवां संस्करण था, शुभंकर तजूनी था। बिहाइंड ग्रेटनेस जो है इसका आदर्श वाक्य था। विजेता स्पेन पहली बार है फीफा महिला विश्व कप। उप विजेता इंग्लैंड। गोल्डन बूट पुरस्कार हिनायत मियाजावा को, गोल्डन बॉल पुरस्कार एताना बोनाटी को मिला है और गोल्डन ग्लव पुरस्कार मिला है मैरी अर्प्स को। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2023 आयोजन उत्तर प्रदेश के चार शहरों में। शुभंकर था जीतू बारह सिंघा, संस्करण था ये तीसरा। खेलो इंडिया हर दिल में देश एंथम के साथ ये खेला गया था। शामिल खिलाड़ियों की उम्र 18 से 25 वर्ष था। उद्घाटन समारोह कहाँ हुआ है? लखनऊ में। समापन समारोह की बात करें तो ये हुआ है वाराणसी में। सर्वश्रेष्ठ पुरुष एथलीट शिव श्रीधर तैराक, सर्वश्रेष्ठ महिला एथलीट सुंगी बांदेक तैराक। पहली बार शामिल किया गया खेल था रोइंग। पहली बार शामिल खेल किया गया था रोइंग। पंजाब यूनिवर्सिटी जो है वो प्रथम स्थान पर रहा। चंडीगढ़ 26 स्वर्ण 17 रजत 26 का कुल उनहत्तर पदक के साथ। दूसरा स्थान पर गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी अमृतसर के 24 स्वर्ण 27 रजत और 17 का कुल अड़सठ पदक के साथ। तीसरा जैन यूनिवर्सिटी कर्नाटक के 16 स्वर्ण 10 रजत और 6 का कुल 32 पदक के साथ। अब आइए देखते हैं कि आगामी खेल का आयोजन स्थल कहाँ कहाँ है। तैंतीसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल पेरिस में खेला जाएगा और ये फ्रांस में कब खेला जाएगा? 2024 में। चौंतीसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल लॉस एंजलिस में होगा अमेरिका में, और ये कब होगा? तो 2028 में होगा। पैंतीसवां ग्रीष्मकालीन खेल ब्रिस्बेन में होगा, ऑस्ट्रेलिया में है ब्रिस्बेन, 2032 में होगा। चौबीसवां शीतकालीन ओलंपिक खेल बीजिंग में होगा हुआ है, मतलब वो चीन में है 2022 में, चौबीसवां शीतकालीन ओलंपिक। पच्चीसवां शीतकालीन ओलंपिक खेल मिलान व कॉर्टिना में होगा, इटली में है, 2026 में होगा। सातवां शीतकालीन युवा ओलंपिक दक्षिण कोरिया में खेला जाएगा 2024 में। चौथा ग्रीष्मकालीन युवा ओलंपिक डकार में खेला जाएगा जो सेनेगल में है, कब खेला जाएगा? तो 2026 में। सैंतीसवां राष्ट्रीय खेल गोवा में खेला गया भारत में 2023 में। अड़तीसवां राष्ट्रीय खेल ये इंपॉर्टेंट है, उत्तराखंड में खेला जाएगा 2024 में। उन्नीसवां एशियाई खेल हांगझू चीन में खेला गया 2023 में। बीसवां एशियाई खेल नगोया जापान में खेला जाएगा, कब खेला जाएगा? 2026 में। अब आइए बात करते हैं इक्कीसवां एशियाई खेल कहाँ खेला जाएगा? दोहा में 2030 में। बाईसवां एशियाई खेल रियाद में खेला जाएगा 2034 में। तेईसवां राष्ट्रमंडल खेल कहाँ होगा? तो विक्टोरिया में, और ये ऑस्ट्रेलिया में है, कब है? तो 2026 में होगा तेईसवां राष्ट्रमंडल खेल। तेईसवां फीफा फुटबॉल विश्व कप अमेरिका, मैक्सिको, कनाडा में खेला जाएगा। फीफा महिला फुटबॉल विश्व कप ऑस्ट्रेलिया एवं न्यूजीलैंड में खेला जाएगा। फीफा अंडर सेवनटीन पुरुष विश्व कप के बारे में भी नहीं चल। फीफा अंडर ट्वेंटी पुरुष विश्व कप इंडोनेशिया में खेला जाएगा 2023 में। फीफा अंडर ट्वेंटी महिला विश्व कप कोस्टारिका 2023 में। तेरहवां विश्व क्रिकेट कप भारत में खेला गया, विजेता रहा ऑस्ट्रेलिया, उपविजेता भारत रहा। चौदहवां विश्व कप क्रिकेट दक्षिण अफ्रीका, जिम्बाब्वे, नामीबिया में 2027 में खेला जाएगा। पंद्रहवां विश्व कप क्रिकेट भारत और बांग्लादेश में खेला जाएगा 2031 में। दसवां आईसीसी चैंपियन ट्रॉफी खेला जाएगा पाकिस्तान में 2025 में। नेक्स्ट बात करते हैं ग्यारहवां आईसीसी चैंपियन ट्रॉफी खेला जाएगा कहाँ? तो भारत में, और कब खेला जाएगा? तो 2029 में। नौवां आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप अमेरिका व वेस्ट इंडीज में खेला जाएगा अगले साल 2024 में। दसवां आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप भारत और श्रीलंका में खेला जाएगा 2026 में। आठवां आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप दक्षिण अफ्रीका में खेला जाएगा 2023 में। पहली विश्व बधिर टी ट्वेंटी चैंपियन केरल में खेला गया 2023 में। पंद्रहवां पुरुष हॉकी विश्व कप जो है वो भुवनेश्वर, राउरकेला, भारत में खेला गया 2023 में। सोलहवां पुरुष हॉकी विश्व कप खेला जाएगा बेल्जियम एवं नीदरलैंड में 2026 में। पंद्रहवां महिला विश्व कप हॉकी खेला जाएगा स्पेन एवं नीदरलैंड में 2022 में। पुरुष रग्बी विश्व कप फ्रांस में खेला जाएगा 2023 में। चौदहवां दक्षिण एशियाई खेल खेला जाएगा पाकिस्तान में 2023 में। उन्नीसवीं विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप जो है बुडापेस्ट हंगरी में खेला गया 2023 में। विश्व सैन्य खेल बोगोटा में खेला जाएगा कोलंबिया में 2023 में। पांचवा खेलो इंडिया यूथ गेम्स आठ शहरों में मध्य प्रदेश में खेला गया 2023 में। तीसरा खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स उत्तर प्रदेश में खेला गया भारत में 2023 में। और विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप भारत में खेला गया 2023 में। अब आइए देखते हैं तेरहवां क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 की बात।
आयोजन भारत में हुआ था 5 अक्टूबर से 19 नवंबर, कुल मैच 48, देश 10, स्टेडियम 10। आधिकारिक शुभंकर ब्लेज और टोंग, आधिकारिक शुभंकर ब्लेज और टोंग था। एंथम सॉन्ग दिल जश्न बोले प्रीतम द्वारा लिखा गया था। Global partner company Mastercard. Final Narendra Modi stadium Ahmedabad में। टूर्नामेंट प्रारूप राउंड रॉबिन एवं knockout. Global ambassador Sachin Tendulkar थे। ब्रांड एम्बेसडर शाहरुख खान। विजेता ऑस्ट्रेलिया छठी बार, उप विजेता भारत, कप्तान रोहित शर्मा, कप्तान ऑस्ट्रेलिया के Pat Cummins. Player of the tournament Virat Kohli, player of the match final में ट्रेविस हेड। सर्वाधिक रन विराट कोहली 765, सर्वाधिक विकेट मोहम्मद शमी 24, सर्वाधिक छक्के रोहित शर्मा इक्यावन लगा है। सबसे तेज शतक जो है वो ग्लेन मैक्सवेल ने लगाया है। टाइम आउट नियम से आउट होने वाले प्रथम बल्लेबाज इस बार रिकॉर्ड बना एंजेला मैथ्यूज श्रीलंका के। विजेता टीम को मिली राशि 33.3 करोड़, उप विजेता टीम की राशि मिला है 16.7 करोड़। सोलहवां इंडियन प्रीमियर लीग 2023 में हुआ। आयोजन जो हुआ था भारत में 31 मार्च से 29 मई 2023। टाइटल प्रायोजक टाटा। विजेता चेन्नई सुपर किंग्स 5 बार, उप विजेता गुजरात टाइटंस। सर्वाधिक शतक शुभमन गिल, सबसे तेज अर्धशतक यशस्वी जायसवाल को, सर्वाधिक रन शुभमन गिल के 851 रन, सर्वाधिक wicket Mohammed Shami 28। Player of the match final में डेविस कॉनवे, सबसे मूल्यवान खिलाड़ी शुभमन गिल, इमर्जिंग प्लेयर यशस्वी जायसवाल। पांचवा खेलो इंडिया यूथ गेम 2023 आयोजन मध्य प्रदेश, 8 शहरों में, शुभंकर आशा चीता। थीम था हिंदुस्तान का दिल धड़का दो। प्रथम था महाराष्ट्र 56 स्वर्ण कुल 161 पदक, दूसरा हरियाणा इकतालीस स्वर्ण कुल 128 पदक के साथ, तीसरे स्थान पर मध्य प्रदेश उनचालीस स्वर्ण कुल 96 पदक के साथ। पहली बार शामिल 5 पानी के खेल हुआ था पांचवा खेलो इंडिया यूथ गेम्स में। Fencing, kayaking, rowing, canoe slams और कैनोइंग, ये 5 खेलों को शामिल किया गया था। ICC player of the month award 2022-23 की बात करें तो अक्टूबर 2023 में रचिन रविंद्र न्यूजीलैंड को और महिला वर्ग में हेले मैथ्यूज वेस्ट इंडीज़ को मिला है। सितंबर 23 में शुभमन गिल को भारत को मिला था पुरुष में और महिला में चमारी अत्तापत्तू श्रीलंका को मिला है। अगस्त 2023 में बाबर आजम पाकिस्तान के, आर्लिन केली आयरलैंड के महिला वर्ग में। 3 याद रखिए काफ़ी है, हर महीने का याद रखना काफ़ी मुश्किल है। प्रमुख खेलों के शुभंकर की हम बात करते हैं तो आइए देखते हैं। 15वां हॉकी विश्व कप 2023 के शुभंकर थे ओली, ओलिवर रिले कछुआ। फीफा महिला विश्व कप 2023 ऑस्ट्रेलिया व न्यूजीलैंड में हुआ, तजूनी इसका शुभंकर था। 22वां फीफा विश्व कप 2022 कतर में हुआ है, लाइव जो है इसके शुभंकर था। अंडर फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप 2022 भारत में हुआ था, ईभा इसके शुभंकर था। पांचवा खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 मध्य प्रदेश में आयोजन हुआ, आशा इसके शुभंकर। 22वां राष्ट्रमंडल खेल 2022 बर्मिंघम इंग्लैंड में हुआ, पेरी बुल जो है इसके शुभंकर है। 24वां शीतकालीन ओलंपिक 2022 बीजिंग चीन में हुआ, बिंग डुएन डुएन जो है इसके शुभंकर है। शीतकालीन पैरा ओलंपिक जो है वो है 2022 में हुआ है बीजिंग चीन में। सुई रॉन रॉन जो है इसके शुभंकर था। उन्नीसवां एशियाई खेल 2023 चीन में चेन चेन कॉन्ग कॉन्ग और लियोन लियोन जो है इसके शुभंकर हैं। तीसरा खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2023 उत्तर प्रदेश में हुआ, जीतू शुभंकर था। एशियन पैरा खेल 2023 हांगझोउ चीन में हुआ, फेई फेई शुभंकर है। ग्रीष्मकालीन ओलंपिक के शुभंकर मिराई तोबा और पैरा ओलंपिक 2021 टोक्यो में जो हुआ उसका शुभंकर सोमाइटी था। छत्तीसवां राष्ट्रीय खेल 2022 गुजरात भारत में हुआ, सावज एशियाई शेर जो है शुभंकर था। और सैंतीसवां राष्ट्रीय खेल 2023 गोवा भारत में हुआ, मोंगा जो है इसके शुभंकर था। सत्रहवां आईसीसी वर्ल्ड कप 2023 भारत के ब्लेज और टोंक जो है इसके शुभंकर था। वर्ल्ड कप 2023 से संबंधित 10 स्टेडियम कौन-कौन था, आइए देख लेते हैं। तो अरुण जेटली स्टेडियम नई दिल्ली, बर Wankhede stadium Mumbai Maharashtra, Muttiah Annamalai Chidambaram stadium Chennai Tamil Nadu, Eden Garden Kolkata, Narendra Modi stadium Ahmedabad Gujarat, Rajiv Gandhi cricket stadium Hyderabad Telangana, MCA international stadium Pune Maharashtra, M Chinnaswamy stadium Bengaluru Karnataka, Himachal Pradesh cricket association stadium Dharamshala Himachal Pradesh, Bharat Ratna Shri Atal Bihari Vajpayee Ekana cricket stadium कहाँ था? लखनऊ था। कुछ खेल परिदृश्य के विविध देख लेते हैं जो वन लाइनर के रूप में। अंडर 19 एशिया कप के लिए उदय सहारन भारतीय टीम के कप्तान होंगे। पहला खेलो इंडिया पैरा गेम्स नई दिल्ली में आयोजित किया जाएगा। पहला खेलो इंडिया पैरा गेम्स नई दिल्ली में आयोजित किया जाएगा। आईसीसी के नए नियम के अनुसार अब नया ओवर 60 सेकंड के अंदर शुरू करना होगा, नहीं तो 5 रन की पेनाल्टी लगेगी 60 सेकंड के अंदर। आईसीसी ने अगले साल होने वाले पुरुष अंडर 19 विश्व कप को श्रीलंका से दक्षिण अफ्रीका स्थानांतरित कर दिया है। रचिन रविंद्र पुरुष न्यूजीलैंड तथा हेले मैथ्यूज महिला वेस्टइंडीज के अक्टूबर माह के ICC player of the month चुना गया। भारत एशियन पैरा गेम्स 2023 में 111 पदक, 29 स्वर्ण, 31 रजत और इक्यावन कांस्य के साथ पांचवें स्थान पर, जबकि चीन 521 पदक के साथ शीर्ष पर रहा। केएल राहुल वनडे विश्व कप में सबसे तेज शतक बासठ गेंदों में लगाने वाले पहले भारतीय बने। शीतल महाजन माउंट एवरेस्ट के पास इक्यावन हजार पाँच सौ फीट की स्काई डाइविंग करने वाली पहली महिला बनी। विराट कोहली वनडे इतिहास में 50 शतक लगाने वाले पहले बल्लेबाज बने। वीरेंद्र सहवाग, डायना एडुल्जी और अरविंद डी सिल्वा को आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया। श्रीलंका के एंजेलो मैथ्यूज टाइम आउट होने वाले पहले बल्लेबाज बने। Mohammed Shami one day world cup में सर्वाधिक विकेट लेने वाले गेंदबाज बने। 2025 में चौबीसवीं एशियाई तीरंदाजी चैंपियनशिप बांग्लादेश में होगा। भारत के उन्नति हुड्डा ने अबू धाबी मास्टर्स 2023 जीता। अमित सरोहा एथलीट एवं पारुल डी परमार बैडमिंटन एशियाई पैरा गेम्स 2023 के उद्घाटन समारोह में भारतीय दल के ध्वजवाहक बने। शुभमन गिल वनडे में सबसे तेज 2000 रन बनाने वाले खिलाड़ी बने। भारत के ग्रैंड मास्टर रौनक साधवानी शतरंज अंडर 20 विश्व चैंपियन बने। नीरज चोपड़ा को लॉरियस एम्बेसडर से सम्मानित किया गया। रोहित शर्मा अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैचों में सबसे ज़्यादा छक्के लगाने वाले बल्लेबाज बन गए। सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल का उद्घाटन पीएम मोदी ने गोवा में किया। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने महिला एशियाई चैंपियन ट्रॉफी 2023 के लिए जूही शुभंकर का अनावरण किया। उन्नीसवें एशियाई खेल 107 पदक के साथ भारत चौथे स्थान पर रहा।
भारत आईसीसी के तीनों फॉर्मेट में नंबर वन बना। भारतीय टीम वनडे इतिहास में तीन हज़ार छक्के लगाने वाले पहली टीम बनी। अमेरिका के न्यूयॉर्क, डेलास और फ्लोरिडा में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 होंगे। अमेरिका के न्यूयॉर्क, डेलास और फ्लोरिडा में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 होंगे। एशियाई खेलों 2023 के उद्घाटन समारोह में भारतीय दल के ध्वजवाहक हरमनप्रीत सिंह हॉकी एवं लवलीना बोरगोहेन मुक्केबाज रहे। आईसीसी वर्ल्ड कप 2023 का एंथम सॉन्ग दिल जश्न बोले रिलीज हुआ। इलान बेनिल बलारिवान ने रियो निशानेबाजी विश्व कप में स्वर्ण पदक जीता। जर्मनी ने सर्बिया को हराकर पहली बार बास्केटबॉल विश्व कप जीता। विराट कोहली वनडे में सबसे तेज तेरह हज़ार रन बनाने वाले खिलाड़ी बने। कनाडा के डेनियल मैकगेही कनाडा के डेनियल मैकगेही पहले ट्रांसजेंडर क्रिकेटर बनी और आर प्रज्ञानंद फीडे विश्व कप के उप विजेता बने आर प्रज्ञानंद। नीरज चोपड़ा भाला फेंक स्पर्धा में अट्ठासी दशमलव एक सात मीटर में स्वर्ण पदक जीतकर विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय एथलीट बने। खेलो इंडिया महिला लीग का नया नाम अस्मिता लीग होगा। भारत के अनाहत सिंह ने एशियाई जूनियर स्क्वैश चैंपियनशिप 2023 में लड़कियों के अंडर सत्रह वर्ग में स्वर्ण पदक जीता। दूती चंद को डोपिंग के कारण चार साल के लिए प्रतिबंधित किया गया। प्रिया मलिक ने अंडर ट्वेंटी विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता। विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 में भारतीय दल का नेतृत्व नीरज चोपड़ा ने किया। भारतीय खेल प्राधिकरण ने umbrella campaign cheer for India के तहत एक लघु फिल्म श्रृंखला हल्ला बोल लॉन्च की। महाराष्ट्र के आदित्य एस सामंत भारत के तिरासवें ग्रैंड मास्टर बने। फीडे रैंकिंग में भारत के सर्वोच्च शतरंज खिलाड़ी जीएम गुकेश बने। विराट कोहली ने वेस्टइंडीज के खिलाफ पाँच सौवां अंतर्राष्ट्रीय मैच खेलकर सर डॉन ब्रैडमैन के रिकॉर्ड के बराबरी की। शाहरुख खान को आईसीसी विश्व कप 2023 का ब्रांड एम्बेसडर चुना गया। स्पेन के कार्लोस अल्कराज ने चार बार के गत चैंपियन नोवाक जोकोविच को हराकर अपना पहला विंबलडन खिताब जीता। मार्केटा वोंद्रोसोवा विंबलडन 2023 में ओपन एरा में महिला एकल चैंपियनशिप जीतने वाली पहली गैर वरीयता प्राप्त खिलाड़ी बनी। बैंकॉक में आयोजित एशियाई एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 में भारत 27 पदकों के साथ तीसरे स्थान पर रहा, जबकि जापान प्रथम पर रहा। चौंतीसवें जीव विज्ञान ओलंपियाड में भारत पदक तालिका में शीर्ष पर रहा। भारत के लक्ष्य सेन ने चीन के ली सिंग फेंग को हराकर कनाडा ओपन जीता। शेख तलाल फहद अल अहमद एशियाई ओलंपिक परिषद के अध्यक्ष बने। विश्व तीरंदाजी युवा चैंपियनशिप 2023 में भारत दूसरे स्थान पर रहा। पार्थ सालुंके रिकर्व वर्ग में स्वर्ण पदक जीतने वाले प्रथम पुरुष तीरंदाज बने। बीसीसीआई ने अजीत अगरकर को सीनियर पुरुष चयन समिति का अध्यक्ष बनाया। श्रेयंका पाटिल महिला कैरेबियन प्रीमियर लीग डब्ल्यूसीपीएल का हिस्सा बनने वाली पहली भारतीय क्रिकेटर बनी। भारत ने कुवैत को हराकर सैफ चैंपियनशिप 2023 खिताब जीता। नीरज चोपड़ा ने लॉजेन डायमंड लीग 2023 में शीर्ष स्थान प्राप्त किया। पुर्तगाल के स्टार फुटबॉलर क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने 200 अंतर्राष्ट्रीय मैच खेलने का गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया। 200 अंतर्राष्ट्रीय मैच। फीफा पुरुष फुटबॉल रैंकिंग में भारत सौवें स्थान पर रहा, शीर्ष अर्जेंटीना।
भवानी देवी ने एशियाई चैंपियनशिप में पदक, कांस्य पदक जीतने वाली पहली भारतीय तलवारबाज बनी। सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों के लिए मोगा नामक शुभंकर लॉन्च किया गया। मोगा। अंडर सेवनटीन एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में अंकुश ने फ्री स्टाइल में पचपन किलोग्राम भार वर्ग में स्वर्ण पदक जीता। सुनील कुमार ने एशियाई अंडर ट्वेंटी एथलेटिक्स चैंपियनशिप में डेकाथलॉन स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता। अब आइए देखते हैं सबसे इम्पोर्टेंट Chapter करंट अफेयर्स, नवीनतम पुस्तकें एवं लेखक। आइए एक एक देखते हैं। दो पलकों की छाव में, दो पलकों की छाव में पुस्तक के लेखक है डॉक्टर हेमा जोशी। सिंधिया और अठारह सौ सत्तावन के लेखक हैं doctor Rakesh Pathak. Building partnership के लेखक हैं captain Himadri Das, Himadri Das. Cold blooded love के जो लेखक हैं Girish Dutt Shukla. The day I become a runner, the day I become a runner S Chattopadhyay का। रिवर्स स्विंग अशोक टंडन द्वारा लिखी गई पुस्तक है। The book of life my dance with Buddha for success Vivek Agnihotri द्वारा लिखी गई पुस्तक है। जी ट्वेंटी एट दो हज़ार तेईस the road map to India presidency B Srinivasan के द्वारा लिखी गई पुस्तक है। Twenty years of G twenty Rajat Kathuria और प्रतीक कुकरेजा द्वारा लिखी गई पुस्तक है। Fire on the Ganga life among the dead in Banaras Radhika Iyengar द्वारा लिखी गई पुस्तक है। वेस्टर्न लेन, वेस्टर्न लेन लिखा गया है चेतना मारू के द्वारा पुस्तक। Pitch side my life in Indian cricket Amrit Mathur के द्वारा लिखी गई पुस्तक है। Heritage tree of Goa P M P S Sreedhar Pillai के द्वारा लिखा गया है heritage tree of Goa. The life vision and song of Kabir Vipul Rikhi द्वारा लिखी गई है। मानसून अभय के द्वारा लिखी गई पुस्तक है। How prime minister decide Neeraj Chaudhary द्वारा लिखी गई है। How prime minister decide Neerja Chaudhary द्वारा लिखी गई पुस्तक है। कारगिल एक यात्री की जुबानी ऋषि राज के द्वारा लिखी गई पुस्तक है। Doctor A P J Abdul Kalam memories never die doctor Y S Rajan के द्वारा लिखी गई पुस्तक है। As the wheel turners Ranjit Pratap के द्वारा लिखी गई पुस्तक है। Krishna the seventh sense Debashish Chatterjee द्वारा लिखी गई पुस्तक है। Prism the ancestral abode of rainbow लिखा गया है विनोद मनकारा के द्वारा। मास्टर रेजिडेंशियल रियल एस्टेट लिखा गया है असिंदर आर सिंह के द्वारा। The Yoga Sutra for children लिखा गया है रूपा पाई के द्वारा। रिबेल्स अगेंस्ट द राज लिखा गया है रामचंद्र गुहा के द्वारा। आज़ादी लिखा गया है अरुंधति राय के द्वारा, अरुंधति राय के द्वारा आज़ादी। भारत के वित्त मंत्री पुस्तक लिखा गया है ए के भट्टाचार्य के द्वारा। रिंग साइड, रिंग साइड लिखा गया है जी ए तरडा के द्वारा, जी ए दरड़ा के द्वारा। अजय टू योगी आदित्यनाथ लिखा गया है शांतनु गुप्ता के द्वारा, शांतनु गुप्ता के द्वारा Ajay to Yogi Adityanath. Master residential real estate लिखा गया है अश्विन, अश्विंदर सिंह द्वारा। The power of one thought लिखा गया है बी के शिवानी के द्वारा, बी के शिवानी के द्वारा। गट्स एडमिस्ट ब्लड बैथ लिखा गया है आदित्य भूषण के द्वारा। द गोल्डन ईयर्स लिखा गया है रस्किन बॉन्ड के द्वारा, the golden years. Make in India, make in India seventy five years of business and enterprises लिखा गया है अमिताभ कांत के द्वारा। रिफ्लेक्शंस, रिफ्लेक्शंस लिखा गया है श्री नारायण बाघुल के द्वारा। स्मोक एंड एसेज लिखा गया है अमिताभ घोष के द्वारा, smoke and ashes. Sachin at fifty celebrating a maestro लिखा गया है बोरिया मजुमदार के द्वारा।
आज़ाद, आज़ाद लिखा गया है गुलाम नबी आज़ाद के द्वारा। गांधी सियासत और कम्युनलिज्म लिखा गया है पीयूष बाबले के द्वारा। चित्रे, चित्रे लिखा गया है पेरुमल मुरुगन के द्वारा। India's vaccine growth story Sajjan Singh Yadav के द्वारा लिखी गई है। A matter of heart education in India के द्वारा लिखा गया अनुराग बेहर को। बार एंड वुमेन लिखा गया है डॉक्टर एम ए हसन के द्वारा। Bipin the man behind the uniform लिखा गया है रचना विश्वास रावत के द्वारा। As good as my word K M Chandrasekhar के द्वारा लिखी गई है। Mundaka Upanishad the bridge to mortality लिखा गया है डॉक्टर कर्ण सिंह के द्वारा। विक्ट्री सिटी लिखा गया है सलमान रुश्दी के द्वारा। वंडर्स किंग एंड मर्चेंट्स लिखा गया है डॉक्टर पैंगी मोहन के द्वारा। The poverty of political economics लिखा गया है मेघनाथ देसाई के द्वारा। Modi shaping a global order in flux विदेश मंत्री एस जयशंकर द्वारा लिखी गई है। Fork in the road my day at R B I and behind C Rangarajan के द्वारा लिखी गई पुस्तक है। ब्रेकिंग बैरियर जो लिखा गया है काकी माधव राव के द्वारा। तुम पहले क्यों नहीं आए लिखा गया था कैलाश सत्यार्थी द्वारा, तुम पहले क्यों नहीं आए। ह्यूमन एनाटॉमी ए के द्विवेदी द्वारा लिखा गया पुस्तक है। अंबेडकर ए लाइफ शशि थरूर द्वारा लिखी गई पुस्तक है अंबेडकर ए लाइफ। क्रांतिकारी लिखा गया है संजीव सान्याल के द्वारा। जादूनामा जावेद अख्तर के द्वारा। Irrfan Khan a life in movie Shubhra Gupta के द्वारा लिखी गई पुस्तक है। India's knowledge supremacy the new dawn doctor Ashwini Fernandes के द्वारा लिखी गई पुस्तक है। Brave arts of Bharat Vikram Sampath के द्वारा लिखी गई पुस्तक है। The Chipko movement a people's history Shekhar Pathak के द्वारा लिखी गई पुस्तक है। Miracles of face yoga Mansi Gulati के द्वारा लिखी गई पुस्तक है। The light we carry overcoming in uncertain times Michelle Obama के द्वारा लिखी गई है। Fit at any age P V Iyer के द्वारा लिखी गई पुस्तक है। The Indian navy at 75 reminiscing the voyage Ranjit Birai तथा अरितना बनर्जी द्वारा। दिल्ली यूनिवर्सिटी सेलिब्रेटिंग 1000 ग्लोरियस ईयर्स हरदीप सिंह पुरी के द्वारा। न्यूक्लियराइजेशन ऑफ एशिया लिखा गया है रेने नाबा के द्वारा। विनिंग द इनर बैटल लिखा गया है शेन वॉटसन के द्वारा, winning the inner battle. Nalanda until we meet again लिखा गया है Gautam Bora. Now you breathe लिखा गया है राखी कपूर के द्वारा। From dependence to self reliance लिखा गया है डॉक्टर बिमल जलान द्वारा। एक कंफ्यूज माइंड स्टोरी लिखा गया है I R S साहिल सेठ के द्वारा। The philosophy of modern song लिखा गया है बॉब डायलन द्वारा। जीते जी इलाहाबाद, जीते जी इलाहाबाद लिखा गया है ममता कालिया के द्वारा। अंबेडकर ए लाइफ लिखा गया है शशि थरूर के द्वारा। India economy from Nehru to Modi लिखा गया है पुलापे बाल कृष्णा के द्वारा। Indian banking in retrospect 75 years of independence लिखा गया आशुतोष के द्वारा। When the heart speaks memoirs of जो है कार्डियोलॉजिस्ट लिखा गया है उपेंद्र कौल के द्वारा। Forging metal Nripendra Rao and the Nayanar story लिखा गया है पवन सिंह द्वारा। अंबेडकर एंड मोदी लिखा गया है इलैया राज द्वारा। रजनी के मंत्र लिखा गया है पीसी बालसुब्रमण्यम के द्वारा। Will power लिखा गया है सोजर्ड मॉरिन के द्वारा। और लॉकडाउन लिरिक्स लिखा गया है संयुक्ता दास के द्वारा लिखा गया है लॉकडाउन लिरिक्स संयुक्ता।
अगला चैप्टर है महत्वपूर्ण दिवस एवं उनके विषय एवं थीम। 26 नवंबर को मनाया गया विश्व सतह परिवहन दिवस और इस बार का थीम था सतत परिवहन सतत विकास, सतत परिवहन सतत विकास। 21 नवंबर को मनाया जाता है विश्व टेलीविज़न दिवस, इस बार का थीम था एसेसिबिलिटी। 20 नवंबर को विश्व बाल दिवस मनाया गया for every child every right theme के साथ। अगला है 19 नवंबर को अंतर्राष्ट्रीय पुरुष दिवस मनाया गया जीरो मेल सुसाइड से। 17 नवंबर को अंतर्राष्ट्रीय छात्र दिवस मनाया गया, थीम था learning behind border a global perspective. 16 नवंबर को अंतर्राष्ट्रीय सहिष्णुता दिवस मनाया गया, tolerance a path of peace and reconciliation. 16 नवंबर को राष्ट्रीय प्रेस दिवस भी मनाया गया, media in the era of artificial intelligence. 11 नवंबर को मनाया गया राष्ट्रीय शिक्षा दिवस, एक सतत भविष्य के लिए अभिनव शिक्षा। विश्व रेडियोग्राफी दिवस मनाया गया 8 नवंबर को, रोगी सुरक्षा का जश्न थीम के साथ। अंतर्राष्ट्रीय बायोस्फीयर दिवस रिजर्व दिवस मनाया गया 3 नवंबर को, इट्स अबाउट लाइफ थीम के साथ। 1 नवंबर को विश्व शाकाहारी दिवस मनाया गया, celebrating for a good causes के साथ। 31 अक्टूबर को राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया गया, लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती के। 24 अक्टूबर को संयुक्त राष्ट्र दिवस मनाया गया, equality freedom and justice for all. विश्व पोलियो दिवस 24 अक्टूबर को मनाया गया, माताओं और बच्चों के लिए एक स्वस्थ भविष्य। अंतर्राष्ट्रीय गरीबी उन्मूलन दिवस मनाया गया, सभ्य कार्य और सामाजिक सुरक्षा सभी के लिए सम्मान व्यवहार में लाना। विश्व खाद्य दिवस मनाया गया 16 अक्टूबर को, water is life water is food leave no one behind theme के साथ। विश्व गठिया दिवस 12 अक्टूबर को मनाया गया, living with an R M D at all stages of life theme के साथ। विश्व शिक्षक दिवस 5 अक्टूबर को मनाया गया, the teacher we need for a education we want the global theme के साथ। विश्व पशु दिवस 4 अक्टूबर को मनाया गया, थीम था ग्रेट या स्मॉल लव देम ऑल। 28 सितंबर को मनाया गया विश्व रेबीज दिवस, थीम था all for eye one health for all. विश्व पर्यटन दिवस मनाया गया 27 सितंबर को, इस बार का थीम था पर्यटन और हरित निवेश, पर्यटन और हरित निवेश। विश्व पर्यावरण स्वास्थ्य दिवस 26 सितंबर को मनाया गया, global environmental public health standing up to protect everyone's. 21 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस मनाया गया, action for peace our ambition for a global goals, hashtag global goals. विश्व ओजोन दिवस 16 सितंबर को मनाया गया, Montreal protocol fixing the ozone layer and reducing climate. अगला है 8 सितंबर को मनाया गया अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस, संक्रमण में दुनिया के लिए साक्षरता को बढ़ावा देना। 29 अगस्त को मनाया गया राष्ट्रीय खेल दिवस, खेल एक समावेशी और फिट समाज को सक्षम बनाते हैं। महिला समानता दिवस 26 अगस्त को मनाया गया, एम्ब्रेस इक्विटी। सद्भावना दिवस 20 अगस्त को मनाया गया, promote nation integration and communal harmony. विश्व मानवतावादी दिवस 19 अगस्त को मनाया गया, नो मैटर व्हाट। विश्व अंगदान दिवस मनाया गया 13 अगस्त को, step up of volunteer need more organ donate to fill the lacunas.
विश्व हेपेटाइटिस दिवस 28 जुलाई को मनाया गया, हम इंतजार नहीं कर रहे हैं। 22 जुलाई को विश्व मस्तिष्क दिवस मनाया गया, मस्तिष्क स्वास्थ्य और विकलांगता किसी को भी पीछे न छोड़े थीम के साथ। नेल्सन मंडेला अंतर्राष्ट्रीय दिवस 18 जुलाई को मनाया गया, जलवायु भोजन एवं एकजुटता थीम के साथ। 17 जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय न्याय दिवस, सामाजिक न्याय के लिए बाधाओं पर काबू पाना और अवसरों को ये थीम के साथ मनाया गया अंतर्राष्ट्रीय न्याय दिवस। 12 जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय मलाला दिवस मनाया गया, इस बार का थीम था I am Malala. विश्व जनसंख्या दिवस 11 जुलाई को मनाया गया और इस बार का थीम था लैंगिक समानता की शक्ति को उजागर करना। 1 जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता दिवस मनाया गया, सतत विकास के लिए सहकारिता थीम के साथ। 29 जून को मनाया गया राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस, थीम था सतत विकास लक्ष्यों की निगरानी के लिए राज्य संकेतक ढांचे। 23 जून को मनाया गया लेट्स मूव अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस। 21 जून को नौवां अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया गया और इस बार का थीम था योग फॉर वसुधैव कुटुम्बकम, एक पृथ्वी एक परिवार एक भविष्य। 20 जून को विश्व शरणार्थी दिवस, घर से दूर आशा। 14 जून को विश्व रक्तदाता दिवस मनाया गया, रक्त दो प्लाज्मा दो, जीवन साझा करो अक्सर साझा करो। विश्व बाल श्रम निषेध दिवस 12 जून को मनाया गया, सभी के लिए सामाजिक न्याय, बाल श्रम का अंत। 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया गया, प्लास्टिक प्रदूषण का समाधान थीम के साथ। 21 मई को विश्व तंबाकू निषेध दिवस मनाया गया, हमें भोजन की आवश्यकता है, तंबाकू की नहीं। नेक्स्ट देखते हैं 24 मई को मनाया गया भारतीय राष्ट्रमंडल दिवस, forging a sustainable and peaceful common future. विश्व प्रवासी पक्षी दिवस 13 मई को मनाया गया, जल और प्रवासी पक्षियों के लिए इसका महत्व। 26 अप्रैल को मनाया गया विश्व बौद्धिक संपदा दिवस, महिला और आईपी त्वरित नवाचार और रचनात्मक थीम के साथ। 25 अप्रैल को मनाया गया विश्व मलेरिया दिवस, 25 अप्रैल को शून्य मलेरिया देने का समय, निवेश नवाचार कार्यान्वयन थीम के साथ। विश्व पृथ्वी दिवस 22 अप्रैल को मनाया गया, हमारे ग्रह में निवेश करो थीम के साथ। विश्व क्षय रोग दिवस मनाया गया 24 मार्च को, हाँ हम टीबी को समाप्त कर सकते हैं, हाँ हम टीबी को समाप्त कर सकते हैं थीम के साथ। विश्व जल दिवस मनाया गया 22 मार्च को, जल और स्वच्छता संकट को हल करने के लिए परिवर्तन में तेजी लाना। बिहार राज्य स्थापना दिवस 22 मार्च को मनाया गया, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, युवा शक्ति बिहार की प्रगति थीम के साथ। नेक्स्ट है विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस 15 मार्च को मनाया गया, empowering consumers through clean energy transition के साथ। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस digit all innovation and technology for gender equality theme के साथ मनाया गया 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस। 3 मार्च को विश्व वन्यजीव दिवस मनाया गया, partnership for wild life conservation theme के साथ। 28 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया गया, थीम था global science for global wellbeing. विश्व आर्द्र भूमि दिवस 2 फरवरी को मनाया गया, it's time for wetland restoration.
25 जनवरी को मनाया गया राष्ट्रीय पर्यटन दिवस ग्रामीण फॉर सामुदायिक केंद्रित पर्यटन थीम के साथ। राष्ट्रीय मतदाता दिवस 25 जनवरी को मनाया गया, वोटिंग बेमिसाल है, मैं बस वोट दूंगा थीम के साथ। राष्ट्रीय युवा दिवस 12 जनवरी को मनाया गया, इस बार का थीम था विकसित युवा विकसित भारत, विकसित युवा विकसित भारत। विश्व हिंदी दिवस 10 जनवरी को मनाया गया, हिंदी को जनमत की भाषा बनाना बगैर उनकी मातृभाषा की महत्ता भूले। प्रवासी भारतीय दिवस 9 जनवरी को मनाया गया, प्रवासी अमृत काल में भारत की प्रगति के लिए विश्वसनीय भागीदार थीम के साथ। विश्व मृदा दिवस 5 दिसंबर को मनाया गया, soil where food beings theme के साथ, ये 2022 का है। कुछ पखवाड़ा माह है, विश्व विरासत सप्ताह जो है 19 से 25 नवंबर 2023 को। विश्व अंतरिक्ष सप्ताह 4 से 10 अक्टूबर 2023, विषय था अंतरिक्ष और उद्यमिता। विश्व जल सप्ताह 20 से 24 अगस्त 2023, जल एक आसान संकट के साथ। विश्व स्तनपान सप्ताह 1 से 7 अगस्त 2023 मनाया गया, थीम था आइए स्तनपान कराए और काम करे काम करे। पांचवा पोषण पखवाड़ा 20 मार्च से 3 अप्रैल 2023, विषय था सभी के लिए पोषण स्वस्थ भारत की ओर एक साथ। सुशासन सप्ताह 19 से 25 दिसंबर 2022, विश्व अंतरिक्ष सप्ताह 4 से 10 अक्टूबर 2022, थीम था स्पेस एंड सस्टेनेबिलिटी। वन्यजीव सप्ताह 2 से 8 अक्टूबर 2022 के। संयुक्त राष्ट्र द्वारा घोषित वर्ष है 2019 को देशीय भाषाओं का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष, 2020 में पौधों के स्वास्थ्य हेतु अंतर्राष्ट्रीय वर्ष, नर्स एवं दाई का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष, 2021 शांति एवं विकास हेतु अंतर्राष्ट्रीय वर्ष, 2022 में कुटीर मत्स्यिक एवं मत्स्य पालन हेतु अंतर्राष्ट्रीय वर्ष, 2023 को घोषणा किया गया है अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष और 2024 जो अगले साल है वो उष्णगणों का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया गया है। अंतर्राष्ट्रीय दशक में 2022 से 32 तक स्वदेशी भाषाओं का अंतर्राष्ट्रीय दशक, 2021 से 30 तक संयुक्त राष्ट्र परिस्थितिकी बहाली दिवस, 2019 से 28 शांति का दशक नेशनल मंडेला दशक और 2018 से 27 गरीबी उन्मूलन हेतु अंतर्राष्ट्रीय दशक घोषणा किया गया है। नेक्स्ट चैप्टर है महत्वपूर्ण सम्मेलन समारोह, ये सेकेंड लास्ट चैप्टर है। आइए देखते हैं भारत में पहली जी ट्वेंटी शेरपा बैठक उदयपुर राजस्थान में, संयुक्त राष्ट्र जैव विविधता सम्मेलन कोप फिफ्टीन मॉन्ट्रियल कनाडा में हुआ था। एक सौ आठवां भारतीय विज्ञान कांग्रेस नागपुर महाराष्ट्र में, सत्रहवां भारत प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन 2023 इस बार कहाँ हुआ था? इंदौर मध्य प्रदेश में। बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन फिजी में, सातवां सातवां अंतर्राष्ट्रीय धर्म धर्म सम्मेलन भोपाल मध्य प्रदेश में। वैश्विक बाजरा श्री अन्न सम्मेलन जो हुआ है वो नई दिल्ली में हुआ है। संयुक्त राष्ट्र जल सम्मेलन 2023 न्यूयॉर्क अमेरिका में। पहला जी ट्वेंटी आपदा जोखिम न्यूनीकरण कार्य समूह की बैठक गांधीनगर गुजरात में। दूसरी जी ट्वेंटी शेरपा बैठक जो हुआ था वो कुमारकोम केरल में। दूसरी महिला ट्वेंटी डब्ल्यू ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय बैठक जयपुर राजस्थान में। पहला वैश्विक बौद्ध शिखर सम्मेलन जो हुआ है वो नई दिल्ली में हुआ है। छठा हिंद महासागर सम्मेलन 2023 कहाँ हुआ है? ढाका बांग्लादेश में। बत्तीसवां अरब लीग शिखर सम्मेलन 2023 जेद्दा सऊदी अरब में हुआ। G twenty labour engagement group की बैठक पटना बिहार में। G twenty labour engagement group की बैठक कहाँ हुआ था? तो पटना बिहार में। तीसरी G twenty tourism working group के बैठक जो हुआ है वो श्रीनगर में हुआ है। छिहत्तरवीं विश्व स्वास्थ्य सभा 2023 की बैठक कहाँ हुआ है? जिनेवा स्विट्जरलैंड में। जी ट्वेंटी पर्यटन कार्य समूह के पर्यटन मंत्री स्तरीय बैठक 2023 गोवा में।
अर्बन ट्वेंटी you twenty memorial शिखर सम्मेलन 2023 के बैठक कहाँ? अहमदाबाद गांधीनगर में। तीसरा जी ट्वेंटी शेरपा बैठक हम्पी कर्नाटक भारत में। जी ट्वेंटी का वैश्विक खाद्य नियामक शिखर सम्मेलन 2023 नई दिल्ली में। नेक्स्ट देखते हैं आठवां वर्ल्ड रोबोट्स कॉन्फ्रेंस 2023 कहाँ हुआ था? बीजिंग चीन में। पंद्रहवां ब्रिक्स सम्मेलन 2023 दक्षिण अफ्रीका में। संरचनात्मक अखंडता पर तीसरा अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन आइकॉन्स 2023 मामलापुरम तमिलनाडु में। ई गवर्नेंस पर छत्तीसवां राष्ट्रीय सम्मेलन 2023 इंदौर मध्य प्रदेश में। बी ट्वेंटी समिट इंडिया 2023 नई दिल्ली में। भारत अफ्रीकी अंतर्राष्ट्रीय मोटा अनाज सम्मेलन नैरोबी केन्या में। बयालीसवां तैंतालीसवां आसियाना शिखर सम्मेलन 2023 कहाँ हुआ? जकार्ता इंडोनेशिया में। अठारहवें पूर्वी एशिया एवं बीसवें आसियान भारत शिखर सम्मेलन जकार्ता इंडोनेशिया में। आठवां जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023, अठारहवां जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 नई दिल्ली में। चौदहवां वर्ल्ड स्पाइस कांग्रेस 2023 नवी मुंबई महाराष्ट्र में हुआ। G twenty infrastructure working group का बैठक कहाँ हुआ था? खजुराहो मध्य प्रदेश में। नेशनल स्मार्ट सिटी कॉन्फ्रेंस 2023 कहाँ हुआ? इंदौर मध्य प्रदेश में। पांचवा विश्व कॉफी सम्मेलन 2023 कहाँ हुआ? बेंगलुरु कर्नाटक में। एआई सुरक्षा शिखर सम्मेलन 2023 कहाँ? बर्मिंघम शायर ब्रिटेन में हुआ। दूसरा ग्लोबल मीडिया कांग्रेस कहाँ? अबू धाबी में यूएई में। जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र की अट्ठाईसवीं बैठक कॉप ट्वेंटी एट कहाँ हुआ? तो दुबई संयुक्त अरब अमीरात में। नौवां भारतीय अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2023 कहाँ हुआ? फरीदाबाद हरियाणा में। अब आइए देखते हैं रिजर्व बैंक द्वारा जारी नवीनतम मौद्रिक दरें कौन कौन है। बैंक दरें छः दशमलव सात पाँच परसेंट है, रेपो दर छः दशमलव पाँच जीरो प्रतिशत, रिवर्स रेपो दर तीन दशमलव तीन पाँच प्रतिशत है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, प्रश्न में पूछा जाता है। सी आर आर चार दशमलव पाँच परसेंट, एस एल आर अठारह दशमलव जीरो जीरो प्रतिशत, एम एस एफ छः दशमलव सात पाँच प्रतिशत। एक दिसंबर दो हज़ार तेईस की स्थिति के अनुसार है ये रिजर्व बैंक द्वारा जारी मौद्रिक दरें। भारत मंडपम के महत्वपूर्ण तथ्य देख लेते हैं। दिल्ली के प्रगति मैदान में स्थित एक अंतर्राष्ट्रीय प्रदर्शनी सह सम्मेलन केंद्र, जिसे भारत मंडपम के नाम से जाना जाता है। उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा 26 जुलाई 2023 को किया गया। इसका नाम भारत मंडपम भगवान बसवेश्वर के अनुभव मंडपम की अवधारणा से प्रेरित है। भगवान बसवेश्वर। इसके वास्तुकार हैं संजय सिंह एवं साइमन एन ए एफ स्पेनिश के। इसका निर्माण Shapoorji Pallonji and company limited ने किया है। इसका संचालन एवं प्रबंधन I T P O द्वारा किया जाता है, जो भारत सरकार के वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के तहत एक व्यापार संवर्धन एजेंसी है। इसका आकार अंडाकार है। इसके उच्चतम स्तर पर विंडो टू दिल्ली है, जिसमें से कर्तव्य पथ, इंडिया गेट और राष्ट्रपति भवन देखा जा सकता है। इसके उच्चतम स्तर पर सात हज़ार लोगों की बैठने की व्यवस्था है। विश्व की सबसे बड़ी नटराज प्रतिमा दिल्ली के प्रगति मैदान में स्थित भारत मंडपम के सामने अष्ट धातु से बनी दुनिया के सबसे बड़ी नटराज प्रतिमा स्थापित की गई है। सत्ताईस फुट ऊंची अट्ठारह टन वजनी इस मूर्ति को तमिलनाडु के स्वामी मल्लई के राधा कृष्ण सतपति ने तैयार किया है।
भारत का नया संसद भवन महत्वपूर्ण तथ्य, पीएम मोदी ने नए संसद भवन का उद्घाटन 28 मई 2023 को विनय दामोदर सावरकर की 140वीं जयंती के अवसर पर किया, जिसकी आधारशिला पीएम मोदी ने 10 दिसंबर 2020 को रखी थी। उद्घाटन को चिन्हित करने के लिए पचहत्तर रुपये का सिक्का लॉन्च किया। नया भवन सेंट्रल विस्टा परियोजना का हिस्सा है, जिनका निर्माण टाटा लिमिटेड ने नौ सौ इकहत्तर करोड़ रुपये की अनुमानित लागत से किया है। भवन की design HP design and planning company ने किया है। त्रिभुजाकार आकार वाले भवन का क्षेत्रफल चौंसठ हज़ार पाँच सौ वर्ग मीटर है। नए संसद भवन के संयुक्त सत्र में कुल बहत्तर सौ बारह सौ बहत्तर लोग बैठ सकते हैं, बारह सौ बहत्तर। नए संसद भवन के लोकसभा सदन में आठ सौ अठासी सदस्यों तथा राज्यसभा सदन में तीन सौ चौरासी सदस्यों की बैठने की व्यवस्था होगी। नए संसद भवन के वास्तुकार बिमल पटेल हैं। भारत के प्रमुख रामसर साइटें की अगर बात करते हैं तो सारबुक आर्द्रभूमि संरक्षण रिजर्व जम्मू कश्मीर का ये पचहत्तरवा जो था वो रामसर साइट था, ये इंपॉर्टेंट है। एक दो और देख लेते हैं, हाईगम आर्द्रभूमि संरक्षण रिजर्व जम्मू कश्मीर में है, थाने क्रिक महाराष्ट्र में है। ये सब है प्रमुख जो है रामसर साइटें हैं। और भारत में अभी तक कितने रामसर साइटें हो चुके हैं तो वर्तमान में भारत में रामसर साइटों की संख्या पचहत्तर है। भारत में किस राज्य में सर्वाधिक रामसर साइट है तो तमिलनाडु में है, और कितने हैं तो चौदह हैं। आइए देखते हैं मिशन चंद्रयान थ्री के महत्वपूर्ण तथ्य। चंद्रयान थ्री को 14 जुलाई 2023 को आंध्र प्रदेश के हरिकोटा से लॉन्च किया गया था। एस सोमनाथ की अध्यक्षता में ये लॉन्च किया गया था। L V M three M four rocket से तेईस अगस्त 2023 को सफलतापूर्वक चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर पहुंच गया। इस तरह भारत चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर उतरने वाला पहला देश बन गया। इसमें तीन मॉड्यूल है, प्रोपल्शन मॉड्यूल, लैंडर मॉड्यूल और रोवर मॉड्यूल। लैंडर को विक्रम तथा रोवर को प्रज्ञान नाम दिया गया है। चंद्रयान टू को 22 जुलाई 2019 के के सिवन की अध्यक्षता में इसरो द्वारा G S L V mark three rocket से लॉन्च किया गया था। भारत सरकार की आगामी क्या क्या लक्ष्य है ये भी फटाफट देख लेते हैं। ये भी कई बार पूछा जाता है कि कालाजार को पूरी तरह समाप्त करने का लक्ष्य कब तक है, 2023 तक। ब्रॉडगेज रूट्स के 100% विद्युतीकरण का लक्ष्य 2023 तक। उर्वरक क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनाने का लक्ष्य 2023। भारत में सेमीकंडक्टर रिसर्च सेंटर स्थापना करने का लक्ष्य 2024। कृषि में शून्य डीजल उपयोग, नवीकरणीय ऊर्जा का इस्तेमाल 2024। किसानों की आय दोगुना करने का लक्ष्य पहले 2022 था, अब 2024 है। ये भी बढ़ते रहेगा। भारत सरकार का जो भी लक्ष्य रहता है वो बढ़ता ही है। सबके लिए आवास मुहैया कराने का लक्ष्य पहले 2022, अब 2024 है। हर घर में नल से जल स्वच्छ जल आपूर्ति का लक्ष्य 2024। डिजिटल रेडियो लॉन्च करने का लक्ष्य 2024। 100 नए एयरपोर्ट विकसित करने का लक्ष्य 2025। सभी गांवों में ऑप्टिकल फाइबर बिछाने का लक्ष्य 2025। भारत को 5 ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनाने का लक्ष्य 2025 तक है। भारत को टीबी मुक्त देश बनाने का लक्ष्य 2025। पेट्रोल में एथेनॉल 20% मिश्रित करने का लक्ष्य है 2025 तक। दूध प्रसंस्करण क्षमता को दोगुना 108 मिलियन टन करना 2025 तक। 100 मीट्रिक टन कोयला गैसीकरण प्राप्त करने का लक्ष्य 2030।
सेवा के क्षेत्र में एक ट्रिलियन डॉलर निर्यात का लक्ष्य 2030, कुल कार्बन उत्सर्जन में एक अरब टन की कमी 2030, विश्व की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनाने का लक्ष्य 2030, भारतीय रेलवे को नेट जीरो कार्बन उत्सर्जक बनाने का लक्ष्य 2030 है। भारत से पूर्ण रूप से मलेरिया उन्मूलन का लक्ष्य है 2030, कुल वाहन में 30% इलेक्ट्रिक वाहन करने का लक्ष्य 2030 तक है, 30% इलेक्ट्रिक वाहन 2030 तक। एच I V AIDS को खत्म करने एवं मलेरिया उन्मूलन 2030, 500 गीगावाट अक्षय ऊर्जा प्राप्त करने का लक्ष्य 2030, 280 गीगावाट सौर ऊर्जा प्राप्त करने का लक्ष्य 2030, चंद्रमा पर अंतरिक्ष यात्री भेजने का लक्ष्य 2040, हाइड्रोफ्लोरोकार्बन के उपयोग में 80% तक कम करना 2047, भारत के ऊर्जा स्वतंत्र देश बनाने का लक्ष्य 2047 है। मुंबई शहर में शून्य कार्बन उत्सर्जन का लक्ष्य है 2050 तक। भारत द्वारा शून्य कार्बन उत्सर्जन का लक्ष्य 2070 तक है। भारत द्वारा नेट जीरो का लक्ष्य 2070 तक है। अब आइए देखते हैं वर्ष 2022-23 में स्थापित प्रमुख स्टैचू। स्टैचू ऑफ वननेस एकात्मक की प्रतिमा मध्य प्रदेश के खंडवा जिले के ओंकारेश्वर में सरयू नदी के किनारे मंधाता पर्वत पर स्थित 108 फीट ऊंची स्टैचू ऑफ वननेस आदि शंकराचार्य की प्रतिमा है। स्टैचू ऑफ इक्वलिटी समानता की मूर्ति हैदराबाद तेलंगाना में स्थित 216 फीट पैंसठ दशमलव पाँच मीटर ऊंची स्टैचू ऑफ इक्वलिटी संत श्री रामानुजाचार्य की प्रतिमा है। यह बैठी हुई मुद्रा में विश्व की दूसरी सबसे बड़ी प्रतिमा है statue of equality. Statue of knowledge की बात करें तो महाराष्ट्र के लातूर में स्थापित 70 फुट ऊंची statue of knowledge doctor B R Ambedkar की प्रतिमा है। Statue of prosperity Bengaluru Karnataka में स्थित 108 फीट ऊंची statue of prosperity Srinath Prabhu Kempegowda Bengaluru के संस्थापक की प्रतिमा है। यह प्रतिमा के मूर्तिकार राम बी सुतार है। स्टैचू ऑफ पीस की बात करें तो राजस्थान की पाली जिले के जैतपुरा में स्थित 27 फुट ऊंची स्टैचू ऑफ पीस जैन आचार्य विजय वल्लभ सुरीश्वर जी महाराज की मूर्ति है statue of peace. Shri Ramanujacharya की स्टैचू ऑफ पीस शांति प्रतिमा 2022 में गृह मंत्री अमित शाह ने श्री रामानुजाचार्य की 4 फुट ऊंची स्टैचू ऑफ पीस का अनावरण जम्मू कश्मीर के श्रीनगर में किया। स्टैचू ऑफ यूनिटी गुजरात के केवड़िया में नर्मदा नदी के तट पर स्थित एक सौ बिरासी मीटर पाँच सौ संतानवे फीट ऊंची statue of unity Sardar Vallabh Bhai Patel की प्रतिमा है। यह दुनिया के सबसे ऊंची प्रतिमा है। इसका निर्माण एल एन टी कंपनी ने किया है। इस मूर्ति के शिल्पकार आर बी सुतार हैं। स्टैचू ऑफ बिलीफ राजस्थान के नाथद्वारा शहर में राजस्थान के नाथद्वारा शहर में स्थित 112 मीटर के तीन सौ उनसठ फुट ऊंची स्टैचू ऑफ बिलीफ विश्वास स्वरूप भगवान शिव की प्रतिमा है। वंदे भारत ट्रेन, जिसे ट्रेन 18 के नाम से भी जाना जाता है, पहली ट्रेन 15 फरवरी 2019 को दिल्ली से वाराणसी के बीच, दूसरी ट्रेन 3 अक्टूबर 2019 को दिल्ली से कटरा के बीच चला है। वंदे भारत चलाने वाली पहली महिला ड्राइवर थी सुरेखा यादव। वंदे भारत का निर्माण किया था इंटीग्रल कोच फैक्ट्री चेन्नई ने। वंदे भारत का पुराना नाम था ट्रेन 18। दक्षिण भारत की पहली वंदे भारत ट्रेन बेंगलुरु से चेन्नई के बीच। भारत की किसान रेल की हम बात करते हैं तो पहली किसान रेल की शुरुआत 7 अगस्त 2020 को महाराष्ट्र के देवताली से बिहार के दानापुर तक था। और दक्षिण भारत की पहली यानी देश की दूसरी किसान रेल की शुरुआत जो हुआ है वो 9 सितंबर 2020 को अनंतपुर आंध्र प्रदेश से आदर्श नगर दिल्ली तक हुआ था।
ये था दिसंबर महीने के एडिशन speedy current affairs वार्षिकांक के बुक में दिया हुआ शुरुआत के एक से लेके बासठ तक पेज। इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक को सम्मिलित किया गया है जो आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। आप इसे पूरा जरूर देखें। धन्यवाद।